कि हलो प्यारे बच्चों और दोस्तों मैं सर्वेश कुमार दिच्छित आज आपके लिए फिर लेके आया हूं थर्मो कमिश्टी का वंस और लास्ट क्लास्ट में हम लोग ने थर्मो डाइनमिक्स किया था ध्यान नखना ये दो अलग लग चीज़ें थर्मो डाइनमिक्स में प्यारे बच्चों हम पूरा complete work पढ़ते हैं ठीक है internal energy पढ़ते हैं इन्थल्पी पढ़ते हैं intensive extensive property पढ़ते है reversible process in reversible process पढ़ते है state function path function पढ़ते हैं एसेक्टर आग थर्मो कमिश्टी पढ़ोगे थर्मो कमिश्टी में प्यारे बच्चों हम लोग क्या डिसकस करेंगे entropy discuss करेंगे गिस प्री energy discuss करेंगे और complete thermocommission discuss करेंगे in the sense enthalpy of formation, enthalpy of neutralization, enthalpy of combustion, bond enthalpy etc ये सारा portion आग डिसकस करेंगे और आज आपको इसमें भी अच्छा करके जाएंगे मतलब आप लोगों को सब कुछ अच्छे से बताएंगे जैसे आप लोग इस speech को सीख सको क्यों बच्चों को थोड़ी सी tension रहते है और आप tension में रहो ये मुझे अच्छा नहीं लगता है तो आज हम लोग इस पूरे chapter को अच्छे से complete करेंगे ठीक है तो ध्यान रखिए आज हम लोग क्या क्या करेंगे इसका एक बार discussion कर लेते हैं देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो प्यारे बच्चों entropy है complete entropy with PYQ और कुछ question और complete gift free energy और complete thermocommission ये सारा portion आज हम लोग कबर करेंगे ठीक है तो सभी बच्चे तयार हो जाएं और topic को आँगे बढ़ाना start करता हूं जर ध्यान दीजिए आच्छे से तो हमारी आज की पहली heading है तो प्यारे बच्चों पहली heading क्या है सबसे पहली heading है entropy अब बात करते हैं कि entropy क्या होती है तो चलो इस बात का discussion start करते है कि entropy क्या होत है तो शिष्टम में कोई गयस है जर्नलिए हम लोग कमस्टि की बात करते हैं से सिCh Lily मतलब क्या मानते है था देखो यह हमारा एक सिष्टम है और ऐसे हैं यह इस यह तो इस सिष्टम को क्या किया यह सिष्टम है तो यह क्या होगा surrounding होगा कि यह क्या है सरावंडिंग सरावंडिंग का temperature हमारे पाफ टीटुए है ठीक है सिस्टम ने क्या किया सराउंडिंग प्राउंडिंग को दी आप ज Herrnор समझेंगा है सिस्टम को कितनी हिर दिये ए तो इसकी कितनी हो गई बाती है इस बात को बताता हूं दिखंग में वोटोम से पैंप जड़ कुछ का श्रॉपी क्या चीज़ होती है इस बात को बताता हूं देखे उक िो इन डॉप म्वी अ क्यों है जा एंट्रोपी ओब दा सिस्टम इस अ मैथमेटिकली इस अ मैथमेटिकली इक्वल टू जड़ा देखो इक्वल टू क्या डी एस इक्वल टू क्यू रिवर से विल अपान टी देखो यार इंट्रोपी क्या होती है मैथमेटिकली अभी हम लोग इसका फिजिकल अपियरंस नहीं बता रहे हैं अभी हम लोग प्यारे बच्चों इसका मैथमेटिकल अपियरंस बता रहे हैं कि मैथमेटिकली यह क्या है देखो इंट्रोपी चेंज आप दा सिस्टम इंट्रोपी चेंज आप दा सिस्टम क्या होता है क्यों डियास इक्वल टू क्यू रिवर्सेविल अपॉन टी डियास इक्वल टू क्यू रिवर्सेविल अपॉन टी क्यू रिवर्सेविल अपॉन टी का मतलब क्या है तो इसका मतलब हमेशा ध्यान नखेगा मेरे प्यारे बच्चों की हमेशा रिवर्सेविल प्रोसेस की रिवर्सेविल प्रोसेस की हीट पार्मूले में रखनी है रखनी है इस बात को आप हमेशा रहा नको यहां पर जो हीट रखी जाएगी फारूले में इस इक्वाल टो क्यू रिवर्सेविल प्रोसेस का इर्रिवर्सेविल प्रोसेस का मत रखेगा इसलिए मैंने फार्मूले में लिखा है ds equal to q reverse evil upon t ds equal to q reverse evil upon t हमेशा reverse evil process की heat फार्मूले में रखनी है ध्यान नखिएगा यह सबसे important point है यदि मेरे से कोई पूछता है कि यह important point क्या है तो सबसे important point यही है कि तुम्हें कोई भी heat नहीं रखनी है कि पता चला कोई भी heat उठा के रख दी आपको heat रखनी है हमेशा reverse evil process की heat रखनी है ठीक हमेशा किसकी रखनी है reverse evil process की heat को रखना है यहाँ पर अच्छा कहानी को और बढ़ाते हैं आपने mathematically यह value किसकी निकाली क्यों system की अब मानलो कोई surrounding की entropy पूछता तो surrounding की entropy change क्या लिखते है ds surrounding equal to minus q है minus q upon t2 अलग अलग temperature है ना उसका temperature मैंने t2 माना था यह देखो उसका temperature मैंने कितना माना है t2 माना है तो उसकी कितनी आई minus q upon t2 ठीक है और system की कितनी आई plus q upon t और हमेशा कैसे रखोगे reversible process की heat को रखोगे ध्यान नखिएगा बार बार इस बात को बोल ला हूँ इसका मतलब importance है कि हमेशा इस formula में ds equal to q reversible upon t रखोगे ठीक है क्यों क्योंकि यदि process irreversible हुआ तो irreversible process की entropy change जो होती है मेरे प्यारे बच्चों वो greater than होती है q reversible upon t के for irreversible process यह देखो irreversible process के लिए हमेशा क्या होती है ds equal to q irreversible upon t होती है यह तो मैंने mathematically explanation किया है entropy का कि entropy जो है mathematically क्या होती है entropy change of the system entropy change of the system is equal to q reversible upon t होता है mathematically अब यार इसका physical appearance क्या है हना physically यह क्या represent करता है तो अब हम लोग इस बात पे चलते है कि यह physically हमें क्या बताएगा देखो कि यह physically हमें क्या बताता है entropy change physically physically represent physically यह क्या represent करता है तो यह represent करता है पहला point randomness को randomness को दूसरा point ठीक है disorderness को disorderness यह सब एक ही बात है तीसरा point mix up mixing हना mixing को represent करता है mixing को इसको तो फिजिकली यह क्या represent करता है फिजिकली यह represent करता है किसी भी system में कितना randomness है किसी भी system में कितना disorderness है किसी भी system में कितना mixing हो रही है इसको तो फिजिकली डेल्टा S क्या represent करता है entropy change in process S होता है entropy और Ds होता है entropy change एस होता है इंट्रॉपी और सिस्टम और यदि इस पर डी एस लिख दोगे या फिर आप डेल्टा एस लिख दोगे तो ये दोस्त क्या हो जाता है इंट्रॉपी चेंज आप सिस्टम हो जाता है इंट्रॉपी चेंज और सिस्टम कि सिस्टम में इंट्रॉपी का चेंज कितना हुआ है वह हो जाता है तो इंट्रॉपी क्या मेजर करता है इंट्रॉपी मेजर करता है कि सिस्टम में डिस ओडर ने सिस्टम में रैंडमनेस कितना है और सिस्टम में मिक्सिंग कितनी जाधा है और जितनी जाधा मिक्सिंग जितना ज्यादा रेंडमनेस उतनी ज्याधा इंट्रॉपी पॉर इशिम प्र पॉर इशांपल अभे रिक्षम प्रकरक्रा कि अच्छांपहों फ्रॉप हएं लिक्विड है और सॉलिड है यह देखो इसके एक्जामपल चाहो तो लिख लो वाटर वैपर है वाटर लिक्विड है और वाटर सॉलिड है वाटर सॉलिड का मतलब आप समस्ते हैं आइस अब बताओ ज्यादा रेंडमनेस किसमें है सॉलिड के मालीक्विड जो होते हैं वो फिक्स होते हैं हम जानते हैं कि सॉलिड के मालीक्विड इस तरह से फिक्स होते हैं ऐसे लिक्विड के मालीक्यूल इस तरह से फ्लो कर रहे होते हैं एक दूसरे के रिस्पेक्ट में और गैस के मालीक्यूल रेंडम मोशन कर रहे होते हैं अब बताओ मेरे दोस्त डिस और ने किस में ज़्यादा है इसका मतलब गैस की इंट्रॉपी सबसे ज़्यादा होती है फिर लिक्विड की फिर सॉलिड पहली बात सुन तो गैस के मालीक्यूल रेंडम मोशन कर रहे हैं तो तुम उनकी लोकेशन बता पाओगे पल भर में वह लोगेशन चेंज करते हैं लिक्विड के मालीक्यूल रैंडम मोशन नहीं करते हैं किसी डए Stories नमें बैठते हैं है Pak पानी डाल दोगे तो किसी एक डालेक्शन में जा रहा है सॉलिड के मालीकिल दो बस अपनी मीन को जिसन पर वॉइबरीड क capita है है अ मैं तो ज्यादा रंडमनेत् समय धाया फिर किसमें निक्टद में तो यारी इंट्पी का आड़र लगाया जाएगा तो इंट्रॉपी सबसे ज़्यादा किसकी होगी जैस फिर किसकी होगी तो लिख पर किसके ओगी सॉलिड की इसमें कोई तो नहीं है बताओ इसमें कोई दिखता था है नाई अब जरब और एक्जामपल देता हूं कि एक्जाम पर बहुत कुछे जाएंगे यह देखो वाटर लिक्विड है और वाटर लिक्विड कनवर्ट हो रहा है वाटर वैपर में मतलब क्या हुआ मतलब हुआ नाई करोत होता है अब यह बताओ इसफ क्राउसस में क्या होगा इंट्रॉपी इंक्री Barbara क्यों तो जब पहले लिक्विड हो गया है लिकविड से भाइपर बना फ्लीना प्हले अर् Passover में था आइसे अब जिगवापर बन जाएगा तो यह ऐसा हो जए गे और यह लिखुड है तो वैपर में क्या है रेंडमनेस ज्यादा होती है तो इसका मतलब आप जब प्रोसेस को कर रहे हो तो रेंडमनेस बढ़ रही है ना तो इसकी इंट्रॉपी चेंज क्या होगा इसकी इंट्रॉपी चेंज का साइन कैसा आएगा पास्टू क्यों इंट्र पर माइनस इंट्रॉपी ओफ लिक्विड और इंट्रॉपी ओफ वैपर कैसी यह ज्यादा है तो पास्ट्यू साइन आएगा ना तो यदि मेरे से कोई पूस्ता है कि यार वाटर का वैपराइजेशन हो रहा है तो बताओ इंट्रॉपी बढ़े गया घटेगी तो हम क्या बताएंगे बढ़ेगी है कि नहीं और डेल्टाइस का साइन क्या होगा फास्ट्यू डेल्टाइस मतलब चेंग और चेंग क्या होता है यह किसी बच्चे ने का नाइसर और एक्जामपल दे के बताओ तो मैंने का ठीक है यह एक और एक्जामपल है कोई लिक्विड है यह सॉलिड इस्टेट में है और इसको कोई मैल्ट कर रहा है ठीक है लिक्विड को हम किसमें ले जा रहा है लिक्विड इस्टेट में ले मतलब कुछ example यह है हमारे पास water solid था अब हम इसको यह कर रहा है अब यह process क्या बोला जाएगा यह तो मैल्ट हो रहा है ना melting को क्या कहते हो freezing या melting fusion हो रहा है तो यह क्या हुआ are melting of Ice melting of sorry a melting of इसकी entropy कैसी होगी बढ़ रही होगी कि कम हो रही होगी जर्बताना solid क्या होते है अब और जब वह liquid में जाएगा तो क्या होगा है जाने ज्यादा movement liquid का होता है तो इसका मतब entropy बढ़ेगी तो delta test की value कैसी आएगी चेंज इन इंट्रोपी का साइन कैसा आएगा पास्ट यूँ क्यों क्या लिखोगे इन ट्रॉपी ओफ लिक्विड माइनस इंट्रॉपी ओफ वॉलिड और हम सब को पता है कि इंट्रॉपी ओफ लिक्विड जो होगी वह ज्यादा होगी इंट्रॉपी इसका साइन कैसा आजाएगा पाजिट्व इसका मतलब यदि आप पानी को मैल्ट करते हो मतलब आइस को मैल्ट करते हो तो इंट्रॉपी बढ़ती है यह सब कोश्चन पूछ जाएंगे इन में से किस प्रॉसेज में इंट्रॉपी इंक्रीज करती है तो कैसे बता होगे इन ठीक है और एक्जामपल जड़ा देखो गौर्द सुनते जाएगा अब एक्जामपल और बढ़ा रहे हैं ठीक है अब जड़ा देखिए इंट्रॉपी जो होती है वो डायरेक्टी प्रोपोर्शनल होती है एक टॉमी सिटी के मतलब यदि किसी ने आप से इंट्रॉपी के बारे में ऐसा कोशन पूछ लिया तो देखिए हिलियम की इंट्रॉपी ऑक्सीजन की इंट्रॉपी और ओजोन की इंट्रॉपी का ओडर लगाओ अब कैसे लगा होगे तीनों ही डीजैंतों ही गयस है दिनों ही गयस हैårt हुलियम भी गयस है और दिन्ट्रॉपी को और कैसे लगा होगे यह कब होगा झैज उनके फेज से मिक लगाना है तो आप क्या लगा उगए इंट्रउपी कि ज्रोपी ज्ञाद होगी जिसकी डीड़ना किस की जादा है उजोन की हुआ कि सब्सके कम हुलियं की और शींजन की फिर ओ़न की यह इंद्रोपी को ओर की कोई बच्चा सोंच रहोगा पर आप ऐसा कैसे लिख रहो है तो तीनों बैसी तो फिर कैसे पर नंग है तो जितने ज्यादा अग्टांटि आप अगी स्ट्रच होते हैं धागे की तरह लास्टिक जयते होती हैं जिसने जिएला आड इंटक्राफिकोल निस्मेजन्मेंट कि मेजरमेंट कैसा है कि त traumatic मितल часов क्या है इन ट्रॉफिक को शाम मितलस तो जितने जिएलाओ होते हैं उतना ज़्यादा रेंडमनेस होता है आपक में भी रेंडमनेस है गैस का रेंडमनेस तो तीनों में से में इसका रेंडमनेस इसका रेंडमनेस तीनों में से में मगर इसके अंदर का रेंडमनेस ज्यादा है ओतरी के अंदर का रेंडमनेस ज्यादा है क्यों क्योंकि अच्छा अब किसी ने का सर यदि हमने थोड़ी बदमासी कर दी बदमासी कैसे कर दी मालो एक टॉमी सिटी फिक्स कर दी कि अटॉमी सिटी मैंने क्या कर दी कॉस्टन कर दी तो तो आप फज्जा होगे नहीं कर पाओगे तो मैंने का ऐसा थोड़ी होता है हम लोग बहुत चालाक लोग हैं तुम यदि इसको कॉस्टन कर दोगे तब भी हम निकाल देंगे कैसे हैं ऐसे कि यदि एक टॉमी सिटी कॉस्टन हो जाए तो फिर मालिकुलर वेट के प्रपोर्शनल हो जाएगे मतलब आए यदि कोई मेरे से कहता है कि जरह बता हो इसमें इंट्रोपी इसकी ज्यादा है इंट्रोपे का और्डर यह होगा गैस पाम में लिया है फेस्ट सेम होना चाहिए सेम फेस्ट यह लगेगा तो बताओ कि इंट्रॉपी को ओडर यह होगा कि अबस मज़ों यादी एक्टॉमी सीटी कॉस्टेंट कर जी जाए तो जितना जदा माली कुलर वेट उतनी ज्यादा करकां देडर ज्यादा ओगा तो तो आ इंट्रॉटवी केपास गत कि अ it है को बाद समस्के जारो कप क्या क्या बता रहा नहिकरों अ आप कर रहा होगा नहीं शर्टा और बताWare और अब झाराब्यक के बाद ऑरे ओरर समुझें ठीक है थी को है जायेगा लॉट्रोप जो इन ट्रोपी जो होती है फिर मेटल से ज़्यादा उते हैं किसी अलोट्रोप की इन ट्रोपी उसके ट्रॉपर मेटल से ज्यादा होती है ठीक है ठीक है कैसे देखो यह कॉपर है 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 अब मैंने इन दोनों को एक्स्चेंज कर दिया तो जब इन दोनों को इस्टेंज किया तो तो स्क्रीब मुव्मेंट आया है और कुछ नहीं आया है और वही लिखाय चेक कर लो तो मूवमेंट आया है यदि मैं इसको ग्रीन कर दूब तो इंटर्चेंज होने की वज़े से यहां आगा है तो उसक्रीब एक मोशन मिला है और में नहीं है मगर यदि यह एलो ट्रोफ है तो जड़ा देखो कि यह कार्ब कॉपर यह कॉपर यह कॉपर 63 था यह कॉपर 63 था यह कॉपर 64 बाकि सब 63 है अब मैंने फिर इनका ओडर चेंज कर दिया आपस में तो देखो क्या हुआ अब गौर्स देखना रेंडमनेस तो बड़ा ही बड़ा डिस ओडर ने भी बढ़ गया अब क्या यह सेम ओडर है जो पहले ओडर लगा था वह यह ओडर है चिक करो इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ 64 वाले को कि यह देखो अगर बीचेंज हो गया मुवमेंट भी बड़ा ओडर भी चेंज हो गया दोनों चीज़ें इसने किया मकर और चेंज नहीं हुआ जैसा और था वैसा यह ओडर है इसमें और भी चेंज हो गया तो हमेशा ध्यानकना अलोट्रोप की इंट्रॉप्यूस के प्योर मैटल से हमेशा जदा होती है अब तुम्हारा मन कर रहा होगा कि सरम एफ नंबर भी करेंगे तो चलो एफ नंबर की और चलते हैं यह के बाद क्या आता है एफ एफ नंबर को भी डिस्क्रस करते हैं कि इंट्रॉपी और कैसे बढ़ सकती है अब जो एक्जाम्पल देंगे वह एक्जाम्पल तुम बरदास्त नहीं करता होगे क्या वाइल एब यह भी हमारे पास कहीं बॉइल एग है बॉइलिंग ओफ एग में बताओ इंट्रॉपी कम हो रही होगी कि डिक बॉइलिंग ओफ एग प्रॉसस्ट इंट्रॉपी इंक्रीज़ बिकॉस केमिकल बॉंड बिट भीन प्रोटीन ब्रे ड्यूरींग बॉइलिंग इसका मैंने रीजन भी क्यों लिख दिया है क्योंके मुझे पता था कि यदि मैं तुम से पूछूंगा तो तुम कहोगे लगता है सर गलल लिख रहे हैं या सब कुछ समझ नहीं है या सब जानते नहीं है boiling of a process यादि एक को boil किया जाए तो entropy बढ़ती है अब यह कान ख़र करने वाली बात है हालि बच्चों को लगा रहा है यार एक के अंदर लिक्विड होता है और जब एक को boil कर देते हैं तो वह solid हो जाता है तो entropy बढ़ काम है प्रोटीन के बीच के बॉन ब्रेक हो रहे होते हैं प्रोटीन के बीच के केमिकल बॉन ब्रेक हो रहे होते हैं जिससे उसकी रेंडमनेस बढ़ जाती है इसकी प्रोटीन की प्रोटीन के बीच के बॉन ब्रेक हो रहे होते हैं जिससे उसकी रेंडमनेस बढ़ जाती है इस वजय से वायल एक की इंट्रॉफी जो होती है वो ध्या अब ज़्याद कुछ जी जी क्या है जरह देखिए का रस्टिंग ओफ आईरन अभी पढ़के आयो आएरन की रस्टिंग में होता क्या है यह आप अच्छे से देखो तो रस्टिंग आउप आईरन प्रोसेज में भी ध्यान लगना इंट्रॉपी क्या होगी इंट्रॉपी इंक्रीज होगी क्यों एक नॉर्मल मैटल के लेयर थी इधर बना देता हूँ ठीक है यह दिए हमारे पास क्या था एक अच्छी खासी मैटल की लेयर थी ऐस तरह की हमारे पास एक लेयर और इसमें सारे अफी एक बहुत अच्छी तरह से अरेंग थी कि कि यह दिखो एक मैटल है कि और इसमें मस्ट एफी अरेंज्ट थे कुछ इस तरह से एक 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 एटम कुछ इस तरह से अरेंज्ट है अब आप जब रस्टिंग कराते हो तो क्या होता है आपको यदि याद हो तो रस्टिंग प्रॉसेज में क्या होता था ध्यान है सबको रस्टिंग प्रॉसेज में होता था एफी सॉलिड पहले एलक्रॉन लूज करता था दो और और ऑक्सीजन को जब मिलते थे तो ऑक्सीजन जो है वाटर के साथ मिलके इस तरह का रिडक्शन करती थी ऐसे और वजाए इस तरह से तो यह हमारा हो जाता था आउक्सीडेशन इसलिए आइनोड यह हो जाता था रिडक्शन इसलिए कैथोर और फिर यह एफी टू पाजिटिव ऑक्सीजन के साथ रियक्शन करके यह बनाता था और यह फर्दर और आउक्सीडाइश हो जाता था एयर से एंड पॉर्म एफी टू ओ थ्री ऐसे तो जब ऐसा होता है तो यहां पर कहीं एफी टू ओ थ्री बनता था ऐसे यह एफी टू ओ थ्री बन गया और फिर इसके ऊपर हाइड्रेशन हो जाता था मतब वाटर का एडिशन हो जाता था इसके ऊपर हाइड्रेशन हो गया इस तरह से और जब हाइड्रेशन हो गया तो कुछ इस तरह से हमारे पास hydrate f e यह जो पोर्सरिंदे यह इस हो गया आइडा का रिक हीड राउकसाइड बन् último admit it फ्रिक हो हॉट एब आप इस पूरे समेंर बढ़ अधा या अधि अधा मैंडल प्लेट थी संथ की gefलाओव सौङ से अधान सॉолीड इस्टेट में आरेगे il यह मगर जिब उसमें रश्ट लगता है तो रैंडम बढ़ जाता है क्यों है मैटल आइन में कन्वर्ड होता है तो एलज्ट औन निकलते हैं वह एलज्टॉन डरके Oxygen को मिंसे Oxygen के सास्ट मिलकर के बनाते हैं फिर फिर अधसर किधि फटर अससाइज होता है फेरिक औक ओक्साइड में और वह फेरिक औक सब्साइड एक मौश्चपियर से बॉर Starぜ sulphur करताorig रसे बनाता है तो रस्टिंग आफ आइरन कैसा प्रोसेज़ है ऐसा प्रोसेज़ है जिसमें इंट्रॉपी इंक्रीज कर रहे है ठीक अब जी के बाद क्या आता है एच किस्टलाइजेशन और कि सुगर कि जरह यह दिखूंग कि यह पानी है कि वैसे मुझे नहीं लगता इसको इस्प्लेन करने की ज़रूरत है तुम पहले ही समझ गया होगे कि पानी में तुमने सुगर डाल लख था है कि तुगर मतलब चीनी यार कि चीनी कैसा सलूशन होता है होमोजीनियस सलूशन होता है कि है की आप तुमने इसकोक किस्टलाईजेसन कर दिया तो क्या होगा है सब इसको जमाद होगे तो जमाद होगे तो यार क्या हो जाएगा इंट्रॉपे झेल inclined एंट्रॉपी चेंज अगर डिक्रीज इस अ मतलब डेल्टा एस का साइन कैसा है गार निगेट वाएगा तो अच्छा थासा लिक्विड में था और तुमने उसको जमा दिया तो इंट्रॉपी क्या होगी डिक्रीजी कर देंगी है कि नहीं अच्छा एच के बाद क्या आता है अज़ा बताना घी है आई एक्जामपल एड्ट जॉट्व सन ओफ गैस अधि इन तो पॉलिड सर्फेस वैसे यह इतना बड़ा स्टेट्में लिखने के हमें कोई जरूरत नहीं है क्योंकि सभी को पता है एड्ट जॉट्सन का मतलब क्यों होता है एड्जॉट्सन का मतलब यह होता है कि यदि हमारे पास यह कोई सॉलिड सर्फेस है ऐसा है कि यह हमारे पास दोस्त एक सॉलिड सर्फेस है कि ऐसे कि यह एक सॉलिड सर्फेस है अब इस सॉलिड सर्फेस पर क्या हुआ है हमने गैस को एकुलेड कराया गैस को इंबीडेट कराया इसके चार और गैस है ऐसे है यह गैस है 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 कि यह हमारी गैस है और यह हमारा सॉलिड सर्फेस है कि अत ज也ंबात को समझे है आख में इस सॉलिड सर्फेस पर क्या हुआ हूआ मगैस हो गई कुछ इस तरह कि इस तरह से कुछ एकमुडीट हो कि यह दिखूँ है अब बहुत सारी गैस ऐसे भी है और एक्पूलेशन और नान एक्पूलेशन के बीच में क्या है एक्पूलेशन अब बताओ यह प्रॉसेस जो होता है एड़्जॉर्चन होता है और जाता है एक्पूलेशन ऑफ हैं को अब बता है इसको इसको अड्जार्वेट बोलते हैं इसको एड्जॉर्वेंट बोहुते हैं और इस प्रोसेस को एड्जॉर्ट्सन बोहुते हैं तुझरा देखो मैटन सर्फिस पे गैस का एकमूलेशन कैसा प्रोसेज होगा अब बताओ कहां गैस रेंडम मोशन कर रही थी कहां गैस फिक्स हो गई तो इंट्रॉपी ओप सिस्टम क्या हो गई डिक्रीज कर देंगे अब आई के बाद क्या आता है जे तो चलो जे को कर लेंगे इंट्रॉपी इंट्रॉपी चेंज इंट्रॉपी चेंज कैसे काउंट करूगे तो जैसे यह है गौर्ट देखो हम लोगे मजब टॉपी तुथा रहा है इसको ज्याम दीजिए यह है तो जैसे यह देखो है टीटु एट्टु एट्टिक्स लिक्विड प्लस ओटू इंट्रॉपी तो जैसे कार्बन डाई ओक्साइड गैस वाटर लिक्विड अब जरा इसको बैलेंस करो ऐसे ऐसे ठीक है और इसकी वैलू बैलेंस करो चार तीन साथ अब जरा देखो इसका निकालो डेल्टा एंजी डेल्टा एंजी क्या होता है मोलो छाईमोल गैस मोलो प्रोड ट य। मैनस मैंस य। Hello Mole of reactant in balance reaction in Balance reaction, Delta NG आप लोग ने कई बार पढ़ायार, chemical equilibrium में पढ़ा होगा, आदा वहाँ पढ़ाया है, अभी मैंने Delta NG, Delta उसमें भी पढ़ाया था, Delta H में भी, तो delta NG की reaction का क्या होता है, gases mole of products minus gases mole of reaction बैलेंस रियक्शन तो डेल टाएंग निकालो कितनी वैलू आई तो यहां पर कितने एस तेवन बाइटू कि जड़ा देखना क्या रहा है निगेटीव गालु आ रही है यह देल्टा एंग निगेटीव है तो डेल्टा एस भी निगेटीव हो delta S भी निगेटीव ठीक है कि नहीं तो धिएन लखिये की delta NG निगेटीव है तो delta S भी निगेटीव हो है So value of delta S is same sign, value sign of delta S, 1 minute, फोड़ा से गला लिखिया है, sign लिखना चाहिए है. Sine of delta S is same as sin of delta NG. जो delta S का sign होगा, वही delta NG का sign होगा. या बोल दो कि जो delta NG का sign होगा, वही delta S का sign होगा. किसी chemical reaction के लिए. Sign की बात कर रहा हूँ, जरह गौर से ध्यान लखना, value की बात नहीं कर रहा हूँ. Value कैसे निकाली जाएगी, अभी बताया जाएगा. हम sign की बात कर रहा है, sign होगा, value नहीं, sign, sign same होता है, value same नहीं होता है, तो किसी chemical reaction का entropy chain कैसे नहीं कर रहा हूँ, अब इतनी देर में ये बात तो समझ गया हूँगे कि entropy क्या है, entropy randomness को measure करने का एक तरीका है, और जिसका mathematical form होता है, ds equal to q reversible upon t, entropy randomness को measurement करने का एक करीका है, जिसका mathematical form होता है, q reversible upon t, एक question ज़रा बताना, last rubber होती न, जो घरों में रहती है, अरे यार जो gate is होती है, बच्चे खेलते हैं, या नोटों में लगाई जाती है, किसी चीज में लगाई जाती है, वो rubber है, ऐसे, और उसको हमने खीज दिया है, तो यह stretch rubber बोली जाएगी, यह normal rubber है, और इसको पकड़ाई खीज दो, तो इस्ट्रेश रवर, दोनों में इंट्रॉपी किस की ज़्यदा होती है, इस्ट्रेश रवर की इंट्रॉपी नॉर्मल रवर से ज्यादा होती है, ध्यान नक्तिएगा, यह भी कभी कुछा जाता है, इस्ट्रेश रवर की इंट्रॉपी नॉर्मल रवर से ज्यादा होती है, ठीके, ध्यान नक्तिएगा, इत्ति बात के लिए, अब हम लोग किसकी बात करेंगे, अब हम लोग बात करेंगे, यूनिट ओफ इंट्रॉपी की, यूनिट ओफ इंट्रॉपी, यदि कहीं इंट्र रिवर से विल अपान टी क्यों की वैलू क्या होगी जूल टी की वैलू क्या होगी कैल्विन तो यूनिट क्या है जूल कैल्विन इन्वर्स है कि नहीं पता हूँ यूनिट यह तो आएगे जूल कैल्विन इन्वर्स कैलोरी कैल्विन इन्वर्स कर लो तो यूनिट भी मिल गई हमें कि हाँ यार इसकी यूनिट क्या होगा तो यूनिट वाला पोर्शन भी हम लोगों ने खतम कर लिए इंट्रोपी की definition हो गई इंट्रोपी क्या करता है इंट्रोपी randomness को measure करता है disorderness को measure करता है mixing को measure करता है ठीक है पहला point mathematical form इसका क्या होता है ds equal to q reversible upon p होता है अब आप कह रहे हों तो एक example आपसे पूछ लेता हूं last and final मिक्सिंग आफ गैस वैसे मुझे नहीं लगता यह मैं पूछना चाहिए क्योंकि यह तो मेरी हिसाब से बताई दोगे मिक्सिंग आफ गैस बताओ इंट्रॉपी इंक्रीज करेंगी कि डिक्रीज इंट्रॉपी जान सुद्ध आए इंक्रीजेज जितने ज्याद होंगे उतना ज्यादा रैंडमनेंस् अगर को मिक्स कर रहे हो तो रैंडमनेस इंट्रॉपी बढ़ती है कि कोई कहता कि मिक्सिंग औफ लिकुड यदि कोई कहे mixing of solid तो इन सभी केसों में entropy increase कर रहे हैं क्योंकि mix करोगे तो randomness बढ़ेगा ना और mix करोगे तो randomness बढ़ेगा तो entropy बढ़ेगी है कि नहीं तो randomness बढ़ेगा तो entropy बढ़ेगी अब हम लोग क्या पढ़ेंगे अब जड़ा इस heading को देखो क्या लिखा है calculation of entropy change calculation of change in entropy in different process अब यार entropy का formula different process में क्या क्या होगा यह बताएगे दोखो entropy का journal formula एक ही है क्या ds equal to q revertable upon t ध्यान नकना बार बार focus कर रहा हूँ क्यू की value reversible process की रखनी है ठीक है हमारा formula होगा ds equal to dq लिख सकते हो यदि कहीं ये लिखा है तो भी बात सही है यदि कहीं ये लिखा है तो भी बात सही है क्योंकि मैं पीछे पढ़ा चुका हूँ ये बात बस तुम इतनी बात ध्यान नकना heat at reversible process reversible process ये जो क्यों है वो heat at reversible process process चाहे जैसा हो मगर होना reversible चाहिए ठीक है और T temperature है तो हमारा जर्नल फ़र्म ये है अब इस जर्नल फोर्म से न्डिपरेंट इप के process में कैसे डिफरेंट वायल्व निकालेंगी ये सिखा रहा है calculation of changing entropy and different process है अब calculation of changing entropy and different process में सबसे पहले ज़्छा देखो क्या लिखा है प्रभियोवन फॉर्ट और वाऍट औने-चों प्रोशज न्मबर qriuna समय स्य वंट कि यदि कोई प्रोसेस रीवल सेव और एडिया वैटिक तो रिवर्य प्रोसेश को ए तो एडियावैटिक प्रॉसेस जरह बताना क्या होता था मैंने क्या तुम्हें पढ़ाया था और पढ़ाया है तो एडियावैटिक प्रॉसेस की कंडिशन क्या होती है एडियावैटिक प्रॉसेस की कंडिशन होती है कि उसका क्यों क्या होता है जीरो एडियावैटिक यह प्रॉसेस की कंडिशन क्या होती है कि हीट का ना तो लेना होगा ना देना होगा सराउंडिंग के सार तो तो क्यों की रिवर्स एविल एडियाबेटिक प्रॉसेज है और क्यों यह जी जीरो हुआ तो ज़रा बताना डेल्टा एस कैसा आएगा तो सिंपल सी बात है इंट्रॉपी चेंज भी कितना आएगा जीरो तो यदि कोई कोई रिवर सेविल एडियावैत्टि प्रोटि आया है तो इसका इंट्रॉपीचेंज हमेसा जीरो आएगा निकालने की जरूत ज़вой फार्मूला नहीं आयगा इनट्रॉपीच्अ जीरो आएगा उन्ट्रॉपीची एडियावज तो इंट्रॉपी चेंजिऊग पूत कि इतन क्लिक प्रोसेस की इंट्रॉपी कैसे निकाल होगी तो इसके लिए मैं दो तीन बातें यहां बता देता हूं गौर समझो कि इंट्रॉपी जो है कि वो एक स्टेट फंसन है कि इंट्रॉपी जो है एक एक इंट्रॉपी जो है कि एक इक सेंसी प्रोपर्टि के चमेंसीू प्रोपर्टि सी अ कि बट मों गै रन है कि एंट्रोपी है ए ऐसी होगी इंटेनसीव होगी कह वह कुछ आवी तुम समझ गया होगी ए पी जो एक्षट्रोपी इंटेंसीव और फिर करेस्ल कि चो तुर्ण अब्र नंसलोत है यदि यह मेरे दोज इस्टेट फंसन है तो साइक्लिक प्रोसेस का मतलब क्या होता है वह घूम फिर कर वहीं पर आ जाएगा ऐसे इसका इनीशियल इस्टेट और फाइनल इस्टेट आपस में क्या होंगे से मोंगे सेम होंगे और जब इनीशियल और फाइनल स्टेटी सेम होगा तो बताओ स्टेट फंसन की वैलू कितनी होती है गजीडी और एंट्रोपी एक स्टेट फंसन है तो चेंजिन इंट्रोपी कितनी आएगी जीडी तो यह भी कोई cyclic process है तो भी entropy change 0 आएगा क्यों 0 आएगा क्योंकि entropy एक state concern है यह भी कोई adiabatic process है तो भी entropy change 0 आएगा क्योंकि Q0 होता है क्योंकि Q0 होता है तो दो process की entropy change हमने निकाल दी अब तीसरे में चलते हैं यह देखे अब हम तीसरा process करने जा रहा है reverse evil isothermal expenses यह दि कोई reverse evil process होगा तो उसकी entropy change कितनी आएगी process reverse evil है मगर isothermal है तो जड़ा देखो process reverse evil है isothermal है तो entropy change कितनी आएगी तो यार entropy change इतनी आएगी और कोई formula ही नहीं है यह दि क्यों reverse evil की value मिल जाए तो अंसर आजाएगा है तो देखो q reverse evil की value कैसे मिलेगी दी यू इक्वल टू q प्लस डबलू process कैसा है isothermal तो इसकी value क्या हो गई 0 क्यों क्यों क्योंकि process क्या है आइसो थर्मल है आइसो थर्मल process है तो टी इक्वल टू कॉस्टेंट और टी इक्वल टू कॉस्टेंट तो डी यू की value आएगी नहीं तो क्यों इक्वल टू आ गया यह और यह क्यों कैसा होगा रिवर्सेल होगा किसी ने कहा यह रिवर्सेविल क्यों होगा तो मेरे दोस्त जरह बताना process रिवर्सेविल ना क्यों भी रिवर्सेविल होगा अब इसकी value कितनी आएगी है कि तो रिवर्सेविल process का qKigtव कितना होता है रिवर्सेविल प्रोसेस का डबलू होता है माइनस 2.3032 nRT लोग V final अपॉन V initial फार्मूला याद है तो क्यों रिवर्सेविल की वैलू कितनी आएगी माइनस डबलू होता है तो यह प्लस हो गया 2.3032 nRT लोग V final अपॉन V initial पास्वाइब की याद डबलू की वैलू इतनी है और क्यों की वैलू माइनस डबलू है तो यह प्लस आ जाएगा अब हम क्यों को उठाके यहां डाल दोगे तो जड़ा देखो क्या आ गया कि अग्या आएग ती से टी कट गया जब टी से टी कट गया तो डबलू का है सोरी डी एस का फार्मूला आ गया डी एस इक्वल तो 2.3032 टी कट गया है तो nR log V final अपॉन V initial अब जड़ा इस बात को गौर से ज्यालें जब हमारे पास आईसो फर्मल रिवर्सेबल प्रॉसेस होगा और उसकी इंट्रॉपी चेंज पूछेगा तो दोस्त हम डायरेक्ट यह फार्मूला लगा देंगे डायरेक्ट हम क्या करेंगे यह फार्मूला लगा देंगे डी एस इक्वल टू 2.303 nR log V final अपॉन V initial हम इस फार्मूले को प्रूफ करने नहीं बैठेंगे यह तुम्हाने प्रूफ सिखाया शमूmar लाया क्या था एक में बात नहीं करना था जाला है Jest ऐसे एक मिट प्यायके पैंट कि हम तो इस फार्मूले कुछ समझ गया ना रिवर्स एविल एक्सपेंसन आए अब देखो मेरे दोस्त यदि प्रॉसेस कहीं ऐसा हुआ तो आइसो बैरिक प्रॉसेस हुआ तो यह प्रॉसेस हुआ तो सिम्पल सी बात कोई प्रॉसेस है तो यह इस यह यह युक्ष्टन होने का मतलब गीटीन की व payments ल loot कि अपर पांट लाफंगे अपने को और कोई फार्मुला आता ही नहीं है आई दो प्रॉस्वेस के से के आइस विल यह फॉरिक प्रॉस्वेस है लेक्वर सेएक डियाल नना था बॉर से जी बैंने दिशना भूल गया हो क्यों रिवर्टेविल प्रॉसेस के लिए यह फार्मूला वैलिड है कि अब बताओ दोस्त क्यों की वैलू कैसे निकाले अब प्रॉसेस कैसा है आइसो बैलू कैसे निकाले ना दो मिनट में निकल आएगी तुमारा दिमाग क्यों नहीं चला क्योंकि thermodynamics से बहुत सारी बाते तुम भूली जाते हो मैं ऐसे लिख जूँ कोई दिक्कत अरे भईया isobaric process है isobaric process है तो pressure constant है इसका मतलब यह pressure constant की reversible heat है heat reversible at constant pressure की heat को भईया क्या बोलते हो इसका मतलब तुम यह लिख रहा हो डेल्टा एच रिवर से विल अपान पी और डेल्टाइच इक्वर्टू क्या होता है एन cp dt अपान पी आई कि नहीं अब जा देखो दिया इक्वर्टू आ गया n cp 1 upon t dt अब इसको integrate कर दो तो ds की value क्या आ गई डेल्ट यह क्या हो गया एन और cp बाहर आ गये dt क्या होता है और भाई temperature change कुछ हो रहा होगा ना तो temperature change की limit लगो limit क्या है t initial to t final तो क्या हो गया one upon t क्या होता है log t log t की limit डाल दो गए तो डारेक्ट लिख दें ln t final upon t initial है अब ln को हटाना है तो 2.3032 n cp log बेश्टेन हो गया t final upon t initial यह देख यह यह फार्मूला आ गया है बास समझ पाए ज्यादी कोई आइसो प्रॉ से इसो बारिक प्रॉसेस है रिधर शेविल आइसो बारिक प्रॉसेस है तो डिपी इकक्वल को दी क्यूड टyu रिवर्सेविल J हमारे पास एक ही फार्मूला है डिएस इक्वल टू क्यू रिवर्स इंट को क्या कहते हैं इन्थल्पी चेंज इन्थल्पी का फार्मूला क्या होता है एंची वी डी टी लगा दिया है के अब हमने इनको डिफ्रेंशियेट किया अब जब डिफ्रेंशियेट किया तो प्रेसर कोस्टेंट है और प्रॉसस्य रिवर्सेविविल है तो तॅ तॉप्रेचर में चेंज आ रहा है तो तमपरेचर की लिमिटमार्वी तो डेल्टेस अगए टूपंट 3032 n CP लॉव बे तो आईसा ही स्टाइगा डारेक कर दिया है तो आई सोबैरिक रिवर सेफिल प्रोसेस का इंट्रॉपी चेंज का फ़ार मुला ये आएगा फिर से बता देता हूं हमें ये फार्मूले प्रूफ नहीं करने हमें सिर्फ फार्मूले याद रखने मैं प्रूफ कर रहा हूं तु और यह क्या है इसको बता देता हो यह भी है रिवर से विल कि आई सो कोरिक प्रोसेस अब आई सो कोरीक प्रोसेस है तो क्या है वी इक वर्टु कॉश्टेंट डी वी इक वर्टु जीरो अब फिर हमारे पास फार्मूला एक ही है क्यों रिवर से विल अपॉन कि यह अटा देता हूं नहीं तो कोई बच्चा कहेगा इस बार समने डी क्यों लगा दिया जबकि मैं बहुत बार बता चुका हूं कि डी और डी क्यों सेम है अच्छा बच्चो यह ऐसे लिखने हूं तो किसी बच्चे को बुरा तो नहीं लगेगा कि अब बस तुम समझ गयों हुगेم का या व्या पूरे प्रोस्ट में चैब लैन पॉरे प्रोस्ट Eu Row पॉरत तो यह हुआ है है कि नहीं किसी ने का सर कैसे तुम एनेmond देखो ऐसे फर्ष्ट लाप फर्मो डानिमिक्स यह होता है अब यदि इसकी वैलू तुम यह रखो गए तो यह तो जीरो हो गया तो यह जीरो हो गया तो यह क्या हो गया कॉस्टेंट फ्रेस एक कॉस्टेंट वैलूम की हीट इंटर्नल इनर्जी चेंज के बराबर होती है कॉस्टेंट वैलूम की हीट इंटर्नल इनर्जी चेंज के बराबर होती है इंटर्नल इनर्जी चेंज के बराबर होती है के बराबर अब तो यह तो समझी गया यार क्या कित्ता लिखेंगे ठीक है कि नहीं तो अब यह आ गया अब बच्चों ने का सर अब तो खेल खतम हो गया इसका फार्मूला हम पहले से जानते थे अब फिर इंटिगेट कर दिया तो डिल्टे सिक्वल तो अगया एंड वी बाहर आगया लन अपर लिमित लोवर लिमित लगा लो इनिश्यल फाइन तो लन थी फाइनल अपन थी इनिश्य इसी को लॉग में लिख लो तो 2.3032 एन ती लोग बेस्ट एंट ती फाइनल अपन थी इसके तो यदि कोई प्रोसेश आइसो कोरी थे तो 2.3032 एन थी बी लॉग फी फाइनल पन थी निश्यल आइसो कोरी में तीवी है और आई तो बैरिक में सीपी है बस इतना का डिफरेंट और यह नंबर कौन सा हुआ जो हम लोग ने फार्मुला प्रूव किया है पांच नंबर इपन नंबर प्रोसेस अफिर को आई तो फरमल का निकाल लिए एडिया बैटिक का निकाल लिए अई तो परिक का निकाल लिए आइसो बैरिक का निकाल लिया इंट्रॉपी चेंज अब किसका इंट्रॉपी चेंज निकालना चाहते हो तो देखो किसका निकालना चाहते हो इंट्रोपी चेंज औफ याईडियल गास फ्रॉम पीई, अभी तक देखो एक एक वारियेबल थे, अब दो वारियेबल यादि एक साथ चेंज हुए तो कैसे निकालोगे? यदि कोई प्रोसेज ऐसा चला हो यदि इंट्रोपी चेंज आप आइडियल गया फॉर P.I. मतलब प्रेसर और टम्प्रेचर दोनों एक साथ चेंज हो रहे हो T.I.T.I. and T.F.T.F. मतलब कोई प्रोसेज ऐसा है जिसका प्रेसर और टम्प्रेचर एक साथ चेंज हो रहा हूँ यदि किसी कोईश्चन में टम्प्रेचर और प्रेसर एक साथ चेंज किया जाएगा तो हम इंट्रोपी चेंज कैसे निकाले लेगा तो इस प्रोसेज के इंट्रोपी चेंज कितनी है D.S. ठीक है? वन इस प्रोसेस के इंट्रॉपीचेंड कितनी है अब गौर से मेरी बात को समझना दो मिनट में निकल आएगा ये सबसे टप है मगर ये सबसे इजी भी है सबसे टप है सबसे इजी कैसे है देखो हमको यहां से चलना है इनीचियल यह है और यहां पर पहुंचना है यह फाइनल है कि यदि हम इस रास्ते से चले तो आपको क्या दिख्कत है पहले हमने क्या किया कि देखो पहले मैंने क्या किया प्रेशर को कॉस्टन रखा टमप्रेचर को चेंज कर दिया कहां तक चेंज कर दिया फाइनल नने पर खीर मैंने क्या किया है फिर मैंने ये काम किया चिदर को चेंज कर दिया टमप्रेचर को इन रखा यहां पर क्या है कि प्रॉसेस क्या है तैस अगत यह प्रोसेस कौन सा हो गया आई सो थर्माल हो गया हो सकता अभी तक तुम कॉंसेटी ना पकड़ पा रहे हो कि सर कौन सा पॉंसेट चिपकाने जा रहे हैं अब देखो पकड़ पाओगे जब मैं इसको एक्स्प्लेइन कर दूए इंट्रोपी स्टेट फंसन है आप चाहे इस रास्ते से जाओ डायरेक्ट ऐसे और चाहे आप इस रास्ते से ऑओ इंट्रॉपी चेंज की वैलू तो सेमी रहेगी तो इस जगे से इंट्रॉपी निकाल लो इस जगे से इंट्रॉपी निकाल लो और इनका सम क्या होगा डी एस के बराबर होगा क्यों बराबर होगा क्योंकि इंट्रॉपी एक स्टेट फंसन है है कि जब वो स्टेट फंशन है तो इनका सम उसके बराबर आना चाहिए है हरे यह श्टेट में तुम इस सिता इतो पड़ा किया ओ a cb जारना तो a से ट्रॉपी कशिट थंशन है तो हम यहिसे यह लिख सकते हैं अब आप इत्ती दिएनों में मैं तरह इस फार्मुले की तरह काम करता है कि स्लेस। पर टूबी एस्टी. प्लस डी एस्टी एस यही काम किया अब फार्मूला डाल दो यह फार्मूला पीछे प्रूफ कर चुके हैं आई सो कोरिक प्रोसेस का फार्मूला किसी को याद है तुम्हें नहीं याद होगा हमें याद है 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 अब तुम्हें बस यही काम करना है जिसारे फार्मूले याद करने आछ ठेक प्लस आइसोठर्मल प्रोसेस का फार्मूला याद ए तुम्हें न है याद होगा हमें तो याद हुआ है है तो इसका मतलब ढरना नहीं इत्ता बड़ा फार्मूला हुआ है या दि कोई कोश्चन ऐसा आया जिसमें क्या हो रहा है कि टम्प्रेचर और फ्रेसर दोनों एक साथ चेंज हो रहे है या दि कोई कोश्चन ऐसा कहा जाता है कि दो मोल आईडियल गया है से से एक्सीं अधियाल धया है एक्सींद फैंडिया इसे एक्सेंडवो कर ने या फिर से बता रहा हूँ फार्मूले प्रूफ नहीं करने है है तुम्हें सिर्फ फार्मुले याद रखने कैसे बन आये यह मैं सिखा रहा हूं जिस्ते थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा और थोड़ा सा सुम्हारे दिमाग में पिच्चर बनेगी इंट्रॉपी एक स्टेट हंसन है तो एक बड़ा पॉंसक है आपको सिर्फ फार्मु अérenceुंपश्च पॉर्ट मार्ट नमें यहां जाना आट तो पैसे अब आप समझगे होगे कि इसको कैसे करना है आप क्या करोगे पहले यहां चले फार primeiro के यहां कैसे जाओ अब आप समझ गया होगे यह क्या हो गया आइसो कोरिक हो गया यह क्या हो गया आइसो फर्मल हो गया को अब इसकी इंट्रॉपी डियस इसकी इंट्रॉपीड इस इसकी इंट्रॉपी इसकी इंट्रॉपी ईस्टी और अब आप समझ गया हो क्यों लिख रहा हूं मैं जो यूश्चाइट कंसर्ण मस्ता N T V log, ठीक है, V final, sorry, T final upon T initial, इसका 2.3032 N R log, V final upon V initial, यह है, D S equal to, यह देख, यह फार्मूला आया है, और यह प्रूप्मेंट है, जदि कहीं किसी कोश्चन में क्या कर रहा होगा, वैलूम और टमप्रेच्चर दोनों एक साथ चेंज कर रहा होगा, तो, ठीक है, अब अम इनको पढ़ते हैं, जड़ा देखो, यह क्या लिखा है, इंट्रॉपी चेंज, डूरिंग फेस, ट्रांस्फॉर्मेशन, दो बार फेस लिख गया है, एक को गैप कर दो, इंट्रॉपी चेंज, दूरिंग फेस, ट्रांस्फॉर्मेशन, मतलब क्या है, एक्टल मेर इंट्रॉपी के थोड़े फार्मूले ज्यादा होते है, तो तुम बस फार्मूले याद रखना है, इसका कोर्षिन फार्मूला बेज़ दी आएगा, ठीक है, मगर पढ़ाना और समझाना मेरा काम है, तो पढ़ाना और समझाना तो पढ़ता है, तुम्हें सिरिफ फार्मूले याद रखने, इंट्रॉपी चेंज, दूरिंग फेस, ट्रांस्फॉर्मेशन, का मतलब क्या है, जब आप एक फेस से दूसरे फेस में जा रहे हो, हमारे पास कोई एक फेस है, और हम दूसरे फेस में जा रहे हैं, फिजिकल चेंज, तो यार उसकी कोई ना कोई इन्थल्पी चेंज होगी, इन्थल्पी चेंज आप फेस, और किसी ना किसी टंपरेचर पे होता है, ये काम, एक टी कैल्विन टंपरेचर, हम पहले जननल फार्मूला बना रहे हैं, अब ही आप ज़र बताओ, ये प्रासेस कैसा है, रिवर्सेज, जितने भी फेस ट्रांजीशं वाले प्रासेज होते हैं, वो सब रिवर्सेज है, क्यों क्योंकि रिवर्सेज Will कर दाइँ, और ये क्या है, कॉस्टें प्रेसर की हीट, तो ब्यएस इक प्वर्ट अरल टू होता है डेल्टा एचाफ प्रॉसेज अपान टंप्रेचर तो जर्णल फार्मूला यह हुआ बास समझ पाए कैसे निकाला जरा इस बात को समझो मेरी जितने भी फेश्ट प्रांजीशन वाले वह होते हैं जैसे कि वाटर से लिक्ट वाटर से वाइपर वनना हीट माल एकलूब्रियम पहल इसलिव मैल्टिंग आपाईز और यह न प्रोसेस हो रहा है अब जैसे यह देखो अब मैं इसको अपलाई करके दिखाता हूँ बहुत सिंपल है दो मिनट में हो जाएगा इंट्रॉपी और फ्रीजिंग अब इंट्रॉपी और फ्रीजिंग में आप क्या कर रहा हूँ इसका मतलब क्या है ऐसा कुछ कर रहा हूँ ना वाटर लिक्विड होगा और वाटर सॉलिड में इस प्रोसेस की जो इन्थल्पी और यह प्रोसेस कितने डिग्री सेंटिकेट पे होता है फ्रीजिंग पॉइंट पे होता है और फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है जीरो डिग्री सेंटिकेट मतलब 298 कल्विन टमप्रेश तो इसका मतलब यह इसकी इंट्रॉपी चेंज मेरे से पूछी जाए कि इंट् डेल्टाइच आप प्रीजिंग अपन तू नाइनटी एट कैल्वें या प्रीजिंग पॉइंट मालो वाटर ना होगे कोई और लिक्पिड हुआ तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट कुछ और हो सकता है तो यह देखो हमारा फार्मूला बन दिया तो करना कुछ नहीं है जब फ्रेश्ट ट्रांजीशन हो तो कुछ मत करो उस फ्रेश्ट ट्रांजीशन की इन्ठल्पी चेंग डिवाइड़ बाई वो टमप्रेचर जिस पर फ्रेश्ट ट्रांजीशन होता है जैसे यह देखो अघ्र अब बाइपर सब्सक्रांजीशन है कि हमारे पास कोह होगा और व अधर में जाएगा ए ऐसा है कि अब इसमें जो टेल्ट तैया चाहे एगा क्या होगा इन्थल्पी याकरा अब परफांज कितने पर होता है boiling point होता है boiling point of liquid तो अब बताओ दियए सीवर्टू कितना बनेगा दियसं इक्वर्टू बनेगा डिर्क्लिब जे रहो हो डिल्टा ह अच वैप्राइजेशन अपान गोईलिंग पॉइंट अविक्विड इसी कोचा होतो है अलिक लिए हर है ठीक है ना तो जर्नल फार्म तो तुम समझ गए बस इंठल्पी आप प्रॉसेज लिखनी है और डिवाइड़ बाई वो टमप्रेचर जिस टमप्रेचर पर वो प्रॉसेज हो रहा हूं अब वैप्राइजेशन है तो वाइलिंग पॉइंट पर होता है अब इंट्रॉपी सब्कराइबद राम अयूंट सब्सक्रेज से इसमें जाना है मैसम मतफ़ मएपर अब यह बात कुम पक्але पाओ तरह समझना आ बहुत इंस टात्न गाटियार है खर्म रानिंटिवื่ंग बहुत थेजी से चलता थोगा ध्यान लखना इंट्रॉपी एक स्टेट फंसन है या कोई भी प्रॉपर्टी एक स्टेट फंसन है ये एक हतियार है बहुत तेजी से जलता है हतियार मतलब बहुत बड़ा फार्मुला है जो बहुत जगह पे लगता है जैसे यहां देखो अब इस चीज को यह दियम ऐसे ले आए तुछ क्या तुम्हें दुख होगा ऐसे तो यह प्रॉसेस कौन सा है यह प्रॉसेस पॉलिट से लिख पड़ जाना मेल्टिंग और यह प्रॉसेस कौन सा है वैपराइजिशन है इसका मतलब मेल्टिंग की मेल्टिंग का मतलब होता है फ्यूजन और इसकी वैपराइजेशन की इंट्रॉपी चेंज का सम्थ सब्लीमेशन के बराबर होगा सब्लीमेशन का कोई टंप्रेचर नहीं होता है इसलिए हम डारेक्ट नहीं निकालते हैं तो देखो इंट्रॉपी चेंज आफ प्लीमेशन इक्वल टू डेल्टा एच आफ सब्लीमेशन अपान के टंप्रेचर ओफ प्लीमेशन एक तो फार्मूला यह हुआ कि जिस टंप्रेचर पे सब्लीमेशन हो रहा है एक फार्मूला यह हुआ क्योंकि इस तरह का कोश्चिन वह घुमाएगा भी क्या करेगा एंट्रोपी ओफ्लीमेशन ऐन Ł Pलस इंट्रोपी ओवयपराईगेशन इनकी वैलू एक इनकी आप पीछे निकाल देखा इंट्रोपी ओप्लीमेशन निट्रोपी किया होगी डल्टा- पीशन और exhaustion सो आपान मेल्टिंग एंट्फियं आhin डिल्टा हो वैपराइजेशन अपन बॉइलिंग पर यह समझ रहा हूं कि तुम लोगी हालत पत्नी हो रही होगी कि तर यार कितने फार्मूले इसमें हां तो फार्मूले तो बहुत है याद रखने पड़ेंगे और कॉंसेट याद रखना पड़ेगा तो सब्ली मेसन निकाल निकालने के दो फार्मूले हैं चाहो तो यह निकाल लो और चाहो तो वह अब कौन सा करेंगे भाई कोस्टन में जो दिया होगा उसी साथ से करेंगे हम लोग कोस्टन भी करेंगे पहले डिसकस्त हो जाए बात समझ गए तो किसी भी प्रॉसेस की हमें यदि इंट्रॉपी अब लोग करेंगे इस जती informing का यह उस्ट प्रॉसेस के इन थल्पी डिवाइड़र उस जगह का पायम इस फार político फार्मूले को सबसे इंप्रेटन दो यह वाला जो फार्मूला है अ कि क्रॉसेस के इनथल्पी अपन उस जगह का टनिस कमया वह प्रॉसेस हो रहा है वह त टमप्रेचर यार टाइम बोल लोँ अना बच्च लाएं में ही टैम कीड़ा है तैम आप प्रेचर ओफ प्रोसेस हो उस प्रोसेस टमप्रेचर फिर चेज़नल जैसे graphite डाइमिंड में convert हो रहा है तो ट्रेभाइद ऑडाइमिंड में convert होने की influx Percy अपन जिस टमप्रेचर पर कनवर्ट हो रहा हो तो कुछ भी हो सकता है वो कुछ भी पूछ सकता है तो जब भी फेस्ट ट्रांजीशन वाली बात आए तो यह करना है तो इस फार्मुले पर ज्यादा फोकस दो क्योंकि वो कुछ भी पूछ लेगा तो हम कैसे बताएंगे जैसे उसने कह दिया ऐसा है मोनो क्लीनिक सलफर मोनो क्लीनिक सलफर रोंबिक सलफर में कनवर्ट हो रहा है तीन सो डिग्री सेंटिकेट पर और इस कनवर्जन की डेल टैच इसनी है तो बस तुम डेल टैच उपर ड रखना है अभ उसी से मैंने को एक हारफ फार्मूले बनाएं जितने भी फार्मूले हैं उसी से बनाएं अब इन ट्रॉपी चेंज आफ यूनी वर्स हो appel आप देको है आश में इंट्रॉपी चेंज आफ इन यूनीत कैसे करते एं तो यह अन्य वाट चैनल मों का मोता है सबसे थे इंश्यमका कि नूब दो पार्ट से मिलके बनाया सिस्टम और सरांडें तो इन ट्रॉपी और यूनीवर्स होगी वो क्या होगी? Entropy Change of System प्लस Entropy Change of Surrounding होगी की नहीं होगी? मत अब सिश्टम और Surrounding के Entropy को आड़ कर दोगे तो यूनिवर्स की Entropy आ जाएगी Entropy of Universe अब सिश्टम के Intropy क्या है? Surrounding के Intropy क्या है? यह बात हमें देखनी है इंट्रॉपी चेंज आफ यूनिवर्स इक्वल टू इंट्रॉपी चेंज आफ सिस्टम प्लस स्राउंडिंग अब जरा इस बात को आंगे समझो अब यह देखो इसको अच्छे से समझेगा यूनिवर्स की इंट्रॉपी निकालना है हमाई पास दो तरह के प्रोसेश हो सकते है रिवर्सेविल प्रोसेश के रिवर्सेविल प्रोसेश यादि रिवर्सेविल साइक्लिक प्रोसेश है तो कैसा होगा रिवर्सेविल नॉन साइक्लिक प्रोसेश है तो कैसा होगा अब दो क्लासिफिकेशन चला है यूनिवर्स की इंट्रॉपी कैसी निकालना है रिवर कि entropy एक i-state function है जब entropy i-state function है cyclic process क्या होते है इनीशल और final state same होना घूम फिर के यही आगए तो जब स्टेट नहीं चेंज दो इंट्रफी चेंज नहीं होगी entropy of system 0 entropy of surrounding 0 क्यों क्यों क्योंकि process कैसा है eleriablesable cyclic है, entropy of universe कितनी आ जाएगी, entropy of universe भी कितनी आ जाएगी जीरो, तीनों चीजे जीरो आएंगे, अब इसको देखो, iblingsable non cyclic process, अब själv दो reward life non cyclic process को जराब समझीएगा, क्या होता है, ये देखो हमारे पास एक gas का system है, ठीक है प्यारे बच्चों अब इसको सराउंडिंग ने क्यों हीट दी सराउंडिंग ने कितनी हीट दी है क्यों तो सराउंडिंग की हीट हो गई माइनस रिवर से भी लए हमारा हाना और सराउंडिंग का टंप्रेचर कितना है टीटू अब इसने कितनी हीट ली इसने प्लस क्यों हीट ले ली भाई यह दे रहा है तो यह ले रहा है है कि नहीं तुझरा पताना सिस्टम में क्या हुआ कि हीट क्या गई फ्लस आ गई इसका टंप्रेचर कितना है टीvette अलगलग टंप्रेचर में तभी तो हीट का ट्रांस्पर होगा आप जानते हो हीट का ट्रांस्पर हाइड़ raid टंप्रेचर रोगा यहिए तो लिख होगे अब सिस्टम का बताओ क्या वायल ओं कि सिस्टम की इंट्रापी चेंज कितना आया प्लस क्यُउ रिवर सेविल अपन टीवन ठीक है कि नहीं अब जैर बताना स्राण्डिंग की कितनी आई कि सराण्डिंग की आई माइनस क्यू रिवर सेविल अपन टीटु अब दोनों का सम बताओ क्या आएगा जाद प्लस आएगा की माइनस आएगा तो गौर्थ देखो टी इबन छोटा है और ती ठुइगा मेन पॉइंटि है मै डेखो ऑंत İ की दू बड़ा है टी एधि-對吧 सब्क्राइग न urbaninasis सिस्टम वाली और यह मेंसा कैसी आएगी पास्ट्य वैलू आएगी ना तो हम यह यह लिग दें तो बुरा थोड़ी मानूगे कि यूनिवर्स की जो इंट्रॉपी होगी वो पाजिट्यू आएगी कैसे आई समझ पाए जर्बताओ सिस्टम की इंट्रॉपी क्या एक क्यू अपान टीवन इसमें कोई दिक्कत सराउंडिंग क्यू इनरजी सिस्टम को दे रहा है तो सिस्टम ले रहा है तो सिस्टम के उपर साइन कैसा है प्लस प्लस Q अपान T1 इसका क्या है माइनस Q अपान T2 और T2 बढ़ा है किसी ने कसर आपने कैसे कह दिया T2 बढ़ा है तो भाईया हीट का यहाँ यहाँ उनिवर्स की इंटरॉपी जी रॉपी पाजिटिव आई कद जब हमसे इसे पूछा जाएगा ठीक है रिवर से बिल साइक्लिक प्रॉसेज में Indיחर का साइन क्या है चार अपसंदways देंगे greater than zero less than zero zero ऐसे अग्यार सेविल प्रोस्ट से नॉन साइक्लिक प्रोसेज में युनिवर्स की इंट्रोपी कैसी है तो यह देखो फिक अब यह आगा यह यह पिल प्रोसेज है और उसमें नॉन साइक्लिक और साइक्लिक हो तुझरा इसको देख लो डिट्टो सेम है इसी वज़े से पहले याला बता रहा हूं क्योंकि दोनों डिट्टो सेम होंगे यह देखो अब ज़रा यार गौर से बात समझो यही काम मैंने यहां करा दिया सराउंडिंग ने क्या किया क्यों हीट दी और सिस्टम ने क्या किया अरे मेरे दोस्त जब सराउंडिंग ने दी तो सिस्टम ने ली हाना किसी को लेने में थोड़ी दिक्कत है यह आया अब ज़रा बात को बताओ क्यों सिश्टम वही बात है इसका टमपरेचर सिश्टम का टमपरेचर कितना है T1 शराउंडिंग का कितना है T2 और T2 greater than T1 डिट्टो सेम एक्सिप्लेणेशन है इसलिए बार-बार एक्सिप्लेण नहीं करूंगा तीक है और और जिस को तुम पढ़ा रहा है उसमें टाइम बहुत कम है मगर तुम लोग समझ लोगे मुझे इतना विश्वास है तो कितनी बात आप लोग को मैं कई बार बता चुका हूँ समझ गया इसे कैसे लिखा होगा अब सिस्टम की कितनी आएगी सिस्टम की आएगी क्यूं इर्रिवरसेवल अपान, टीवन, सराउंड इंक कितनी आएगी minus q irreversible upon t2 देखो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गलती कर दी है वो आपको explain कर देता हूँ कि मैंने गलती कहां किये यदि आप लोग समझ गए तो इस जगे पे किये यह जो sign लगा यह गलल लगा है irreversible process के लिए मैं पीछे पढ़ा के आया था आपको ध्यान है greater than का साइन के रिवर्स विल प्रॉसेस के लिए अब बपाओ universe की entropy कितनी आएगी entropy change of universe उसका sign कैसा आएगा positive आएगा positive मतलब greater than 0 किसी ने का क्यों positive कैसे सर जड़ा बताना बड़ी वैलू कौन है पीवन temperature छोटा है तो बड़ी वैलू यह है ना तो जब दोनों को जोड़ोगे तो greater than past value आएगी क्योंकि यह plus है यह minus है तो value क्या आएगी greater than 0 ही तो आएगी अरे यार इतनी बात तो समझी लेना अपने आप अरे बाई यह plus value यह minus value प्लस वाली वैलू बढ़ी है तो दोनों को जब जोड़ोगे तो प्लस वाली वैलू को sign आएगा और वो वैलू क्या पास्ट्यू तो greater than 0 आया अब साइक्लिक प्रोसेस इसमें तो कुछ करना बाएप आई नहीं यादी प्रोस आइक्लिक हैं तो सिस्टम के जीरो हो गई चो इंट्रापी एक स्टेट मगे सरांडिंग प्लिक नहीं है न सरांडिंग क्या है एक यहριवर्स विलन आẤा स्यों सरांडिंग की वैलू कितनी है क्यों इर्रीवर्सेय विल्स अपाउंड त सट यूणीवर्जकी कितनी ही आजाएगी तो यू निवर्सकी पास्ट्यू वैलू आ जादगी क्योंकि निगेटी वैलू यहां नहीं जब निगेटी वैलू है रही तो दो उप्रण फार्ठ रिलाश्ट है सो इना ही नएज वारिया अड्र रहे इतली पैस है तो ग्रेटर देन हीरो हमेशा आतीए इसे को सकंड कए लाके यह इंप्वर्टन के लाइस टेबल को याद रखेता कैसे पढ़ायाई जरह गोहर समझ लो ठीक है अब इस टेबल को याद रखिएगा अब आगे बढ़ते हैं एक अब थर्मोडाइनमिक्स एक अब थर्मोडाइनमिक्स कुछ नहीं होता है बस इतनी सी बात होती है इंट्रॉपी ओफ ठीक है इंट्रॉपी हेट अफ। हीक है इंटायर यूनिवर्स इंटायर यूनिवर्स है इंटायर यूनिवर्स always increases और यह आप पीछे निकाल के आ गए हो हमेशा entropy change की value क्या आई है positive आई है तो जब entropy change की value जब entropy change की value positive आई है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यही हुआ ना कि universe की entropy हमेशा क्या है इंक्रीज कर रही है यह देखो यह भी universe है यह भी universe यह सेकंड ला कुछ होता ही नहीं entropy change of entire universe is always increases is known as second और वो कहां से आता है stable से आता है इसमें देखो delta s universe हमेंसा great past 2 आया है यह जीरो आया है और इस तरह का process possibly नहीं होता है ठीक है बास समझ गए अब जरह देखो क्या करना है अब आपको एक और खास बात पका देता हूं तो मैंने entropy के बहुत सारे फार्मूले पुरूफ करा है है कम time होने के बावजूद भी मैंने फार्मूले पुरूफ करा है क्योंकि इस chapter में theory देना बहुत जरूरी होता है आप समझ रहोगे कि पीछे जितने चैप्टर पढ़ाएं अब जो चैप्टर पढ़ा रहा हूं इसमें बहुत बढ़ा difference है पीछे theory कम देता था यहां theory बहुत दे रहा हूं उसका reason है यादि इसमे theory नहीं होगी theory नहीं क्यामते होगी तो question करी नहीं पाओगे इनके फार्मूले से question नहीं बनेंगे आप जबर को देखो फार्मूला अब entropy of different process जिस बच्चे ने कुछ न किया उनको फार्मूले जरूर याद होने चाहिए जो पीछे पढ़ाया है उन्हीं को मैंने एक जिगे फार्मूले के फार्म में लिख दिया है यह देखो entropy एडिया वैटिक प्रोसेस इक्वल टूजीरो होगा तो entropy change 0 होगा हाना साइक्लिक प्रोसेस साइक्लिक प्रोसेस में टी डेल्टास इक्वल टू जीरो होगा क्योंकि स्टेट होगा जो पीछ से पढ़ाया उसी के मैने क्या कि एह फार्मुले बना लिए यहां पर है जैसे आपको दिक्कत नाय रिवीज़न करने में यह देखको जो पीछे पढ़ाया उसके साथ फारन दिए दिग्कत नाय फीक है इंट्रॉपी अप सारा काम खतम कर लिए इंट्रोपी का inट्रोपी पड़ा दी अब दोस्त हम लोग क्या करेंगे कोश्च specialty तो जल्दी से कोश्चन कर लेते हैं फिर गिप्स प्री इनर्जी के ओर चलते हैं चलो देखो यार अब इस कोश्चन को तो हब हम लोग कोश्चन को साल करते हैं तो जरह ध्यान दो फोर सेम्पल आप पर्फेक्ट गैस वेन इट प्रेशर इस चेंझ इसो थर्मली फ्रॉं प्याई और पि अगीए ओएफ देखो यार क्वस्चन में क्या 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 ठीक है n r log p final upon p initial बस देख लो कहां पे लिखा है उसको टिक कर दो p final upon p initial ln t नहीं होगा ध्यार नखिएगा ln वाला लिख लिजे p final upon t initial ये देखो अभी फार्मुला कराया है पीछे आ जाओ ठीक है ये ये देखो आईसो कोरिक ये देखिए cyclic isothermal reversible process 2.303 n r log v final upon v initial और जब यहां पर उसमें जाओगे प्रेसर में तो ये क्या हो जाएगा p final upon p initial अच्छा तो यहां पे साइद मैंने क्या लिखा है एक मिनिट बच्चों हाँ p initial upon p final अब ऐसा फार्मुला कौन सा है मतलब ऐसा अंसर कौन सा है तो p initial upon p final हमें चाहिए और t नहीं चाहिए इसमें t है तो ये गलत है ये वाला हो गया ठीक है दोस्त चलो अब आंगे बढ़ दो the enthalpy change of fusion of water is 1.435 kilocalorie देखो यहां kilocalorie लिखा है पर मोल the molar entropy change of the melting of iz at 0 degree centigrade अभी पढ़ाया था फेस फेस जब change होता है तो किस तरह से निकालता है तो जब फेस change होता है तो ds equal to dh upon t process कौन सा है melting हो रहा है हना melting हो रहा है melting point कितना दिया है 0 degree centigrade बस value डाल दो value कितनी है 1.435 अब वहां दो कैलोरी दिया है किलो कैलोरी दिया है यहां answer सारे कैलोरी में है तो thousand का multiply divided by 273 Kelvin अब यार इसको solve कर लो जब मेरे दो solve करो तो देख लेना कितना answer आ जाएगा कर दूं यह देखो एक दो तीन जीरो अटा दिये 273 अब 273 से divide करो तो पान दूनित 10 तो five point something आएगा है कि नहीं क्यों पान तई 15 ठीक है और 35 और 36 तीन 10 तीन 13 तो यह आया 1365 तो five point something एक ही answer आई यह तो यह यह answer आ जाएगा हमें कुछ करना ही नहीं है बहुत simple question आते हैं यार तुम बस मेरी बात को याद रख रख वच्छे से अब if the enthalpy change for the transition of liquid water to steam अभी यह लोग अब किस में जा रहा हो लिक्विट से किस में जा रहा हो मेरे दोस्त steam में जा रहा हो मतलब वैपर में जा रहा हो तो delta h equal to कितना दिया है delta h equal to उन्होंने दिया है 30 kilo joule अब changing entropy पूछ रहे हैं तो बस लगा दू changing entropy का formula क्या है डेल्टा h upon t यह कितना दिया है 30 kilo joule और t कितना दिया है 300 300 क्यों है 27 degree है इसको Kelvin में भी तो बनाओगे तो जब तुम Kelvin में बनाओगे यह हो जाएगा अब यार डाट एक दो तीन चार तो कितना आ गया 300 आ रहा है है कि नहीं अच्छा थिरी से थिरी भी तो काटोगे यार तो हंडेड जूल मोल इनवर्स कैल्विन इनवर्स आंसर आ क्यों ठीक है इसको वन कर देता हूं यह देखो आप यार सारे कोश्चन कर लोगे बस बापों को याद रखो अब क्या पूछ रहा है अब पूछ रहा है consider entropy as a thermodynamic parameter the criteria for the spontanity of any process is spontaneous होने का process क्या होता है spontaneous होने का process पूछ रहा है तो देखो ds of universe always कैसा होता है negative होता है अना ए linking positive होता है greater than zero होता है तो DS of universe always greater than 0 होता है, second lab thermodynamics, तो यह answer टिक कर दो, delta S system plus delta S surrounding greater than 0 आना चाहिए, क्योंकि universe की entropy क्या है, हमेशा increase होती है, spontaneous process के लिए, आंगे आजाओ, what is the entropy change when one mole of ice is converted into water, यार फिर देखो क्या हो रहा है, solid से liquid में जा रहा हो, अब solid से liquid में जाओगे, तो जरा बताना मेरे प्यारे बच्चों क्या होगा, आप सबको पता है, बस direct formula लगा देना है, value कितनी दी है, value किदर आयार, देखो, the change in conversion ये दी है, 6 kilo, मैंने इसको जूल में बदल लिया, और temperature 273, ठीक है, अब divide कर लो, तो जब divide करो कि कोई न कोई answer मिल जाएगा आपको, ठीक है कि नहीं, तो divide करो, 3 दूनी 6, तो 2 आएगा, ठीक है, और जब 2 आएगा, तो 6, 7, और 5, तो बचा कितना 600 में, solve करो, तो 4, ठीक है, 9 से गया, 5, तो 0, फिर एक आएगा, तो 21 point something आएगा, तो 21 point something वाला यही वाला answer है, यह answer होगी, next, unit of entropy, यार पढ़ा क्या आया हूँ पीछे, देखो Q upon T formula होता है, ds equal to, sorry, Q upon Q reversible upon T, तो यार Q की value क्या हो गई, जूर, T की value क्या हो गई, Kelvin inverse और mole inverse, क्यों, क्योंकि entropy change per mole होती है, entropy change per mole, ठीक है, तो Joule, Kelvin inverse, more inverse, answer आगे, अब इधर देखो, the entropy change in the fusion of one mole of solid, ठीक है, melting at 25 degree centigrade, latent heat of fusion दीए, अब यार फिर भई question है, अब यार मैं आपको formula लिखके छोड़ देता हूँ, ठीक है ना, कर ले ना, 2930 upon 300, 0 से 0 चला गया, बात तो समझी रहा होगे, ऐसा तो कुछ है नहीं कि इसमें मुझे बहुत focus करना है, क्योंकि पीछे जितना पढ़ा क्या आया हूँ ना, उन सब से ये सारे question निकल जाएंगे, सारे question निकल जाएंगे, एक एक लेक्चर बनाने में 5-6 गंटे लेक्चर होता है, तो आप लोग जी जान लगा के पढ़िए, अब यार इसको डिवाइड करो, तो 9.something आएगा, है कि नहीं, क्यों 30 है, और वो 300 के आसपास की value है, नेक्स्ट, identify the correct statement regarding entropy, तो देखो जरा, एक थर्ड लाफ thermodynamics होता है, उसको इसी जीगा पढ़ा देता हूं, बस उसके statement की जरुवत होती है अपने को, थर्ड लाफ thermodynamics, thermodynamics, थर्ड लाफ thermodynamics क्या होती है, कि 0 Kelvin पर entropy change होता है, वो 0 होता है, absolute entropy को हम लोग क्या मानते हैं, 0 मानके चलते हैं, थर्ड लाफ यह है बस, कि 0 Kelvin पर entropy change होता है, वो 0 होता है, परफेक्ट 0 होता है, और यह किसके लिए होता है, for perfect crystallization, for perfect crystalline substance, इसके लिए होता है, तो थर्ड लाफ thermodynamics होता है, कि 0 Kelvin पर entropy change 0 होगा, perfect crystalline substance का, देख लो ऐसा कहां लिखा है, at 0, absolute 0, absolute 0 का मतलब 0 Kelvin होता है, at absolute 0 temperature, the entropy of perfect crystallization substance is taken to be 0, at absolute 0 temperature, the entropy of perfect crystallization substance is passed जो, at absolute 0 temperature, the entropy of all crystalline substance is to be 0, अच्छा, उस उपर और नीचे और इम डिफरेंस क्या है, is taken to be 0, अच्छा, at 0 centigrade, the entropy of the perfect crystalline substance is taken to be 0, ये गलात है, 0 centigrade नहीं है, 0 Kelvin है, तो अब हमारे पास दो statement बसते हैं, एक ये, एक ये, एक में कहा जा रहा है, absolute 0 temperature, the entropy of perfect crystallization substance is taken to be 0, और एक में कहा जा रहा है, absolute 0 temperature, the entropy of the crystalline substance is to be 0, तो ये वाला सही है, हम लेते नहीं है, वो 0 होती है, ठीक है न, perfect crystallization, पर उसकी value कितनी होती है, 0 होती है, entropy chain नहीं होता है, give the following entropy value, Joule Kelvin inverse में दिये, अब वो पूछ रहा, reaction के entropy बताओ, तो यार reaction के entropy निकालना कैसे सिखाया था, delta S of reaction, प्यारे बच्चों कैसे बताया था, delta S of product, minus delta S of reactant, बस यार करना क्या है, value डाल दो, तो delta S of product, यहां पे कितना लिखा है, 2, और यहां क्या है, इतनी value, एक मिनट, इतनी value है, और पर mole value दी है, यहां पे कितने है, 2 mole, तो 186 into 2, यह product हो गया, minus, reactant में कौन-कौन है, यह और यह है, दोनों की value देखो, दोनों के एक-एक मोल है, तो direct click दो, 130 minus 223, एक बार unit देख लेना, सबकी सेम होनी चाहिए, अब यार इनको solve करो, तो यह कितना हुआ, 12, 1, 16, 17, और 2, 1, कम 2, 1, 3, और यह कितना हुआ, जोड़ दो, 3, 5, 3, तो यह कितना हुआ, 12 से 9 हो गया, एक 3 से 3 गया, 0, तो 19 आई, unit क्या है, Joule, Kelvin inverse, है ना, Joule, क्योंकि यह तो difference है, तो इतनी कहां आ रही है, आंसर किसमें चाहिए, Joule, Kelvin inverse, मोल inverse में चाहिए, the entropy change of the reaction, तो entropy change of the reaction, हमारी जो value आ रही है, प्यारे बच्चों, वो यह आ रही है, ठीक है, कितनी आ रही है, 19, 19, 19 कोई value है, यह आ रही है, 19 के आसपास value, 19.8, और कोई तो 19 के आसपास की value नहीं है, तो यह होगा, 19.8 वाला, अब ऐसे, अच्छा, यह point, यह 6 लिखा है, इसी वज़े से 8 आ रहा है, है ना, इसी वज़े से वो 19.8 दे रहा है, मैंने 6 नाइस लिखा था, तो यह approach आ गई, 19.8, ठीक है, देखो कितने easy question, आप सब कर लोगे, बस मेरी बातों को अच्छे से ध्यान नखिएगा, according to the third lab thermodynamics, one of the following quantity of perfect crystallization, solid is zero at absolute zero, entropy, अभी पढ़ा क्या आयो, ठीक है कि नहीं, तुझारा देखो यार प्यारे बच्चो, इस तरह से हम लोग question करते हैं, तो entropy के आप question कर लिए हैं, तो अब हमारा अगला target क्या है, gives free energy को करना, तो चलो, gives free energy start करते हैं, अब देखो यार, gives free energy के बारे में discussion करते हैं, वो क्या होती है, उसको जड़ा discuss करो, देखो प्यारे बच्चो, gives free energy, देखे बच्चो, अब gives free energy की बात हम लोग करते हैं, कि gives free energy क्या होगी, किस तरह से काम करेगी, देखो कोई process होता है, कोई हमारे पास process है, अब process होगा की नहीं होगा, इसको कौन बताएगा, भाई, experimental तो हम लोग जानते ही हैं, जैसे, दिन और रात होते हैं, हमें दिखता है, है कि नहीं, अब fan चलाना होता है, तो हम on करते हैं, इसका मतलब तुमने external force लगाया, काम हो गया, theory में कैसे पता चलेगा, ये तो experiment है, है कि नहीं, भाई, ये experiment है, theoretical कैसे पते चलेगा, कि कोई भी process होगा या नहीं होगा, उसको कैसे पता लगाया जाए, तो कोई भी process होगा या नहीं होगा, उसको पता लगाने के लिए हम समझ ये, उस term को बोला जाता है, gives free energy, उसको क्या कहते हैं, तो जड़ा देखो, gives free energy is a is a thermodynamic is a mathematical term mathematical mathematical term to explain explain spontaneous of process कैसे explain किया, तो जड़ा देखो, उन्होंने इस बात को कैसे explain किया, जड़ा बात आपको आप समझेगा कि कैसे explain किया, इन्होंने बताया, जड़ा इसको differentiate कर दो, तो जब differentiate करोगे तो यह आ जाएगा, डेल्टा जी इक्वल टू, डेल्टा एच, माइनस, टी डियस, एट, कॉस्टेंट, टम्प्रेचर, एंड, प्रेशर, गौर से इस बात को ध्यान नखियेगा, यह जो इक्वेशन आप लगाते हो, यह कॉस्टेंट टम्प्रेचर और प्रेशर पर लगाते हो, इस एक्वेशन में कॉस्टेंट टम्प्रेचर और प्रेशर पर लगाते हो, इस एक्वेशन में कॉस्टेंट टम्प्रेचर और प्रेशर है, यह जो गिप्स फ्री इनर्जी होती है, यह जो प्यारे बच्चों गिप्स फ्री इनर्जी होती है, वो कॉस्टेंट टम्प्रे टेम सब्केंट कर दो सकते हैं ऐसा एदेल्टा होते हैं और कौन कौन क्या-किया होता है इस बात को समझ लेजिए कि कौन क्या-क्या है इसको चाहो तो देल्टा भी लिख सकते हो इस बड़े बहुत small change के लिए D लगाते हैं और बड़े change के लिए delta लगाते हैं तो लगबग बात एक ही है तो यह क्या हुआ change in gives free energy change in gives gives free energy free energy ठीक है न delta H क्या होता है यह सारे बच्चे जारते है delta H क्या होता है यह क्या होता है enthalpy change इन्थल्पी चेंज और यह क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों अभी तो पढ़ाया यार पिछली पिछले जो अभी टॉपिक था यही तो टॉपिक था पिछला इंट्रॉपी चेंज यह देखो इतनी बात आई अब जरा इसमें दो तीन टर्म और जोड़ देते हैं गिप्स फ्री इनर्जी क्या क्या होती है तो ध्यान लखिएगा गिप्स फ्री इनर्जी एक स्टेट फंसन है यह बाते कभी कभी पूछी जाती है गिप्स फ्री इनर्जी जो होता है एक्स्ट यू प्रोपरटी है प्रोपरटीज बट पर मोल कैसी होगी प्यारे बच्चों पर मोल जी कैसी होगी गिप्स फ्री इनर्जी अरे बोलो भाया इतनी देर से पढ़ाया है सब कुछ पढ़ा चुका हूं अना तो पर मोल गिप्स फ्री इनर्जी कैसी होती है इंटेंसिव द्यान है जो हमने थर्मो डाइनमिक्स का सौट वन दिया था थर्मो डाइनमिक्स वन सौट उसमें ये सब पढ़ा रखा है अब ये थर्मो कमिस्टी का वन सौट चला है पर मोल गिप्स फ्री इनर्जी कितनी है इ हनक नहीं है और यह एक्क्वेशन डेल्टा जी इक्वाल टू डेल्टा एच माइनस टीडियस अब जड़ा देखो यार अब इसी बात को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं अब आपको बताते हैं कंडीशन ओफ किया कंडीशन तो इक्वेशन आई आप उस एक्वेशन को हम और आंगे बढ़ाते हैं कंडीशन आप इनों ने बताया डेल्टा जी सिस्टम यदि नीगेटिव है तो हमेशा always जो हमारा process है वो कैसा होगा spontaneous होगा spontaneous होगा यदि delta g की value नीगेटिव है तो process हमारा कैसा होगा spontaneous होगा ध्यान नखिएगा यह इन्होंने बताई condition of spontaneous की डेल्टा जी निगेटिव आएगा तो process हमारा हमेशा spontaneous होगा ठीक है और डेल्टा जी निगेटिव आने का मतलब क्या होता है ध्यान नखिएगा डेल्टा जी निगेटिव होने पर process spontaneous होता है और यदि कोई डेल्टा S के respect में पूछे तो जब यूनिवर्स की इंट्रॉपी positive आए या greater than 0 आए तब spontaneous होता है और यहां पर बच्चों को थोड़ा confusion हो सकता है ध्यान लखना डेल्टा जी system का negative आने पर process spontaneous होता है और डेल्टा S universe का positive आने पर system spontaneous होता है अभी मैंने ये पीछे question कराया था तो उसमें ये पूछा गया था कि किसी process को spontaneous होने के लिए entropy change का कौन सा answer सही है ध्यान है पीछे ये वाला देखो ये वाला question देखो consider entropy as a thermodonic parameter the criteria for the spontanity of any process ये देखो तो वही बात मैंने लिख दी है फिर से कि मान लो कही फस जाओ तो इस बात को ध्यान लखो कि delta as universe पास्टी होना चाहिए spontaneous के लिए और delta जी system negative होना चाहिए spontaneous के लिए जैसे वो entropy पे question मना रहा है वैसे वो gift free energy पे तो question मना सकता है तो ध्यान लखना system की gift free energy negative होनी जी है ठीक है इतनी बात समझ पा रहे हैं ठीक इतनी बात हो गई अब जर देखो यार अब इसके बाद हम लोग क्या discuss करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों इसके बाद हम लोग discuss करने जा रहे हैं किस किस condition पे process spontaneous होगा क्योंकि डेल्टा जी की value negative लाने के लिए हमारे पास दो पैरामीटर है डेल्टा है और डेल्टा एस है तो अब हम बपाएंगे किस किस situation में हमारे पास process spontaneous होगा कंडीशन ओप और पढ़ाएं कंडीशन ओप इस पॉंटेनिटी इस पॉंटेनियस इस पॉंट इन इस इन तर्म ओप इन तर्म ओव देल्टा एच एंड डिल्टा एच तो रिटा एच इन के तर्म में हम कंडीशन पर रहे हैं अब कैसे परोगे तुझरा देको कैसे पड़ाएंगे अब इस पॉंटेनियस संदीशन हमारे पास इक्वेशन यह है और यह एक प्रोशेस क्या लाना है जीरो हमारा है मैं वहिए देल्टा इप्वरेट उट्व क्या नलना है निगेट्व यह लान है क्यों की प्रोसेश्ट इस कॉंटेनियस भूइब अब जरब साओ या दिदिटा जी निगेट्व लाना है तो उसकी कितनी कंडीशन है कि बताई यह पहली कि डेल्टा जी की वैलू निगेटिव लाने के लिए क्या क्या कर सकते हो बताओ यह वैलू निगेटिव आने के लिए सिंपल सी बात है एक तो प्रोसेस यह कि यह निगेटिव हो और यह पाजिटिव हो है को क्या होगा आलवेज डेलल्टा जी नेगेटिव होगा नोगउ करेंग हूँ भाए यह भी नीगेटिव है यह पास्ट व यह थो हमेसा माइनस साइन निट वाएगा अच्छा दूसरी गन्दीशन ज्राइधूसरी देखें कि इसको जर्डबताहिए यह जाधी डेल्टा ह साइम वाजिट्यूः और डेल्टा आइसका साइन भी फाग्रवत युँ डेल्टा ह है और डेल्डा स्वी पा सुह तो क्या हो यहाग सुछ अप पैस की सिंपल आए यह लुकॉटे वाइब यह बड़ी होगी और यह वाली कंडीशन ज्यादा इसका यूज نिमेरकल कोस्ट्टन होता यह कि ये इस समय होता है कैसे अब इस चीज को बताओं मैं मैं इस पॉन्टेनियस एप लेका क्लेटॉ प्सक्रेचर भी तो मैं इसको ऐसे बीडिट सकता हूं इभा यह तेम्प्रेचर कौन साय है। यह इस्सपॉंटेनियस टंप्रेचर रहा हुआ है। है कि टंपरेचर पर जब डेल्टाएच अपर डेल्टाएश का रेशियों देश से कम हो कर देन कि इस टंपरेचर पर लिए जा रहा है उसकी वैलु जो है इस से ज्यादा हो तो प्रोसें इस पूंटेनियूश है यह इस पॉन्टेनियस को ब्राबर भी ज्यादा चीज़ ज्यादा जाद के लिए वह फॉष्टन को घुमाएगा तो इस दिगाए ऐसे घुमाता है कि टुन प्रेट्टर पे कोई भी प्रोक्सेस स्कॉन्टेनियस होगा अब वह इस तरह से बोलता है temperature, spontaneous temperature is greater than ratio of delta H upon delta S, spontaneous temperature is equal to delta H upon delta S, less than S, तो ध्यान लखना वो temperature, जो spontaneous temperature होगा, वो delta H upon delta S के ratio से ज्यादा होगा, ठिक, अच्छा, ये हो गई, और कौम सी condition है जिसमें delta G निगेटिव आ सकता है, बताओ, हमने इसको माइनस कर दिया, इसको प्लस कर दिया, भाई कितनी possibility, दो variable है, दोनों को माइनस कर दिया, दोनों को प्लस कर दिया, प्लस इसको किया, माइनस इसको किया, माइनस इसको किया, प्लस इसको किया, हर नंबर में डोनों हग़क सिटल है और वी हमारा तो ओर सीकुरेशन कि क्या होगा ऐसी एसी कि प्रदो होन चाहिए डीथ कि दिए है कि और शोब कि यह देख नो कि यह माइनस सही और माइनस मेर धानर तो एकुट्ट्ण यह प्लस हो जाएगा टो माइनस यहां रखो प्लस आजाए अब ये वैलू प्लस आई ये वैलू माइनस तो हमें तो हमेशा स्कॉंटेनियस के लिए माइनस लाना है तो यह बड़ा होना च्यांगे न डेल्टा आप समझ गए न यहार का इसे दिखाऊँ जैसे लिखाए कि देकिए ऐसे रिखाए है यह टुमने निए वैलु डाल देज़ना तो यह क्या हो सुटों जाए है है यह नीए टुद डाल दू तो दूटिया निए टूटू होगे और यह मेरे दोस्त पास क्यों गे अब देल्टा जिनिकेटिव लाने का मतलब है कि यह जाता होना चाहिए न है कि नहीं कि अभी तो डेल्टा जिनिकेटिव आएगा वही कहला हो तो फ्रॉसेस के स्कॉंतेनेज थी संडिकंडीशन ये सिद्य में प्रॉसेस्ट इसक्वंटेनियस हो सकता है इसके अलावा क्या कर सकते दोनों फाक्ष ट्याज्ट डाल चुक्यों दोनों बिदो नीगेटिव रटी तो इसको फासिट्व और इसको नीगेटिव डाल दिया तो always Pasture Value ID प्रसेस्पॉंटनेनेयस होई नीशस्का कभी दि कि जब आप इसको क्या कर दोगे पास्टु डाल दोगे फरी इतको नीशस्को पास्ट डाल के इसको निखेट वता थे है प्लस मैद आजैगे ना तो कभी भी प्रसेस्पॉंटेनेयस नहीं होगा है कि नहीं फूर्थ नंबर कंडिशन जरा चेक तो ज्यादी किसी नहीं यह डाल दिया देल्टा एक इक्वल टू फासिटिव वैल और देल्टा एस इक्वल टू निगेटिव एल तो क्या होगा प्रोसेस और वेर नॉन इस्पॉंटेनियस तो प्रोसेस हमेशा नॉन इस्पॉंटेनियस होगा ऐसा क्यों होगा ऐसा इसलिए होगा कि यार यह देखो जर्लवाद को समझे हमारे पास इसी वैलो तुमने निगेटिव डाल दी तो बन के यह आयगा यह पाजिटिव लूइग लूज और यह भी पाजिटिव एलो आप बताओ साइन फाजिट्यू आएगे पूरा साइन पास्ट्यू रिखा है वजार में कैसा आएगा पाजिटिव आएगा वजा साइट यह दिए और यह धी औरहे वे यह कंडिशन ऑफ इस पॉझे जाते हैं कि वैलू कैसी होनी कि यह वाला देहन लखना इस पर निमेर कर कोश्चन भी पूझे जाते हैं इस टमफ läuft प्रॉसिस इस पॉंटेनियास होगा कहो तो मैं इसको अलग से करा देता हूं मैं अलग से इसको वैसे करता था यह बस तरह से हांगे बनाको खस खला को हीत कि अ के कविश चरियर कि सब्सक्राइब कि इस इस पॉन्टेनियूश देख जरा देल्टा जी एक्वार्टू देल्टा एच माइनर्टी डिल्टा एस इसको हमें निगेटिव लाना है जो क्योंकि प्रॉसेस को स्पॉन्टेनियस करना है अब यदि इसको निगेटिव लाना है तो क्या किया जाए ठीक है इसको निगेटिव लाने के लिए हमें यह ध्यान देना पड़ेगा कि यह वैलू इससे बड़ी हो और यदि यह वैलू इ Temperature की value जो ratio of delta H upon delta H ते ज्यादा होनी किये इसका मत्ब भी हुआ Value of temperature, value of temperature of process, process is greater than, greater than value of, value of, value of, ratio of delta H upon delta H, यदि कहीं पर भी हमें कोई process spontaneous करना है, तो delta H upon delta H ते बड़ी value होई, ठीक है, यदि value बराबर हो गई, यदि value बराबर होई, तो वह equilibrium आ जाएगा, क्योंकि इसकी value 0 डालोगे, तो यह दोनों बराबर आ जाएगा, ठीक है, तो spontaneous होने की condition यह है, यह है, temperature के टर्म, temperature के टर्म में spontaneous होने की condition यह है, जो temperature की value हो, वो डेल्टा H upon delta H के रेश्यों से ज्यादा आनी चलिए, ठीक, अब जर देखो यार, अब और बात बताते हैं, अब हम लोग बिसकस करते हैं, अब जोग को इस तैंडर, तोग गिव्रिव्र इनर्टी इनर्टी, इस टैंडर स्प्रीनरजी क्या होती है, जरा इस बात तो दो चलिए, इस टंडर इस प्री नर्टी इस, इस पुदक, यह श्यूट आफ रिखा यह हमारा एक सिस्टम है अब बात तो ज्यादी हम लोग सिस्टम का प्रेशर वन एट्मास्पियर या लगभग वन बार कर दे कर दें और कंसंट्रेशन वन मोल कर दें ठीक है तो इस समय जो वन मोल नहीं इसको तो कुछ भी कर सकते हैं इस समय जो आप जिस प्री इनर्जी निकाल दोगे मतलब यदि प्रेशर और टम्प्रेचर फिक्स कर दिया जाए Spec van French to Stock को कि अधा पांको पूरे प्रॉससे मेंट मेंटार कांट के अन्यूपृ कालविन है आीच-फंच के आवगधर कोषटं के यो साथे में वेलू सिप्स क्या है इस रूप ए92 कई टंप्रेचर सब्सक्राइब यह तहब देण आप उस- पॉन क़्या ओनते देलता गी इस टेंडर गोल डिल्ता जी स्टेंडर का मतलब है गिप प्री इनर्जी गिप प्री इनर्जी है दो आन शी एट मोग ट्मॉमट प्रेशर and 298 Kelvin temperature it's gonna be to give free energy fix ready job delta-ji standard with either to a visa visa standard with it or in TV condition same unit the ability standard with a visa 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 standard with the data data standard you have a problem up with half of the power of the hand of the hand that was a type of capital Titori in the book note I'll click on the note at equilibrium जब कहीं एक्लुग्रियम होती है तो डेल्टा जी को टूझी ओता है देल्टा जी स्टंडर इक्वल टूझी रोनहीं होता है जया लगेट के लिए पहुता है डेल्टा जीफी적 देल्टा इसकी मगर इसकी एक ही कंडिशन फॉल्ग ही होगा ठीक अब जब देखो बातों को और बढ़ाते हैं इस तंडर गिस्प्री इनर्जी कमत तब गिस्प्री इनर्जी चेंज एड वन एट्मास्प्री प्रेसर एंड 298 कल्विन टम्परेश अब इस चीज को थोड़ा सा और है है यह दिस्था एक्तान किक्णाय विर्प्री अर्जीन गें मता से तर्ट प्रीन अरण इनिवस्प्री आंगी या पसी है इस स्ररी इनर्ड हूकर आ हम और गितने शोच आइश्ट कर दो आब केए और खmaud इंशन प्रॉफ मतलब रियाक्ष सबस्क्राइब कर दो यह संग यह तो वी स्ट्रीन वी दिखने संतर्प की तो अंधर सबसे पहले इस बात को कुम जो हमारे इस सबस्क्षाम बात कुंद है इस बात को मुझें इस तर्ण है इस तेंडर GIF free energy change, GIF free energy change, मतलब delta G0 is, suppose to be 0, मतलब delta G0, पॉर, ठीक है, पॉर, नेचुरल इस्टेट, नेचुरल इस्टेट या फिर, स्टेट आफ, मालीवच अभली की, इस बात को बताता हो, नेचर में जो जित फॉर्म मैं पाया जाता है, उस फॉर्म की स्टेंडर, इस पर इनर्जी 0 सपोस्व ची गई है, इसका मतलब ही है, इसका मतलब क्या है, कि नेचर में, नेचर में जो जिस फॉर्म में जिस फॉर्म में पाया जाता है उस फॉर्म की उस फॉर्म की बेल्टा एच इस्टेंडर जीरो ठीक है जीरो सपोस की गई है सपोस की गई है तो यह बात जगा ध्यान लगा नेचर में जो जिस फॉर्म में पाया जाता है उस फॉर्म की इस्टेंडर गिस प्री इनर्जी को जीरो सपोस किया गया है मतलब मतलब मेरे दोस्त यह है कि यह भी कोई रियक्शन मेरे पास ऐसे लिखती है कि एक कुए टूब तो सबसे पहली बाद डेल्टा जी आप रियक्शन जो आएगा वो यह आएगा डेल्टा जी इस्टेंडर्ड आप प्रोड़ट्च्त माइनस डेल्टग इस्टेंडर्ड पनर और रियक्शन कि ऐसे हैं अब यह कोई रियक्शन देखो आपने ऐसे लिख के देदी हमें मेथेन गैस फ्लस्ट मेथेन गैस प्लस ऑक्सीजन गैस गिप कार्बन डाई ओक्साइड गैस प्लस अब इसमें क्या बनने वाला है वाटर लिक्विड अब इसको बैलेंस कर लो ऐसे हुआ और बैलेंस करिए रिको बैलेंस ऑफ टिगन कितने हो गई है और नोट डाल के लिकर रहा हूं इस बात को ध्यान नदक किएगा ती देल्टा जी स्टेंडर्ट चाहन चैनल कॉल्कुलेटेट इस विद्ध इन बैलनस आप इसको हमेशा बैलेंस रिक्ष्ण पर कल्कुलेट करिए गां है ठीक है ना जब रियक्षन बालन्स होग अब जड़ा देख़ों इतने काईसे करेंगे यदि युदि हम से पोई डेल्टा जी आप रियक्षन कूस्क है तो हम यह लिखेंगे देल्टा जी अंडर्डों प्रोडक्ट्ट recording देल्टा चेटंडर प्रोडॉक्ट वह माईने देल्ट्य इस्टेंडर आप रिख रिख तेंच अब देटा चेटी जिनृट्डरा प्रोडस प्रोडर्क्ट में यह है और यह है तो हमने इनकी वैलूरा has सुनकियों डिकल्टन पर लोको कि इसको यूनिट पर तर मोल दिया होगा यहां तो दो मोल बना है दो वैलू डालोगे ना इसी लिए तो कहा है कि रियक्षन बैलन्स होनी की इंटू तो डेल्टा जी स्टेंडर आप मेथेन प्लस तू इंटू डेल्टा जी स्टेंडर ओप ऑक्सीजन यह दिखें ऐसे लिखी जाएगी अब जब ऐसे लिखी जाएगी तो आप जरा ग मिलता है नहीं अंवाक इतना इतका जीरो नहीं पीजै सकती यह थो जयन कम मेथेन के फार में में किसके Прав ऑन एक्मोस्पियर में किस काम मिलता कि यहां पर कार्बन क्या कार्बन ड seconds के फाम मिलता है औकसीजन क्या क्या तरफर दियुक्त सबढ़ कर् itself United कि हाइड्रोजन में की फिर-डाव मिलता है कि बताओ रोवाटर के फार है नहीं आइट जन नेचर में हाइड्रोजन गैस के फर्मने में तो इसमें से किसकी जीरों होगी इसमें से सिर्फ एक की जीरों होगी और आप अपने आप डाल सकते हो उसकी वैलू कभी दी नहीं जाएगी वह वैलू आप अपने आप डालोंगे कोश्चिन जैसे यह देखो आप गौर से समझेगा तो चर्मने जो जिस फॉर्म पाया जाता है उस फॉर्म की डेल्टा एक इस चैन्डर्ड जीरों सकोसी की गई है कि लाक और ओप सीजन नेचर में ओर टूफाम में पाया जाता है व कॉर्तु गैस तो उसकी हम लोगों ने जीरों सक रुकित तो जब हम question करेंगे तो उसकी value को क्या डाल देंगे जीरो डाल देंगे ठीक है ना ये कहा जा रहा है अब जरा इस बात की example और देदेता हूं यह देखो यह है standard gift free energy ठीक अब जरा देखो किसकी किसकी जीरो ले रहे हो किसकी किसकी क्या ले रहे हो यह हमारे है माली कूल अबलिक एकम और यह है उनकी डेल्टा जी इस्टेंटर अब जब देखे गौर्ब समस्के जाएगा और सीजन गैस कितनी लोगे जीरो और सीजन लिक्विड इतनी लोगे देल नाट इक्वेट इसी बच्चे ने का वाई सरा पैसा क्यों कर रहे हूं सर आप यसा क्यों कर दूब हो तो गौव्ध सो मज़ тобой कि हम लोग एसा क्यों कर रहे हैं तो अलग क्यात्य क्यूंद ऑपी ए सपविश्जंटर में मिलता ए ऑक्सीजंगाइस्टर में जिस सब्सकर पर में किया ź läuft sprig करोगे ही कि कैसे जैसे ब्र टू लिख्विड क्या करोगे जीरो नहीं क्योंकि नेचर में पाइड जाता है नाइट्रोजन गैस कहीं आ जाए है तो आप जीरो डाल दोगे हिलियम गैस आ जाए तो जीरो डाल दोगे भी हई्डोजन ँगैस आ गई तो आप जीरो डाल दो है अब जरह देकिए तो डियम यह क्या एं टाल यह मैं शॉलीड होते हैं जीडत दाल दिया जैन कॉरिड में मिलता है इसाइं तो इन सब क्या करोगे जीरो ऐसाइन करोगे और एक्जाम्पल देता हूँ एक्जाम्पल जादा जरूरी है इसके हैं और एक्जाम्पल यहां पर मैंने फिर मालिक्यूल लिख दिये हैं मालिक्यूल और यहां पर हमने देल्टाजी इसके हैं अब जरह देखिए और मैकल बताता हूँ जैसे कार्बन का ध्यान लखिएगा ग्रेफाइट फार्म जो होता है कि उसको हम लोग जीरो सपोस्ट करते हैं कि मगर यदि कारबन डायमेंड की पूछता है तो हम लोग रखेंगे वो जीरो नहीं है कि जिनके एक से ज़्यादा एलोप्रोपित फार्म होते हैं जिनके एक से ज़्यादा एलोप्रोपित फार्म होते हैं तो उनमें से किसी एक फार्म के हम जीरो सपोस्ट करते हैं अब कारवन के ग्रेफाइट भी है डाइमन्ड भी है पोल भी है फुलोरेंस भी है तार कोल भी है तो किसको रखे तो सिर्फ ग्रेफाइट को जीरो सपोस्थ किया गया है इसी तरह से देखो वाइट फास्पोरास होता है उसको हम लोगों ने सपोस्ट किया है या फास्पोरास रेड है या ब्लैक है तो उसको नहीं अच्छत तोरी है मोई को सब्सक्राइब या ज़िए भाग Strava मगर Anwar should एक सब्सक्राइब 2 यह सब्सक्राइब कि सब्सक्राहर करत कि एख के सब्सक्राहर में आएर तो यह ध्यान लखेगा नैट्राल इस्टेट में वैलू दी नहीं होगी जैसे एच जी लिकूट की क्या रखोंगे जीरो रखोंगे जो यह लिकूड इस्टेट में ही तो मिलता है नहीं लिकूट को बास समझ भाई किस्पोर नोने चाहरे कि और किस तरह से सब्सक्राइब जो पाया जाता है उस पॉम की बिद्विजिकल स्टेट विद्विजिकलिस्टेट में मेरे दोस्के यह तो जब हम निमेरिकल वाले ऐसे कोश्चन करेंगे रियक्षन वाले तो उसमें ज्वरोष पढ़ेगी अभ्यान में अच्छन वाले कोश्चन करो तो रियक्षन बैलेंस होनी चाहिए चोग तो कि इसकी वैलू पर मोल दी होती है और रियक्षन में मोल चेंज प्रिए इनर्जी चैन्ज रियक्ते अभी हम लोग पोस्टन भी करेंगे पहले स्चूरी खतम कर ले तो इतनी बात समझ में आ गई कि डेल्टा जी कब जीरो असाइन करोगे कब नहीं करोगे अब जयादा पूरेटिकल पार्ट हमारा खत्म होगे अब हम लोग डेल्टा जी के कोश्टन पर आते हैं जैसे आपको यह पता चले कि अपलाई कैसे होता है कारा खेल अपलाई कहीं है और थर्मोडाइनमुक्स में आप देख रहे होगे मैं ज्यादा कोश्टन करा रहा हूं उसका रिजन है जब मैं कराऊंगा तो अपलाई करके दिखाऊंगा तब आप कर सब्सक्राइब करने में डर जाते हैं तो इसलिए ज्यादा प्रेक्टिस मैं खुद कर रहा हूं जैसे आप समझ जाओ कि हां यार सर कैसे अपलाई कर रहे हैं बार बार आप भी मेरे साथ अपलाई करो तो फिर आपका एक स्टेंडर बन जाएगा आप बहुत अच्छे सब् यह होगा हो जाएगा यह मेरी अभाव इस पुस्टेन पो देख रहा है अब हम स्कॉष्चिन पर आता है इन विच केस एस पॉन्टेनिया स्रियाक्शन इस पॉग्विल एक एनी टम्प्रेचर इस पुई रियेक्शन इस पॉन्टेनियस कभ वोगी अभी देख पढ़ाया ह मियं दिए क्या लिए कैल जब देटा जी निगेटिव हो घप जब क्या हो हो निगेटिव क्या होपाक में जो गेटिव आनिगेटिव रह और दिश् PERCY रख को यह भी नाव in में जब जीरो लिखोगे तब वो सेंट्रीगेट में माइनस दो तो तीयस्कर होगा तो माइनस दो तो तीयस्कर पर सब कुछ सॉलिड हो जाता है कि यह थर लाग थर्मो डालिंग से कि एड जीरो केल्विन और मालीक्यूल सब्सकांग और किस्टलाइब प्रजेंट इन इस इस्टलाइब इस टेट इस एक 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 तो यार डेल एक टी है वह पास्टू रहेगा वह कभी नेगेटिव होई नहीं सकता है जो तो क्योंकि डेल्टा टी की वैलू जब तुम जीरो डालते हो तब इतना धातक होता है कि वो माइनस दो सुटीयस्कर होता है तो सब लोगे अगल ने लगती है माइनस सो डिगरी पर क्या होगा माइनस दो सो की हैसकर डिगरी पर क्या होगा सब कुछ वालेड हो धाता है तो ध्यान लखना यह वैलू सो हमेशा ही पास्टू रहें एंग है तो यह कंडिशन है जिसमें आलवेज निगेटिवा देखो रिखा रख्ते हो वहीं उतने कोष्टे पूछ लिए पूछ गी है कि कलो अब वो है कि से एंग ऑप के कंडीशन ले यह पाजटिव हो और यह निगेटिव हो क्योंकि यह पाजटिव और यह निगेटिव होगा तो इसकी वैलु ऑल्वेजी ऐही आएगी और हमें पता है कि एक्टमर है टो एक ले क्रेटर ग्रेटर देन 00 ही लेनिंग क्टमible करना है ऐसा इसलिए करना है कि टंप्रेचर की वैलू जीरो से नीचे पॉस्विल नहीं है क्योंकि उस समय तो कोई रूली नहीं लगता था थर्लाग थर्मोडाइलिस के साथ सब किश्कल हो जाता है तो अब बताओ अब इस सिच्वेशन में क्या होगा करा आल מאוד फैल्स फैल्टत मिल दिकला अएगा निगेटिव हो तो ये कल्दिशं देख लो तो इसका मतलब इन थल्पी लेस्टान घ्रोनी य हूनी कि ए और सब्सक्राइब देखो आप इस बात को अच्छे समझें देल्टा एच की वेलू दिए एगग है वणारिस्टीपिफ्टी ची डिल्टा एकश्थी वैलू दिए है अन्डड़ेट इटिल्टा इसकि वैलू आटेपाटे रखोगे तो यूणिट गलत नहीं होगी तुम्हें पता चल जाएगा कि हमें खेलना क्या है अब आप समझ गया होगे कि मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि मुझे भी यूनिट यहां किलो जूल लानी है और जब कि इसकी यूनिट जूल दिये अना तो अब आप साल कर लोगे तो वन फिफ्टी किलो जूल अब तीन गीरो तो इसी से खट जाएंगे तो यह आजा है कि यह किलो जूल तो यह आगया प्लस का वन फ्वन फिफ्टी किलो जूल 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 एसा कोई आंसर हो का उसको तो टिक कर दो तो एक ना समझ गया यह कोश्टन तो नों गया करी रखते अब इस कोस्टें को जाना पूर एक्सट अग्स 25 डिग्री सेंटिकेश इंठल्पी चेंज एंड इंट्रोपी चेंज आरगे इंठल्पी चेंज इंठल्पी चेंज दिया है घ्रिया फिक है अब दर येक्शन इस पर रियक्शन स्पॉंटेनियस होगी कि नहीं यह पूछ रहा है कि पिछ वाला कॉस्टेंग फैस लाइंगवेज हो महीं गई। पिछ वाले में डेल्टा जी पूछ लेया था कि अब देल्टा जी पूछ लिया था तो भी सो पता सब्सक्राइब यह hijॡ्स नहीं होगा मगर इस बार कोश्चन को उसने लाइंगवेज चेंज कर दी है इसको हम डेल्टा जी निकाल देंगे और डेल्टा जी की वैलू से चिक्टर लेंगे कि कैसा आ रहा है कैसे निकाल होगे डेल्टा जी वैलू क्या है इन थल्पी चेंज कितनी दी है माइनस 11.7 इंटो 10 की पावर 3 Joule मोल इनवर्स ठीक है Joule मोल इनवर्स अब टी की वैलू कितनी दी है 298 Kelvin और डेल्टा एस वैलू कितनी दी है माइनस 105 Joule मोल इनवर्स Kelvin इनवर्स अब इनको सॉल परो कि यह आगया माइनस कि इतना कि इतना जूल अब यह कितना आया माइनस माइनस प्लस 105 इंटू 298 Joule अब आप यह चेक करो कि इसका रिजर्ड कैसा आएगा हमें वैलू से मतलब नहीं बस साइन के मतलब कि साइन कैसा हो तो यह दिमाइश को 300 माल लू इसको 100 माल लू तो यह 3000 हो जाएगा है कि नहीं तो करोगे लाव हतियार से करके देखता हूं कि देखे बच्चों आप लोग ध्यान लखिए यह हतियार आपके लिए नहीं बना है ठीक है आपको इससे नुक्सान हो सकता है तो हमेशा दूरी बना के रखें यह हतियार सिर्फ मेरे लिए बना है क्यों क्योंकि हम लोग के पास टाइम कम है और आपके लिए पढ़ाना ज्यादा है तो हम लोग इस हतियार का यूज़ करते हैं यह है ऐसे और बैटा इसकी वैलू जो है एकक्तिस दो नौ जीरो आ रही है अब बड़ा कौन है देखते बताना आई तिंग इसकी वैलू पाजिटिव आएगी क्योंकि बड़ा मुझे लग रहा है यह है जीरो से जीरो मैच कर गया अना इन है यह थे टर्फिवन आपकर ऐसा होगा नोगो अब देखते हैं हम लोग नेट नंबर और आप लेक्ष नम्मर प्रोश्चिन मी क्या करना है जहां देहां देदो हमें किस चीज को निकालना है यूजिंग डेलटा ठीक है डेल्टा जी दिया है है ही का calculate the standard free energy change for the following reaction इस reaction की standard free energy change निकाननी है अपने को तो कैसे निकालोगे किसी reaction की standard free energy change क्या पढ़ाई है आपको पढ़ाया है product minus reactant तो यार मेरे प्यारे बच्चों वही लगा दो product minus reactant अब जरा इसको check कर लो कैसे करना है ठीक है इस बात को थोड़ा सा check करो value डालो अब product कौन है हाई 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 के कितने मोल है दो तो टू मोल आफ डेल्टा जी हाई ठीक है minus reactant कौन है hydrogen hydrogen वन मोल आफ हाईड्रोजन माइनस वन इंटू डेल्टा जी वन मोल आफ आयोडिन नॉट क्योंकि स्टेंडर्ड की बात की जा रही है यह निकल क्या आया है पीछे अभी लिखना सिखाया है कि कैसे लिखा जाता है किसी reaction का डेल्टा जी ठीक है कि नहीं यहां दो मोल दो का मल्टिप्ला यहां वन वन मोल है वन वन का मल्टिप्ला अब यार वैलू डालो मेरे प्यारे बच्चों तो डेल्टा जी हाईट्रोजन का डेल्टा जी तो जरा देखो हाईड्रोजन अपने क्या है इस टेंडर स्टेट में नेचर में जिस फॉर्म में पाया जाता है उस फॉर्म में यादि कोई नेचर में जिस फॉर्म में पाया जाता है उस फॉर्म में है तो उसकी इस टेंडर्ड गिस्प्री और इनरजी कितनी हls लोखो लेनी है जीरो तो यह भी नेचर में चीini me पाया जाता है उस पॉर में है और यह भी नेचर में जिस फारम काया जाता है उसी फारम में आयोडनिस आट्सॉलीड इसकी 안녕 हो आगई अब आप सॉल्ट करोगे तो यह आ जाएगा 2.6 यूनिट क्या जाएगी प्यारे बच्चों किलो जूल अब ऐसा जो आंसर हो उसको टिक कर दो आंसर का है यह देखो है तो यह हमारा आंसर आगया इस तरह से हमको इनके कोशनों को करना है ठीक है ध्यान नख्येगा खुब अच्चे से अब हम लोग अगले टॉपिक पर आते हैं देखो डिस्प्री इनर्जी के बाद अब हम लोग बात करते हैं इन्थल्पी आप रियक्शन तो चलो अब हम लोग हेडिंग डालते हैं ही टॉप रियक्शन या प्यारे बच्चों इन्थल्पी आप रियक्शन ही टॉप रियक्शन ही टॉप रियक्शन या इन्थल्पी आप रियक्शन ही टॉप रियक्शन या इन्थल्पी आप रियक्शन ही टॉप रियक्शन या इन्थल्पी आप रिय कैसे डील करोगे इस बात को डिसकस करते हूं को देखो भयाद बच्चो कैसे करोगे यह हमारी एक रियक्षन है एन वन ए गिप्स एन टू बिल अब यह लाइब में हो रही है यदि कोई रियक्षन लाइब में हो रही होगी तो आप देखतें चाहे कोई भी हो या कोई Vometer हो वो open होता है और open हुआ तो इसका मतब pressure constant है अब ये प्रेशर कौस्टेंट है तो जो भी रिलीज होगी वो constant pressure क्या कहते हैं डेल्टा एच इन्थल्पी चेंज इसी लिए heat up reaction को enthalpy up reaction कहा जाता है ठीक है तो पहला point हुआ जैसे यह chemical reaction है अब यह chemical reaction यदि कहीं पर हो रही है कहां पर हो रही है लाइब में हो रही है तो लाइब में जब होती है तो हमारे जितने भी वैसल होते हैं या वीकर होते हैं ठीक है वो सब के सब कैसे होते हैं वो सब के सब open होता है open होने की वज़य से क्या होता है pressure क्या होता है मेरे दोस्त constant और constant pressure की heat को ही enthalpy कहते है heat at constant pressure is known as enthalpy change is known as enthalpy change और heat at constant volume heat at constant volume is known as entropy change a internal energy change तो पहली बात तो यह आ गई कि heat up reaction को आप enthalpy up reaction कह सकते हो क्यों कह सकते हो कि वो जो reaction की heat होती ही वो constant pressure की heat होती है हीट of reaction को हम लोग क्या लिख देते हैं enthalpy change up reaction आप डेलٹा एच लिख देते हो और जबकि heat और डेलटा है enthalpy तो अलग लगबात है मगर जितनी भी lab में reaction होती हैं वो सब किसा अप constant pressure पर होती है इसी लिए उनको heat ale reaction कहो या enthalpy of reaction को दोनों बाते सेम आती हैं क्यों heat at constant pressure is known as enthalpy change ठीक है इतनी बात पहले समझ में आई कि heat of reaction को ही enthalpy of reaction कैसे कह रहे हैं तुम लोग कह रहे हैं सर क्यों नहीं समझ में आएगा अब आंगे बढ़ोगा तो चलो आँगे बढ़ते हैं अब जिरह देखो यह reaction अब reaction को थोड़ा बाई बच्चों enthalpy of reaction को कैसे लिखा जाता है उसको हमेशा लिखा जाता है enthalpy of product enthalpy of product minus enthalpy of reactant enthalpy of product minus enthalpy of reactant यह देखो ऐसे लिखा जाता है यहां पर दो बाते गौर से याद रखिएगा जब भी यह फार्मूला लगाएं उससे पहले पहला point जो chemical reaction है वो मेरे प्यारी बच्चों balance होनी चाहिए chemical reaction कैसी होनी चाहिए balance होनी चाहिए जो भी chemical reaction हो वो balance होनी चाहिए क्योंकि enthalpy जो होता है एक extensive property होती है तो हमेंसा ध्यान नक्खो reaction balance होनी चाहिए और balance reaction पर यह formula apply करोगे किस पर apply करोगे दोस्तों balance reaction पर हम यह formula apply करेंगे ऐसा नहों कि reaction balance नहों ठीक है तो ध्यान लखिए balance reaction पर यह formula लगाओगे क्या enthalpy of reaction equal to product minus reactant किस पर लगाओगे balance reaction पर apply करोगे अब जड़ा इस बात को थोड़ा और आंगे बढ़ा देते हैं जड़ा समझें यदि कहीं पे हमें enthalpy of reaction दी है तो जड़ा देखो enthalpy of reaction इकक्वल टू गौर्स देखिए इंटर्नल इनर्जी आप रियक्षन इकक्वल टू डेल्टा एच इकक्वल टू क्या होता डी यू प्लस पीडीवी और पीडीवी यह आग्या अब यदि मैं इसको ऐसे लिख दूँ तो गौर समझे इन्थल्पी आप रियक्षन एकक्वल जब प्यारे बच्चों हम रियक्षन की बात कर रहे हूंगे तो मैंने ये बात पढ़ाई भी है पिछले वाले वन सौर्ट में पढ़ाई थी धर्मो कमिश्टी के वन सौर्ट में कि जब रियक्षन की बात चलती है तो हम इसको क्या लिख लेते हैं डेल्टा एंगी आर्ट है तो हमारे पास ये भी एक एक्क्वेशन आ गई ये भी हमसे खुब पूछा जाता है तो ये दिखिए डेल्टा एंगी आर्टी तो ये भी एक फार्मूला है जिसकी हमें जबूरत पढ़ेगी कोश्णों में ये तो हम इसका यूज यहां पर खुब करेंगे क्यों क्योंक ये क्या है आपको पता है तो इसकी भी हमें जबूरत पढ़ती है तो ही टाप रियक्शन के बेसेस पर कैसे कैसे कोश्ण आते हैं उनको हम लोग एक बार कर लेते हैं जर दिखिए इस कोश्ण को मेरे प्यारे बच्चों करो और समझो बताओ क्या अंसर आना चाहिए और क्य क्या कोश्ण है पूछा क्या जा रहा है जरा अच्छे से कोश्ण पर नजर डालो और बताइए दा डिफरेंस बिट बीन दा हीट आप रियक्शन अट कॉस्टेंट प्रेसर एंड कॉस्टेंट वैलूम आप दा फालोइंग रियक्शन वुड़ भी किसका क्या पूछ रहा ह डिफरेंस बिट बीन दा हीट आप रियक्शन अट कॉस्टेंट प्रेसर की हीट को क्या कहते हैं डेल्ट एच कॉस्टेंट वैलूम की हीट को क्या कहते हैं डेल्ट आइउ तो यह इनका डिफरेंस पूछ रहा है दा डिफरेंस बिट बीन दा हीट आप रियक्शन अट कॉस आर्टी तो ये वैलू निकालनी है और ये वैलू मेरे दोस्त किसके बराबर होती है ये वैलू हमारे दोस्त बराबर होती है डेल्टा एंजी आर्टी अब डेल्टा एंजी आर्टी की वैलू डाल दो डेल्टा एंड कितना है देखो ये गैस है बारा सबसे पहले रियक्शन होनी चीए चेक करो बैलंस है कार्बन 1212 हाइड्रोजन कितने हो गए 12-12 ऑपक्सीजन कितने 30 24 और 36 अब रियक्सन बैलनस एड़ेल टैनजी निकालो डेल टैनजी बच्चों कितना आया 12 यहाँ पे 12 है और यह liquid है liquid का लेते नहीं है यहाँ पे यह liquid है इसका भी नहीं लोगे यह gas है 12 minus 15 R की value डाल दो ठीक है R क्या होगा 8.314 Joule और T की value डाल दो 298 Kelvin अब यह आ गया तो पहली बाद तो यह आई कि value किस में आ रही है minus आ रही है कि plus आ रही है तो माइनस आ रही है यदि value minus आ रही है तो यह answer तो गलती हो गए ना यार क्यों कि पूरी value minus आ नहीं है अब या तो यह answer है यह answer है ठीक है अब इसको solve कर लोगे answer मिल जाएगा solve कैसे करते हैं चलो इस बार इसी से solve कर लेते हैं mobile नहीं उठाते हैं क्योंकि याद आ गया है तो इतनी साल कर ले अब जड़े देखो यार तो कैसे करोगे ठीक है अब यह हमारा अंसर किसमें आ रहा है जूल में अब वह आंसर किसमें चाहते हैं यूनिट लिखी उन्होंने यार दोस्त वह अच्छा यूनिट लिखिए किलोजूल में चाहते है तो इसको किलो जूल बनाने के लिए थाउसेंट का डिवाइड करने हैं तो जैसे ही आप अनसर क्या आजएगा कििलोजूल में आजएगा आगे हैक्ज नहीं यह वाला अंसर होगे ठीक है ना तो इस तरह से रियक्शन करने है तो कभी ऐसा कोश्यन आएगा तो अब अगला कोश्यन देखो जड़ा बच्चो नेक्स्ट नंबर का कोश्यन क्या है जड़ा देखिए कोश्यन में क्या पूछा जा रहा है हम लोग से दा ही चेंग टेकिंग से वाटर किसमें कनवर्ट हो रहा है गैस में कनवर्ट हो रहा है अब इस रियक्शन का इंथल्पी चेंज पूछ रहा है रियक्शन का इंथल्पी चेंज कितना होगा यह देखो डियूरिंग दा प्रोसेस कितना रियक्शन में इंथल्पी चेंज हो रहा है तो यह देखो अब वैलू डाओ दो डेल्टा एच आप प्रोडक्त का मतलब वाटर की इंथल्पी फॉर्मेशन गिवन क्या है डेल्टा एच फॉर्मेशन आप वाटर वाटर गैस और वाटर लिक्विड तो वाटर गैस की कितनी है माइनस 57 पर मोल यहां पर एक मोल बनाए उसकी कितनी है माइनस 68.3 ठीक है यह देखो दोनों की यूनिट का ध्यान लखेगा यूनिट सेम है अब सॉल कर लो तो 68.3 माइनस 57.0 तो यह 0.3 आ गया 8 से 7 से 1 आ गया और यह 1 आ गया किसका आया प्लस का आंसर क्या है कि लो कैलोरी ऐसा देख लो पहली बात आंसर प्लस है तो यह दो कड़ गये प्लस में कितना आ रहा है 11.3 तो 11.3 वाला आंसर हो गया 11.3 वाला आंसर हो गया इस तरह से हम कोशनों को अंजाम देंगे अब अगला देखलो यार इसको भी जल्दी से कर लेते हैं ठीक है फॉर गैसिस रियक्षन ए गयास 3 बी गैस 3C गैस 3D गैस डेल्टा इस 717 किलो कैलोरी डेल्टा इक मतलब जानते हो ना डेल्टा यू बोला जाता है मतलब इंटर्नल इनर्जी चेंज एक 25 टिक्री जेंगे डा डेल्टा एच आप दा एब अब रियक्षन तो यार जाना देखो डेल्टा एच पूछा जा रहा है तो डेल्टा एच इप्कॉल टू होता है डेल्टा यू प्लस एन जी आर्टी इग डेल्टा यू की वैलू कितनी है 17 किलो कैलोरी अब डेल्टा एन डेल्टा एन की वैलू कितनी होगी प्रोडक्त माइनस रियक्टेंड तीन तीन छे और माइनस में कितने है चार छे माइनस चार आर की वैलू कितनी है एट कॉइंट अब देखो यहां पर जारा ध्यान दीजिएगा सॉरी अब गौर से समझो यह किलो कैलोरी में इसी वज़े से मैंने यूनिट भी लिखी है और यह भी कैलोरी में पड़ेगा तो जब कैलोरी में पड़ेगा तो दो आया कभी भी किलो कैलोरी नहीं बनाया अब यह देखो किलो कैलोरी बन गया ठीक है आर की वैलू किलो कैलोरी में डाल लिए है ठीक है तो टू इंटू टेन की पावर माइनस फूर एंड टीक वैलू गटा 25 ट्वंटी सेवन डिग्री सेंटिरेट 27 कमतलब कैलविन में कितना हो गया 300 अब सॉल कर लो सेवन्टीन किलो कैलोरी प्लस फूर इंटू 300 इंटू 10 की पावर माइनस अब यह बात तो पक्का है ना कि सेवन्टीन से उपर आंसर आएगा तो यदि मेरे दोस्स सेवन्टीन से उपर आंसर आएगा तो यह कैंसिल हो गया यह कैंसिल हो गया अब इन दोनों को चेक करना है त 17 प्लस 12 हो गया अब 12 में जब आप तीन जीरो मारोगे तो यह आ जाएगा तो यह आ गया 18.2 किलो कैलोरी आ गया अब देखो 18.2 किलो कैलोरी कोई आंसर है है बस उसको टिक कर दिया ठीक है ना बस उसको टिक कर दिया अब आंगे बढ़ते हैं अब जब दिखो आंगे क्या करना है अब रियक्शन के नेचर के बेसेश पे यीट आप रेक्शन इन थलपी रूँआ प्रेक्शन को हम फर्धर क्लासिफाई कर देते हैं तो जड़ा दिखेंगे in बेसे जा nature of reaction, nature of reaction, enthalpy of reaction, enthalpy of reaction further classified as follows. हम reaction के nature के basis पे अब इनको classify कर देते हैं कैसे enthalpy of formation, enthalpy of neutralization, enthalpy of combustion कहीं कोई molecule form हो रहा है तो उसका नाम रख दिया enthalpy of formation कहीं कोई molecule बर्न किया जा रहा है तो enthalpy of combustion कहीं acid-based neutralization चल ला है तो enthalpy of neutralization कहीं bond break हो रहा है तो enthalpy of bond enthalpy bond dissociation enthalpy तो अब reaction के nature के basis पे हम इसको क्या कर देते हैं classification कर देते हैं कुछ इस तरह से देखो कुछ इस तरह से इस तरह से हम इसका classification कर देते हैं कैसे कर देते हैं जरा देखो हमारे पास था enthalpy of reaction अब हमने इसका classification कर दिया classification कैसे कर दिया nature के basis पे हम लोग इसको classify कर ले गए ठीक है कैसे कैसे classify कर ले गए वो देख लो दो तीन बता देता हूं यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए ठीक है कैसे नेचर के basis पे classify कर ले गए जरा गवर से देखो यह दि कहीं मालीक्यूल form हो रहा है कि फार्मेशन हो रहा है मालीक्यूल का तो फार्मेशन के basis पे इसका नाम रख दिया गया enthalpy of formation इंथल्पी ओफ फार्मेशन इसका enthalpy इंथल्पी आप reaction को enthalpy ओफ फार्मेशन बोलने लगे यदि कहीं पर combustion हो रहा है कोई चीज़ जल लई है तो हम लोगों ने उसका नाम रख दिया enthalpy of combustion ऐसे और यदि कहीं पर न्यूट्लाइजेशन हो रहा है acid-base reaction हो रही है तो हम लोगों ने न्यूट्लाइजेशन तो हम लोगों ने उसको बोल दिया enthalpy of neutralization enthalpy of neutralization या इसी को कहते है heat of neutralization यह देखो ऐसे तो अब हम लोगों ने classification कर दिया etc so on तो अब हम classification पढ़ेंगे कि enthalpy of reaction को जो classify किया गया है वो किस तरह से किया गया है एक एक करके अब हम लोगों को पर ला है ठीक है तो प्यारे दोस्तों तो चलो अब आंगे बढ़ते तो सबसे पहली heading जो हम लोग करेंगे वो करेंगे enthalpy of formation enthalpy of formation enthalpy of formation heading अब हम लोग करेंगे ठीक है तो enthalpy of formation heading क्या होती है कैसे होती है हमको बस यह देखना है तो enthalpy of formation को हम लोग इस तरह से रिप्रजेंड करेंगे अब जड़ा देखो आपको पूरी थर्मो कमिश्टी की definition एक बार में बता देते हैं चाहे जो हीट हो सब की सब हीट एक मोल के लिए define है प्यारे बच्चों इस बात को याद रखना यदि कहीं कर दो सब रहा है तो एक मोल के लिए condition हो रहा है तो एक मोल कंपाउंट का Bemर्शन होगा सब्कव रहा है तो एक इन का नुइक डिशन होगा हमेशा ध्यान लखना सब कुछ इक मोल के लिए तो क्या करना है एक मोल का करना है tom a journalist total amount of heat exchange exchange इसलिए release भी हो सकती है गेन भी हो सकती है total amount of heat exchange due to sorry total amount of heat exchange in formation of formation of one mole of substance by their their standard state of by their standard state of constituent element constituent element या फिर molecule अब इस बात को थोड़ा समझाता हूं ध्यान नकिएगा फर्मो कमेश्टी में एक ही बात important है वो क्या है जितनी जादा आपको definition अच्छे से आती होगी उतना ही अच्छे से आप question कर पाओगे थर्मो कमेश्टी का की पॉइंट बता देता हूं थर्मो कमेश्टी का की पॉइंट उसकी डिफनीशन है जितना अच्छा डिफनीशन का नौलेज होगा उतनी ही अच्छे से question कर पाओगे नहीं तो हर question में करना एक ही बात होती है ठीक है बड़ अच्छे से आना हो तो जरह देखो होता क्या है मैं समझाता हूं जैसे हम लोग ने वाटर का formation किया वाटर का formation कैसे यह अब वाटर का formation हम कई तरह से कर सकते हैं मगर करना कौन से है total amount of heat exchange in formation of one more of substance by their standard state of a standard state of constituents element standard state का मतलब क्या है standard state state का मतलब है natural form उनके natural form से करना है मतलब nature में वो जिस form में present रहते हैं nature में जिस form में present होते हैं उसके form से इसमें कौन कौन से item है hydrogen और oxygen hydrogen नेचर में किस form में होता है hydrogen gas के form में oxygen nature में किस form में मिलता है oxygen gas के form में तो हमें ऐसे करना है है यह heat of formation of water की reaction है एक मोल का formation हुआ है hydrogen किस form में लोगे hydrogen gas के form में लोगे oxygen किस form में लोगे oxygen gas के form में लोगे यह reaction लिखना बहुत जरूरी है reaction लिखना आना बहुत जरूरी है यदि reaction लिखना नहीं आयेगा ना तो कोश्चन नहीं कर पाऊगे आंगे जाके फैसोगे तो ध्यान लखिए reaction कैसे लिखी जाती है natural form से hydrogen किस form में exist करता है यह यह इस form में यदि किसी ने water की formation reaction कहीं से यह लिख दी तो यह गलत हो गया इसमें भी तो water form हो रहा है यह देखो मगर यह reaction enthalpy of formation of water नहीं है क्यों कि water form हो रहा है मगर hydrogen क्या अपने natural state में है क्या hydrogen HN के form में nature में पाय जाता है नहीं क्या oxygen OHN के form में nature में पाय जाता है नहीं इसलिए यह नहीं है यह वाली है कि कि इसी तरह से example यदि carbon dioxide की heat of formation लिखनी तो बताओ कैसे लिखो गे abortion dioxide की heat of formation लिखनी तो कैसे लिखो बताओ carbon nature में पाय जाता है solid with oxygen nature है कि इस स्वर्म में पाय जाता है । यह देखो heat of formation of carbon dioxide आई तो heat of formation reaction लिखना आना बहुत जरूरी है यदि आपको heat of formation reaction लिखना नहीं आता है तो बहुत tension की बात है question नहीं होगे देखो मैं फिर और example देता हूँ जैसे heat of formation of H2SO4 लिखनी है बताओ कैसे लिखोगे heat of formation of H2SO4 जरू बताओ hydrogen nature में किस form में मिलता है गैस के form में ऐसे लिखोगे sulfur nature के किस form में मिलता है solid के form oxygen nature में किस form में मिलता है गैस के form में इस तरह से लिखी जाएगा और हमेशा एक मोल का formation किया जाएगा अच्छा glucose की heat of formation लिखके दिखाओ यह देखो glucose की heat of formation लिखनी है तो कैसे लिखोगे बताओ कारबन नेचर में किस form में मिलता है solid form में balance भी होनी चाहिए hydrogen nature में किस form में मिलता है gas form में oxygen nature में किस form में मिलता है gas form में यह heat of formation of glucose हुई यह heat of formation of glucose हुई इत्ती बात समझ गए अब enthalpy of reaction in term of enthalpy of reaction in term of enthalpy of formation enthalpy of formation enthalpy of formation के टर्म में enthalpy of reaction कैसे लिखी जाएगी तो हमेशा ऐसे लिखी जाएगी enthalpy of reaction equal to enthalpy of formation of product total minus enthalpy of formation of reactant ऐसे लिखी जाएगी ठीक है product minus reactant product minus reactant enthalpy of formation of product जितने भी product है minus enthalpy of formation of reactant जितने भी reactant है क्या आजाएगी enthalpy of reaction आजाएगी इंथल्पी of reaction आजाएगी ठीक है बात समझ रहे हैं कैसे लिखनी है enthalpy of reaction चाहो तो ऐसे लिखो ठीक है अब इसी के आंगे एक और बात यह तो मैंने बताई अब इसी जिखे पर एक और definition बताते हैं स्वरी कोश्चन अभी नहीं पहले तो डिफनीशन एक और वाफ हो जाए यदि इस्टेंडर इंथल्पी ओफ फॉर्मेशन कहें तो क्या करोबें कि इस्टेंडर इन्थल्पी ओफ फॉर्मेशन इन्थल्पी ओफ फॉर्मेशन तो जब भी कहीं पे इस्टेंडर टर्म लग जाएगा तो आप सब को पता है कि वहाँ पर नौट लग जाता है यह देखो ऐसे इस्टेंडर इंथल्पी ओफ फॉर्मेशन तो इस्टेंडर इंथल्पी ओफ फॉर्मेशन का मतलब हुआ जिट्टो सेम डिफनीशन है बस उसके आंगे टम्प्रेचर और प्रेशर फिक्स कर दिया जाता है अग कोस्टेंड तंप्रेचर और प्रेशर वो कोस्टेंड तंप्रेचर ओफ प्रेशर कितना होता है तंप्रेचर 25 डिग्री सेंटीगेट मतलब 298 कल्विन अप्रेशर वन एक्मास्पिर ऐसे तो इस तंडर इंथल्पी आफ फार्मेशन की डिफिनीशन डिट्टो है तोटल अमांट आफ टोटल अमांट आफ हीट एक्शेंज इन फार्मेशन आफ वन मोल अफ कंपाउंड बाई देयर ठीक है इस तंडर इस टेट आफ कांस्टिटुएंट अलिमेंट डिट्टो अइ ट्वंटीफाइब डिगरी सेंटिगेट टंप्रेचर एंड वन अटमास्परिक प्रेशर इस नोन आइस इस टंडर इंथल्पी आफ फॉर्मेशन तो इस टंडर में कुछ नहीं होता है टंप्रेचर और प्रेशर कॉस्टेंड कर दिये जाते हैं ठीक है टंप्रेचर और प in talp y of formation of a standard state a standard state of constituent element is suppose तूबी जीरो नैचुरल फॉर्म की स्टेंडर इन्थल्पी और फॉर्मेशन को हम लोगों ने जीरो सपोस किया है ध्यान नखिएगा नैचुरल फॉर्म की स्टेंडर इन्थल्पी और फॉर्मेशन को हम लोगों ने क्या सपोस किया है जीरो नैचुरल फॉर्म की आपको नि साटाल जारा रहा है औनकी वैलू आप अपने जीरो सपोस कर सकते हो यह रूल है उन्होंने बना रखता है जैसे हमें रीप लेक्त की डालनी combine तो क्या डालोगे, hydrogen gas की डालनी है, तो क्या डालोगे, bromine liquid की डालनी है, तो क्या डालोगे, bromine gas की डालनी है, तो क्या डालोगे, iodine solid की डालनी है, तो क्या डालोगे, iodine gas की डालनी है, तो क्या डालोगे, देखो, क्या nature में hydrogen liquid के फार में मिलता है, नहीं, तो इसकी enthalpy of formation को आप 0 2 0 नहीं डाल सकते हैं लो hati Could क्या गैस के गैस में मिलता है सब को पता है वोलिक्रिग ऑन नगों है अधीर का फार्म का घू नहीं तुब लूब है वह दो फ Rub करता है तो 0 क्या वह पार्म में एक्जिस्ट करता है नहीं तो गैस फॉर्म की जीरो नहीं डालोगे उसी फॉर्म की जीरो डालोगे नेचर में वह जिस फॉर्म में एकजिस्ट करता हो जैसे इसके सॉलिड फॉर्म की क्या डालोगे जीरो डालोगे मगर इसके गैस फॉर्म की वैलू आप जीरो नहीं डालोगे ठीक है आ एसे अब क्या है बहुत सारे नोट नमबर नेक्स बहुत सारे मली क्यूल ऐसे हैं तो बहुत Alroid आपा के वह only बाप यह जैसे सलफर होता है सलफर भी number of form में एक जिस्ट करता है मोनो क्लीनिक, tri clinic उसमें से किस form को हम zero ले ले और किस form को zero न ले तो ध्यान लखिएगा किसी एक form को zero माना जाता है तो कारबन के graphite form को zero माना गया है डाइमेंड फार्म की यदि वहीं कहीं पूछी जाए तो निकाननी पड़ेगी जीरो नहीं होती है इसी तरह से सलफर के रॉंबिक फार्म को जीरो माना गया है मोनो क्लिनिक या ट्राइ क्लिनिक की पूछी जाएगी तो हमें रखनी पड़ेगी मेरे दोस्त वैलू जीरो नही इसको जीरो माना जाता है रेडिया ब्लैक को नहीं यह स्टेंडर स्टेट कोई कोई एक स्टेंडर स्टेट हम लोग क्या करते हैं जीरो सपोस करते हैं सारे नहीं और वह कौन से हैं वह मैंने लिख दिये हैं यह दिमाग में यह बात बैठाल के रखना कि स्टेंडर स्टेट की enthalpy of formation को zero लेना है यदि वो अपने natural farm में है तो यदि वो अपने natural farm में है तो आप क्या लोगे जी रो लोगे फिक पहले रूल पढ़ा देता हूं सारे अब आप लोग ने एक बहुत बड़ा रूल पढ़ा होगा जिसको हैसेसला कहते है रियल्टी में एक कोई रूल नहीं है यह सिर्फ साइन्टिस्ट को रिगार्ड करने के लिए दिया गया है नहीं तो यह कुछ होता ही नहीं है यह तुम पहले सही जानते हो ना मानों तो आप गौर समझीए आप ध्यान नखिए enthalpy एक state function है इंथल्पी एक state function है यह बात हम लोग पीछे वाले लेक्चर में पढ़ा चुके हैं जो वन इस्टेट ए वन सॉट थर्मोडानिमस की गया था इस्टेट फंसन अब जरह मेरी बात को समझें यदि कोई state function है तो अब क्या क्या कर सकते हो उसके साथ मैं बता रहा हूं यदि को कोई state function है तो उसको mathematically solve कर सकते हो जैसे math को इत्कवेशन की साल नशियो हूं कर सकते हो। यदि कोई state function है तो concept ध्या नखना क्या है Could concept क्या है यि यदि कोई state function है तो उसको math की equation की तरह solve कर सकते हो। ठीक है math की एक्क्वेशन की तरह है कर कर सकते हो ध्यान नगना यदि कोई state function है तो जैसे math की equation solve कर सकते हो वैसे solve कर सकते हो मतलब कुछ भी multiply कर सकते हो, कुछ भी divide कर सकते हो, उनको जोड़ कर plus minus कर सकते हो जैसे math में करते हो, ditto वैसे कर सकते हो, कोई नहीं रोकने वाला और यही बात हैसेजला कह रहा है और यही बात हैसेजला कहता है तो यार कुल मिलाके वो दोनों एक ही बात है यादि कोई state function है तो उसके साथ ऐसा कर सकते हो उनका कहना क्या है उनका जो कहना है वही हमारा कहना है देखो जरा इस बात को गौर समझेगा जैसे यह मैंने reaction दी carbon plus oxygen carbon monoxide इसकी enthalpy of formation दी है माइनेस x किलो जूल कि कार्बन मोनो ऑक्साइड प्लस हाप ऑक्सीजन अब यार जड़ा बात को समझो अब मेरे से पूछा जा रहा है कि इस reaction की the top reaction बताओ इस reaction अब बताओ इस reaction को कैसे करीं है तो मैं यह कह रहा हूँ कि इसको तुम मैद की तरह solve करदो तुम्हे क्या करना है तुम्हे करना क्या है कि इस reaction की value निकाल ली है उपर दू reaction दिये तो इनको इस तरह से sorry इनको मैस में इस तरह से सॉल्व करो कि बस यह फाइनल रियक्शन आ जाए जैसे मैस सॉल्व करते हो तो मैस कैसे सॉल्व करते हैं हमें क्या चाहिए कार्बन तो कार्बन को बचा के रखना है हमें क्या चाहिए ऑक्सीजन ऑक्सीजन को बचा के रखना है हमें क्या चाहिए कार 1 plush 2 add करने से यह कड़कएं है कार्बन आ गया आफवाप मिलके 1 हो गया और और सीओ अटू आ गया हूं करोगे वही काम हीट में करोगे टो हीट की वैदू क्या गई माइनus Xplay किलो यह रागं और दो यहीं स्वॉय किलो तो भी multiply करोगे सब और यदि reaction को पलटना पड़े तो reaction पलट देना जब reaction पलट होगे तो heat का sign भी change हो जाएगा ठीक है कुछ भी करो तुम जो मान है वो करो बस final reaction यही आनी चाहिए जो करना मैट के हिसाब से करना मतलब जिसका ही multiply किया पूरे में किया जिसको भी divide किया पूरे में किया यदि reaction पलटी तो reaction में energy के sign change हो जाएंगे और reaction opposite लिग दोगे ठीक है और यही बात हैसेज ने बताई थी उन्होंने इस तरह से बताई थी कि कार्बन solid से carbon dioxide gas बनाने के दो रास्ते हैं इसको direct oxygen दे दो तो इसमें डेल्टा h3 energy लगी या फिर पहले carbon monoxide बनाओ है एच वन इनर्जी लगी और फिर carbon dioxide और final common है तो चाहे एक step में काम करो यह दसजार step में काम करो state function की value सेम रहती है तो यह तो इस्टेट फंसन ही बताता है कि डेल्टा h3 equal to delta h1 plus s2 लिख सकते हो इसमें हैसेज भाई साब ने क्या बताई है तो state function की definition लिखिए तो ध्यान लखिए state हैसेजला कुछ नहीं है कि इसमें परेशान हो कि यार यह आना चाहिए जो तुम जानते हो गई हैसेजला इस्टेट फंसन ही है और यदि कोई state function है तो उसको mathematically तुम ऐसे भी solve कर सकते हो तो यह सारी बापे एक ही है मगर अलग अलग तरह से लिख देने से बच्चों को लगता है यह अलग लग बाते हैं और वह विचारे और confused हो जाते हैं तो तुम भाद ध्यान लखना जो state function है उसको तुम मैस की तरह से solve कर सकते हो जो भी state function है उस सब को तुम मैस की तरह से solve कर सकते हो कभी तुमने वर्क को ऐसे solve किया नहीं solve किया क्यों कि वह पात फंसन था मगर तुम डेल्टा जी को solve कर सकते हो डेल्टा एच को solve कर सकते हो डेल्टा यू को solve कर सकते हो क्योंकि वह सब state function है ठीक है तो जितने भी state function है उन्में पूरी मैस लगा कर सकते हैं कोई टेंशन की बात नहीं है हैसे भाई साब ने भी यही बात कहीं चलो कोश्चनों पर आ जाते हैं अब जरह कोश्चनों को देखो यार बैटरी की वह चली गई थी वाई इस वजह से यहां तक पहुंच गया था तो यह कोश्चन हम लोग फिर से फाज रहते हैं क्ल भी हो गया था आपका एक डडेल गंट डेल रिकॉर्ड करता हूं करता हूं तुभि नातो रिकॉर्ड हो पाता इनर्जी नहीं रहती ऊपर से गले खराब हो जादे आugen喔 इसलिए आपका डेली एक गंटे रिकॉर्ड करता हूं डेली एक गंटे रिकॉर्ड करता हूं फिर सब मरदर्द करके आपको ट्यूज्डिय को देता हूं चलो बच्चों अब इस कोश्चिन को देरा देखो अब वो पूछ रहा है कि यार हाइड रिएक्षन देल्टाइच पूछ रहा है तो क्या बात है कुछ नहीं करेंगे मैस लगा देंगे कमैस्टी लगाना है मगर कितनी जितनी जरूरत हो बाकी हमें मैस लगाना है हमें ये reaction चाहिए प्यारे बच्चों कौन सी reaction चाहिए ये इस reaction की हमें heat चाहिए और हमें दिया क्या क्या है हमें ये दिया है hydrogen gas plus cl2 gas gives two CO2 gas, delta H equal to minus 44 kilo calorie, फिर दिया है, 2 Na solid plus 2 Cl gas gives 2 Na Cl solid plus hydrogen gas, delta H equal to दिया है, minus 152 kilo calorie, अब इन दोनों में क्या करें, कि हमारी final reaction यह बन जाए, अब जड़ा देखो क्या करें, हमें क्या करना यह आप जानते हो, यह reaction number 1 है, यह reaction number 2 है, इसको 1 कह दिया, इसको 2 कह दिया, अब हमें क्या लाना है, sodium left में लाना है, left में है, मगर लाने कितने sodium हैं, एक, यहां कितने हैं, 2 इसका मतलब equation 2 में क्या करो 2 का divide करो क्योंकि हमें एक लाना है अच्छा हो गया फिर हमें क्या है SCL नहीं लाना है यहां पर SCL है यहां पर SCL है यह तो cut जाएंगे यह तो cut जाएंगे मगर यहां 2 SCL है यहां पर भी 2 SCL है इसका मतलब अभी 2 का division नहीं करेंगे अभी नहीं करेंगे क्योंकि अभी करेंगे यह वालत स्या यह लो जाएगा लाना हructures करते हैं लेक्व बाद में दो कांडिकी किर देंगे कर देंगे जब कृक्षान अच्छा अफ हाइड्रोजन नहीं लाना है तो हइड्रोजन को काटना है तो यह दosure को यह राइट में है यह लेप में है यह राइट में है तो सीधा एड कर दो वन और टू को एड करोगे यह से कट गया यह से कट गया तो हमारी क्वेशन क्या यह गई 2N a solid प्लस सी एल टू गिफ्स टू एने सी एल सॉलिड वैलू कितनी आ गई जब एक्वेशन एड हुई तो डेल्टा एच भी एड हो गया चावालेस एक सो बावान चावालेस और एक सो बावन को एड करोगे त्यार कितना आ जाएगा ठीक है 1996 है अब क्या हमें यह यह लानी है देख उक्वेशन यह झाल निया अब इसमें दो से ढवाइड कर दो कि जब दो से डिवाइड« कर दोगे तो वही प्रतίν बन गई ना जिसकी हमें वैलू चाहीए थी बस को照 हो गया अब दो से डिवाइड रियक्षन में किया है तो इनर्जी में भी करनी पड़ेगी तो 196 divided by 2 माइनस 88 आ गया साइन का ध्यान लखें कि वह साइन में भी फसाते हैं तो माइनस 88 किलो कैलोरी हाँ भाई माइनस 88 किलो कैलोरी कहीं आंसर है एक बार देख लेना 88 नहीं 98 आएगा हाँ वो डिवाइड मैंने गलत किया है है 28 इनटिएट माइनस का तो माइनस 98 यह आंसर बस काम खत tad हो इसको आप बताईए कि इसका तर क्या होगा देखिए ए गेडन सॉलिड प्लस ऑक्सीजन गैस गिप्स जडन ओ प्लेड फाइंड आउट ही टाप रियक्शन इस रियक्शन की हीट आप रियक्शन निकान ली है दिया क्या है हीट आप फार्मेशन ओफ जडन ओ कितनी दी है माइनस 210 किलो जूल पर मोल यह दिया है अब बगाओ कैसे करोगे हीट आप फार्मेशन सिर्फ एक की दी है और हीट आप रियक्शन निकान ली है तो हीट आप रियक्शन का फार्मूला क्या होता है मैंने पीछे पढ़ाया था हीट आप रियक्शन इक्वल टू हीट आफ फार्मेशन ओफ प्रोड़क्ट द्यान है माइनस हीट ओफ फार्मेशन ओफ रियक्टेंट यही तो होती है किसी बच्चे ने का सर्व आपने मैस वाला फार्मूला क्यों नहीं लगाया यार एक से ज़्यादा एक्क्वेशन दी होंगी तभी तो मैस वाला फार्मूला लग पाएगा है कि नहीं तो अब वैलू डाल दो प्रोडक्त का होने है जड़नो तो वन इंटू हीट ओफ फार्मेशन ओफ जड़नो माइनस वन इंटू हीट ओफ फार्मेशन ओफ जड़न माइनस वन इंटू हीट ओफ फार्मेशन ओफ ओफ ओटू हाफ ओ चॉड़ अब सब वैल डाल दो हमारा अंसर आ गया तो वैलू इसकी कितनी है इसकी वैलू है माइनस 210 इसकी वैलू कितनी है से जीरो इसकी by ली लू कितनी जीरो किसी ने का कैसे स्टंडर्ड सेट्ट की इंधनकी और स्टंडर्फित की स्टंडर्फित, इंधन, कि स्टadowन की गई है स्टनी इन्धन स्टелей इंधु सॉलिडड है गाही तो जीरो ऑक्सीजन किजी स्टेट में पाए जाता है नेचर में गैस फॉर्म में तो जीरो वैलू कितनी आ गई स्टेट में पाया जाता है नेचर में ऑपचीजन आप तो डारेक्ट भी बोल सकते थे आप चाहते तो कुछ ना करते डारेक्ट भी अब जाए कि करते कैसे इस बात को भी ध्यान नखना है इसको भी ध्यान नखना यह डारेक्ट किसं लीखित तो आप डारेक्ट भी बोल सकते तो कि इस रियाक्षन की हीट आप र्याक्षन इसी reaction की मतलब जेड़ेनों की enthalpy of formation के बराबर होगी क्यों reaction सेम है तो energy भी सेम आएगी ठीक है बास समझ गए enthalpy of reaction के बारे में समझ गए अब अगली heading पे चलते हैं कि इन्थल्पी औफ न्यूटलाइजीशन कोई बच्चे बता सकता है कि enthalpy of neutralization क्या होती है कि enthalpy of neutralization किस्ट को कहते हैं कोई है जो इस बात को बता सके इन्थल्पी औफ न्यूटलाइजेशन क्या है या heat of neutralization क्या है कि यह दिखिए अब आपको इस बात को डिसकस करना है कि heat of neutralization क्या होती है किस तरह से काम करते हैं बताइए तुझरा गौर्स देखिएगा देखो दो बाते हैं अंदर थर्मो कमिश्टी में इंपोर्टन क्या है मतलब किस चीज से हमारा question easily हो जाएगा तो वो है उसकी डिफिनीशन जितने अच्छे से डिफिनीशन याद होगी आप कोश्चन से उतनी ज्यादा अच्छी पकड़ बना पाऊंगे आपको पता होना चीए किस टॉपिक का की पॉइंट क्या है यदि आ इस सिच्वेशन में कौन सा फार्मूला लगता है और उनकी बेसिक बाते बेसिक बाते इस्टेट फंसन पाथ फंसन ठीक है यह सब और इंट्रॉपी में भी यही बात है मैंने बहुत फार्मूले कुरुफ रहे मगर आपको फुर्मूले वाली लिश्ट याद रखनी है और एक ही मोल लगना है तो जरा देखो क्या होते है दिफिनिशन देखें टोटल अमाउंट ओफ हीट रिलीज इन टोटल अमाउंट ओफ हीट रिलीज इन नूटलाइजेशन ओफ नूटलाइजेशन ओफ वन मोल एचायन ओफ एसिड या फिर वन मोल एचायन ओफ एसिड ठीक है नूटलाइज बाई थोड़ा और अच्छा कर देते हैं मतलब और अच्छा मतलब और दूसरी तरीके से लिख देते हैं नूटलाइज वन मोल एचायन ओफ एसिड ठीक है बाई वन मोर ओएचायन ओफ बेज सारा खिल एक मोल का है इसका मतलब यह process हमेंसा कैसा होगा एक्जोथर्मिक होगा क्यों कि आपने पहले ही छाप दिया है कि इनर्जी रिलीज होगी यदि इनर्जी रिलीज हो रही है तो मेरे दोस्ति यह process कैसा आएगा यह process हमारा आएगा एक्जिक है पहला अब आप कहा रहा हो आप यह कह रहे हो कि किसी एसिड का एक मोल एचायन किसी बेस का एक मोल ओचायन जब आपस में रियक्षन करके न्यूटलाइजेशन करते हैं तो जो इनर्जी रिलीज होती है उसी को हम क्या कहते हैं हीट आफ न्यूटलाइजेशन कहते हैं और वह इनर्जी होती है मेरे दोस्त थर्टीन पॉइंट सेवें कैलोरी थर्टीन पॉइंट सेवें किलो कैलोरी यह देखो ऐसे माइनस तो अब जरब गौर से बात समझो एसीड और बेस जब न्यूटलाइज होंगे तो क्या बनेगा और किस तरह के रियक्षन करेगी हमने देखो डिपनीशन क्या पढ़ाई है वन मॉल एसीड नहीं लिखा है ध्यान नक्किए का इस बात का पकड़के पका वह चाहिन है तो हमें यह रियक्षन करानी है यह रियात इनकन में यह दिखी अब इस रियक्षन में बता हुआ क्या है वार्टर का फार्मेशन हुआ है एक अंग सब्सक्राइब नहीं को अब एक एक करके हम बताते हैं क्या होता है आप हम एक्जामपल देते हैं फिस स्तिर प्लसनिव अ कि या बना एने सी यल प्लस फार यही तो बना अब यह कितना है इस से कितने मोल चैन आएंगे एक मुल और इस से वातर कि ना बनेगा एक मूल और क्या बनेगा एने पास्ट्स यू और सी अल निगे प्रीट यह देखो ऐसा ही तो होगा एक मोल एक मोल अचायन इसु कर रहा है एक मोल एक मोल अचायन इसु कर रहा है और इनर्जी कितनी निकलेगी डिल्ट एच जिसकी वैलू कितनी है माइनस 13.7 स्र म्यों के लो सब्सक्राइं करें एक मस आपानी थूदा और आंगे बách Yi ूर हाट आपक एक काहनी को ढूता अग्राते हैं अग्ले पेच पीच करने ने लेते हैं बच्चों ने का एक और एक्जाम्पल देते हैं तो मैं एक यार यह लोग एक और इक्जाम्पल ले लेते हैं देखिए एच नो थी इसकी रियक्शन हमने करा दी के वेस्ट ते क्या बना के एन ओ ट्री प्लस वाटर तीक है अब जरे इसको देखो इससे कितने अचा माइनस 13.7 किलो कैलोरी ठीक है ऐसे अब एक्जाम्पल दूसरा लेते हैं यहां पर अब एक एक करके देखू बाते समझाना शुरू करते हैं ठीक है नए नए पॉइंट नोट अब इस नोट को जड़ा समझे सब लोग कि यह क्या है देखो यार आपने एक बात फोकस की क्या है एक चैनल थ्री का के वैज के साथ टाइट ट्रेशन कराया तो भी इनर्जी कितनी आई 13.7 अब इसके पीछे आजाओ जब आपने एसल का एंवेज के साथ ट्रेशन कराया तब भी दोस्त इनर्जी कितनी आई 13.7 तो क्या यहार वैलू फिक्स है यह है कि नहीं क्या यह वैलू फिक्स है तो जड़ा गौर से अब देखिए होता क्या है heat of neutralization of strong acid strong acid and strong base strong base heat of neutralization of strong acid and strong base strong acid and strong base कमासलब यह strong acid and strong base क्या होती है constant होती है constant and equal to किसके बराबर होती है equal to minus इधर लिख जेता हूं and equal to minus minus 13.7 किलो कैलोरी या फिर इसको multiply कर दोगे तो 57 पॉइंट इसको 4.12 से multiply करो तो 4.12 क्योंकि किलो कैलोरी को जूल में बना रहा हूं है तो 4.12 से multiply करोगे क्यों क्योंकि यह बात आपको पता है ना यह देखो कि कि वन कैलोरी कोल टू कि पॉर पॉर पॉइंट वन एड जूल वर्क होता है अब इसको यदि हमको कैलोरी से उसमें ले जाना है तो हम क्या करेंगे इसका multiply कर देंगे तो जब दोस इसको multiply कर दोगे तो यह जूल में बन जाएगा तो multiply करके देखो तो चलो आपको multiply करके दिखाता हूं कि multiply करने पर यह वैलू कितनी आएगी ठीक है यह देखते हैं हम लोग अपना अप्यार निकालते हैं इसको कहते हैं कल्कुलेटर तो थर्टीन पॉइंट सेवें ठीक है multiply multiply का साइन किदर है यह इंटू पॉर पॉइंट वानेट यह देखते यह आ गया ज कि माइनस 57.3 किलो जूल वार्ट यह देखते हैं इसको मैं उठा के किनारे रख लेता हूं वैसे तो अभी जरूत पड़ेगी नहीं जब जरूत पड़ेगी तब कर देखते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ इतनी इनर्जी आई है यह अब यह कैलोरी में किलो कैलोरी में तो ह 57.3 किलो टॉरी किलो जूल अब जरह इस बात को समझो इस ट्रॉंग एसिड इस ट्रॉंग बेस की हीट आफ न्यूटलाइजेशन कॉस्टेंट होती है और फिक्स होती है कितनी माइनस 13.7 किलो कैलोरी या फिर माइनस 57.3 किलो जूल अब किसी ने का इसका मतलब वो नेचर आप इसीडपे डिपंड नहीं कर रही है रख इतना डिपंड कर रही है कि स्ट्रॉंग होना चाहिए हैक थिह एक दो किसी ने पूच अब जरह कूछ है और देखना ती आसा है क्यों इस बात को अब हम लोग पले कर थे इस बातکो कैसे पलेन करेंगे तुझरा देखो अब मैं आपको समझाता हूँ रीजन कि ऐसा है क्यों अब जड़ा इस बात को समझें रियल्टी में क्या है रियल्टी में हुआ क्या है जरा गौर्ट समझें जब आपने स्टील लिया और इसकी रियक्शन एने वेस्ट से कराई और बनाया क्या एने स्टील और वाटर तो जब देखना हुआ क्या है जब पानी में स्टील गया तो ऐसे गया एच आएन और वाटर में ऐसे ही तो होगा जब वाटर में एने वेज गया तो एने वेज गया होगा तो कैसा होगा एने आयन और ओवाटर अब जब यह आपस में मिले और रियक्शन हुई तो ज़रा देखो रियक्शन होने पर क्या हुआ होगा इस बात को सब्सक्राइब हाइच आएन और ओँट वाटर रिक्श एडोराच आएड अचाय अभाटर बॉटर बने तो यहां पर क्या हो गया यहां पर मेरे दोस्त हुआ ह हो वैलेब कि बॉन्ड कि फॉर्मेशन यहां पर कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ है किसके बीच में एच और ओच के बीच में ऐसे हैं ठीक अब गौर्ण से समझें आंगे की कहानी सोडियम आयल जैसे था वैसे ही रहा पूरी सिच्वेशन में ज़रा देखो है कि हमने जब एक फ्यल की एक यमस से रियक्षन कराई तो रियल्टी में हुआ क्या है रियल्टी में वाटर का फॉर्मेशन हुआ है ंड़र रियल्टी में आयन अलग भाग रहा है solution में और OHN अलग भाग रहा है और दोनों का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं मगर अलग भागते हुए आयन को हम represent नहीं करते हैं हम क्या करते हैं उनके combination को represent करते हैं neutral farm को कि तो representation ईसा है तो हमें लगता है आयने siya बना है रियल्टी में पिल जैसा था वैसा ही है आयने जैसा था वैसे यह बस अब एक container में आ गए बस अब एक container में आगए reality में बना कौन है water और इस reaction में भी water बनना है और जाना इस reaction को तो देखो कि इसमें भी क्या बनना यह वाटरी तो बनना यह यह तो पानी में अभी भी है यह पुच्छ आप यह तो पानी में अभी भी उसी तरह से आफ studio कि अभी भी अलग यह एक और यह आई णो उछ जाब्यार मेरे दो ब्रनने वाला सब्सक्राइन तर धिंग हो रह Russian अगरे को सब्सक्राइब इसमें भी हो रही है ऑपने को रहा है इट हैजने प्लस अएल उगा göz slipping आठर जब सद्सक्राइजा रहे हो रही हो र्यरति में बात यह गोती है हिजो हीटाउफ नुटिलाइडेसल है एक्ट आर्ट में मोल fashion K there जी है भाई एचाइन और ओचाइन अना heat of neutralization of strong acid strong base is equal to heat of formation of water है लिक्विड है भाई भाई भी याद रखो भाई एचाइन एक्वास है और ओएचाइन एक्वास अब यार रियक्शन सें तो इनर्जी सें इसी वजह से heat of neutralization strong acid strong base की कैसी है पॉस्टेंट है कैसी है पॉस्टेंट है उसका रीजन यह है और सॉल्ट को हम लोग हमें से चिपका के लिखते हैं इसलिए हमको समझी नहीं आ रहा है हमें लग रहा कोई अलग रियाल्टी में सेम रियक्शन हुए और सेम रियक्शन हुए तो सेम इनर्जी निकल लिए यहां पर एक बात और आ गई हमारे पास और क्या गई इसका मतलब हीट और निउप्लाइजेशन ओफ इस्ट्रॉंग एसीड इस्ट्रॉंग बेस एक्ट्वल में किसके बराबर है वन मूल वाटर एक मोल वाटर का फॉर्मेशन हो रहा है बाई है एच एन एंड ओए चैन उसकी इनर्जी के बराबर आप चाहे बोलो कि हीट आप निउप्लाइजेशन आप इस्ट्रॉंग एसिडिश्ट्रॉंग बेस इक्वल टु माइनस 13.7 किलो कैलोरी या फिर मेरे दोस्ता आप यह बात बोल दो कि हीट हीट ऑफ फार्मेशन आप वार्टर लिक्विड बाई एच एन एंड ओए चैन इस एक्वल टू माइनस 13.7 किलो कैलोरी या माइनस 57.3 किलो जूल तो रियक्सन तो यही हो रही है तो इसकी भी हमें जरूर ने कोई डिसकस कर लिया कि हीट आप न्यूटलाइजिएसन आप स्ट्रॉंग ऐसीडिश्टांग बेस कॉस्टेंट हो लिए क्यों होती ही यह बता दूसरी बात हम लोग डिसकस की की डिफनीशन क्या है तो मैंने आपको बताया कि डिफनीशन जरा ध्यान नकना कि कि यह देखो एक ओर मोल वाटर के फार्मेशन की इनर्जी है क्या एसेड अब मैं इस बातो थोड़ा और आंगे खेशता हूं फिस्ता इंदसेंस की मतलब और आंगे पढ़ाता हूं सब्सक्राइब इस पर कोश्चिन कैसे आएंगे और हमको करने कैसे हो यह भी तो बात होगी है कि नहीं कि माल लो किसी ने कोश्चन पूच दिया तो हम क्या करेंगे तो जरा गौर से समझें कोश्चन भी बताते हैं और चीजे भी बताते हैं जरा देखिए किसी ने मेरे से यह बात पूछी देखो कहते है काल्कुलेट कि वीट और कि निउटलाइजिशन और कि अंडरेड एमेल जीरो पॉइंट टू मोलर एस्टियल कि एंड कि तू हंडर्ड एमेल जीरो पॉइंट वन मोलर एने वेच शलूशन कि अब वो कह रहा है कि हीट आप नूटलाइजेशन बताओ इस सिच्वेशन की अब जरह देखो आप इसको कैसे निकालोगे जरब आपको समझें हमने एस्टियल लिया कि और इनवेक लिया है और बनेगा क्या एने एस एल प्लस वार्टर रियल्टी में दोस्त क्या हुआ है तिर्फ वाटर बना अब यह क्या है स्ट्रॉंग ऐसिंड यह क्या है स्ट्रॉंग बेस है इसके कितने मिली मोल हुए डायरेक्ट लिख रहा हूं इतने समय में आप ये सब तो करना सीखी गया होगी मेरे इसाब से बात समझ गया कैसे कर दिया कि बताना पड़ेगा यह देखो खेल कैसे हुआ समझे अरे मेरे दोस्तों प्यारे बच्चों आपको बताया गया है कि मोल आफ सलूट है ना फार्मूला होता है एम इंटू वी और वी किसमें होना चाहिए लीटर में यह याद है आपको अरे यहार मोलल्टी वाले फार्मूले के बस इधर उधर घुमा दिया है तो मोल आप सलूट इक्वल्ट एम इंटू भी होता है तो देखो एम है एग इंटु भी मगड यह लीतर में चाहिए तो मारीन ख ट्री कर दिया है देखोली टर्म मरें आ गेया यह भी मोला है यह भी मोल हैं अब टोको दोनों के इत唐 सब करें कि नहीं हैं अब जब नूटलाइजेसन हो जायेगा ये भी 0 हो गया ये वी 0 हो गया वह ये कितना बन गया तो इन्तू टेन की पावर माइनस टू मॉल इत्ति बाद में कोई दिक्कत है बताओ नहीं अब खेल खतम है कैसे खेल खतम है जड़ा देखो आप लोगों ने अभी मेरे को बताया है कि हीट आप न्यूप्लाइजेसन एक कॉस्टेंट वैलू है आपने खुद का है कि स्ट्रॉंग एसिड इस्ट्रॉंग बेस की हीट स्ट्रॉंट क्या है एक क्या है सम्ट वैलु है माइनश 57.3 किलो중 हुँ और रियर टी में यहीचा है मोल वा टर ओर forwards his 他 Jeans की है तो इन्टू टेन की पावर माइनस टू मोल अब खेल खतम समझे ना एक मोल यदि वाटर फाम होता न्यूटलाइजेशन में तो माइनस 57.3 किलो जूल इनर्जी निकलती है और जब की न्यूटलाइजेशन में कितना वाटर फाम हो रहा है इतना तो किछनी निकलेगी बस क्लोकिलेट कर लो तो चल्याइब कीतनी है तो किन टैंब होड़ माइनस 2 मोल वार्ल कि फॉर्म कर ओंगए उनर्जी कितनी है है तो मल्टिप्लाई करने कैसे करोगे 36 हो गया 14 एक हो गया 10 11 हो गया अब वन पॉइंट यह अब तीन तीन नहीं तो यह आ गया है थेना बच्चो ऐसे वैलू आ गई किलो जूल कि इतनी इनर्जी रिलीज होगे किलो जूल कि जब क्या करोगे 100 ml 0.2 molar scl करने उप्लाइटेशन करोगे 200 ml 0.1 molar एनिवेच के साथ तो ध्यान नकना यह कॉस्टेंट वैलू है तो यह आपको याद भी होनी चाहिए इस ट्रॉंग इस ट्रॉंग बेस के लिए यह वैलू क्या है याद भी होनी चाहिए ठीक है कि नहीं बात समझ पार हो कि नहीं तो इतनी बात यह रहेगी इस ट्रॉंग इस ट्रॉंग बेस की हीट अब नुटलाइजेशन कॉस्टेंट होती है और ऐसे निकलती है अब बच्चों ने का सर इस कोश्चन का देखो कैसे करें देखो एक कोश्चन आपको और देता हूं ओ सॉरी यह कोश्चन तो अभी मुझे करना बाकि है हम लोग करेंगे पहले हम लोग यह करेंगे यह देखो अब मैंने का यार कुछ ऐसा हो रहा है जड़ा देखेगा वन मॉल स्ट्रॉंग एंड वन मॉल एस टुएस उप नूपलाइज भाई भाई ए्क्राइज ए्क्राइज प्रीड वाईज उप्याउ तो ए्क्राइज तो ए्क्राइज देखेँ ख़ है धर करें।। और दी का मूली और राम। और यहुती League खालेक्ट करेक्ट ओप्सन ठीक है और अबब काई क्रेशन आप्सन क्या क्या है एक्वल टू बी एक्रेटर दैन बी एक्रेटर दैन बी एक्वल टू टू बी यह देखो मैंने आप्सन लिए अब मैंने का यार इस कोश्चन को आप सौल करों पताओ बच्चो कैसे किया जाए यहादी मेरी बाते गौर से सुनी है और डिफनीशन जो मैंने पढ़ाई है उसको गौर से पकड़ाए तो दो मिनिट में हो जाएगा ज़रा देखो अपने एस्टियल लिया और अउनेवेज लिया ठीक कितने मॉल एस्टियल लिये एक मॉल एस्टियल से कितने मॉल अच्छेन आएंगे कसे में एक मोण आएंगे ओए चैन्क रिकुर्वायर अमस्ट में पर एक मोल लगेगा और एक मोल वाटर बने पने में कितनी इनर्जीह का लए एक हेख एक मैंने थोड़ा से कोसिंट गला लेक्ड लेकिया इनर्जीह निखाल Mie एनिवेच गंजूम दूरिंग टैक्रेशन कोशें कि लाइं में सोरी सी चेंज करनी पड़ेगी यहां से चेंज कर दोगेगी देखो बच्छो और एंड heat, release, during titration, A kilojoule, B kilojoule respectively. अब यह है तो जर बताओ इसमें कितनी इनर्जी निकलेगी इसमें निकली एक kilojoule क्यों उन्हों ने लिखी है कि जब एसल का टाइक्रेशन हुआ है तो यह निकली अब जरा है स्टू एसफॉर का कराओ अश्टू एसफॉर का एनिवेच के साथ कराया अब जरा बताना एक मोल क्या है एसटू एसफॉर तो एचन कितने मोल आएंगे दो मोल एचन दो मोल आएंगे तो ओएचन कितने मोल खर्च होंगे दो मोल खर्च होंगे और वाटर कितने मोल बनेगा दो मोल बनेगा और इसकी इनर्जी कितनी है माइनस 20 अब बताओ मेरे दोस्त कौन सी इनर्जी ज्यादा है एक मोल वाटर के फार्मेशन की इनर्जी ज्यादा होगी कि दो मोल वाटर के फार्मेशन की इनर् करा रहे हैं मैंने बार-बार यह वाली रिएक्षन लिखी है ध्यान दो और इसी लिए लिखी है जैसे आप इस बात को अच्छे पकड़ पाओ कि इस तरह के सारे कोश्चन आपके अपने आप हो जाए तो तो एक मोल वाटर के कि और वाटर का फार्मेशन की ईनरजी है है इसका मतलब वीक वेटू कि बिक कोइस एक इता यह यह तो यह गलत हो गया यह जिलivi वड़ा है है उसने कहा आएज dość कर कर देना कभी कभी कई क्योंकि इस में नहीं है नहीं है एक ml है आप एसमें चेहें नcoming ही साथ हて मोल होड़ा इस एक मोल ना चाहेंट इस तो एक मोल एक मोल अवाक अधोलीज शायएंक उसमें जो इनर्जी निकल लई है, उसको हम लोगों लोगों हीट आप निटि спортงाइशंट है है तो एक कुर्ण है reason की इनर्जी इतनी निकली यहा मोल वाटर फाम हुआ है इसमें दो मोल वाटर फाम हुआ है तो इसका मतलब बी की वैलू ए से डवल है और आंसर ठीक है अब और आंगे जड़ा देखो एक खतरनाक नोट देने जा रहा हूं जो जब भी कोश्चन पेपर में आया तो बच्चों से गलत होना ही होना है बच्च है ऐसे है अब इस कंटेनर में क्या है ऐसे है 10 ml ठीक है है 0.1 मोलर STL है ठीक मेरे दोस्त इसको हमने न्यूटलाइज कराया है किस से 10 ml 0.1 मोलर अनुएज के साथ है अब जब न्यूटलाइजेशन हुआ होगा तो इनर्जी निकली होगी तो न्यूटलाइजेशन से पहले इस कंटेनर का टंप्रेचर कितना था टी केलविन ठीक है ना T1 Kelvin T Kelvin मालनो या T1 Kelvin मालनो बात समझना भाई इनर्जी निकलेगी तो उसको मिलेगी मिलेगी कि नहीं मिलेगी तो पहले टमप्रेचर कितना था T1 Kelvin था अब आप सब को पता है कि एसल और एने वेच रियक्षन करते हैं तो रियक्षन कैसी होती है ही टाफ न्यूटलाइजेशन रियक्षन जो होती है वह एक्जोथर्मिक होती है भाई डेल्टा है इक्वल टू आप क्या लिख रहे हो माइनस 57.3 किलो जूल लिख रहे हो इसका मतलब यह प्रॉसेस कैसा है एक्जोथर्मिक है जब यह प्रॉसेस मेरे दोस्त एक्जोथर्मिक है तो जब बताओ हीट निकलेगी तो हीट किसको मिलेगी सिस्टम को मिलेगी ना मतलब यह सलूशन तो इसका टमप्रेचर इंक्रीज करके कितना हो गया इंक्रीज करके हो गया टीटू और टीटू की वै हुआ यही तो हुआ है बात सही है अब जरह देखो मैंने कहा कि यदि 10 ml stl को 10 ml एने वेज के साथ न्यूटलाइज कराया जाता है तो टमप्रेचर इंक्रीज होता है कितना फाइब डिग्री यही मैं क्या करूं कि देखेगा यही मैं क्या करूं दोस्त यही मैं यह करूं कि 100 ml stl को कि 100 ml एने वेज के साथ न्यूटलाइज कराऊ और पहले टमप्रेचर टी वन कैल्विन था अब बढ़ाओ कितना चेंज होगा इंक्रीज कितना होगा डेल्टा टी कितना होगा पहले तो फाइब डिग्री था अब कितना चेंज होगा इनीसियल वैलू सेम है तो आप कहोगे जादा होगा तो आप रियल्टी सुनो यहां पर भी डेल्टा टी की वैलू फाइब आएगी अभी टमप्रेचर चेंज सेम आएगा जो टीटू की वैलू आएगी वह इतनी आ कि अब दिमाग में यह बात आ रहे है कैसे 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 आप ऐसा कैसे कैसे हो खिखनें केने में अप आसा कैसे कैसे जब यह बहुँ के तो यह हम कैसे कह सकते हैं इस बात को भी अब हम explain करके बताते हैं इतनी बात clear भी पहले कि आप दो-दो ml का titration कराओ तब भी उतना temperature बढ़ाएगा और 200 ml का titration कराओ तब भी उतना temperature में चेंज constant रहेगा अब बात आई क्यों अब उस बात को बताता हूं देखो आप आपने पढ़ा है heat capacity तो क्यों equal to क्या होता है m c delta t यह क्या है heat capacity कि ध्यान है कि नहीं है अब यह किसके जितनी हीट हमें चाहिए वह किसके proportional है m के proportional है हीट capacity जो होती है वह मेरे दोस्त मास मैंने हीट capacity को दिया अच्छे से ध्यान देना तो हीट capacity को एक्स्टेंसिव प्रॉपर्टी बताए है अब जड़ा गौर समझे जब आप 10-10 ml लेते हो तो मोल कम होते हैं तो मास कम होता है कि कम मास का temperature बढ़ाना के लिए इनर्जी कम देनी पढ़ेगी कम मास के temperature बढ़ाने के लिए इनर्जी कम देनी पढ़ेगी जब तुम 100-100 ml होगे तो मास भी बढ़ जाएगा और मास बढ़ जाएगा तो उसके इनर्जी पिधी जादा देनी पढ़ेगी ज्स रेशियो में मास बढ़ेगा उसी रेतियो में इनर्जी चाहिए और उसी रेशियो बढ़ाने में यदि 5 5 degree centigrade temperature बढ़ा रहा है तो 100 ml वार्टर कभी 5 भी बढ़ेगा क्यों बढ़ाएगा क्योंकि जिस रेशियो में तुमने मांस बढ़ाया है उसी रेशियो में इनर्जी भी बढ़ेगी तुम्हें लग रहा है इसमें ज्यादा इनर्जी निकली मगर इसका मांस भी तो ज्यादा है तो जितनी तुमने इनर्जी ज्यादा निकाली उसी रेशिय सब्सक्राइब देल्टा की अब इनका रेषियो में बढ़े यादि 역 tau यूप पॉन का रिस Мы Oke तो डेल्टा-टी अपने हां हो जाएगा इक यह बी कॉस्टेंट था जब यह सारी चीजिक अपने अपने रुस्टेंट वन कि और ऐसा क्यों कह रहा हूं कि क्यों अपान आम का राइस यो कॉस्टेंट होगा मेरे दोस्त हीट कैपसिटी की वैलू क्या होती है में जर्ण देखिए कीजड़ी सब्सक्रांस का या माटेरियाल का इक डिग्री संटिंगेर्ड चेंज करने के लिए जो आप हीड librarian लोकर ने लिए Если लिए यह कि लिए किdenी लगेगी है के यह यह एक डिगरी तो दो ग्राम में 20 लगेगी रेस्यू चलता है इसी वज़े से एक कप चाय बनाओ तो इनर्जी कम खर्च होती है गैस कम खर्च होती है दो कब बनाओ और खर्च होती है और एक बढ़ोना बढ़के बना लो बड़ा वाला इस्तिदार आगा है पाल्टी चल लगी है चलो खूब आता है तो इस बात को जड़ा अच्छे से ध्यान नहीं इस पर खूशन खूब आएगा तो गड़बड बच्चे बहुत ज्यादा करते है पूश्चन यह आता है कि यार 5 ml 0.1 molar STL को न्यूटलाइज कराया गया 5 ml 0.1 molar एनेवेज के साथ और टमप्रेचर चेंज हु में पांस डिगरी बढ़ा रहा है तो 100 ml में कितना बढ़ेंगा पचास डिगरी खेल खतम हो गया मगर यह बूल जाते हैं कि मांग भी बढ़ा है और जिस रेशियों में मांग बढ़ता है उसी रेशियों में इनर्जी चाहिए होती है है हिट कैपिसिटि के शाव से हिस इस वजह से रेशियों कॉस्टन एक होड़ है ओर सिट फी तो ऐसे हीट केपिसिटी है सपेस्पिक हीट टी अपनी आप स्टें का यह सोगा तो पांच में यह वहीं अलग नहीं आगा दीक करहते हैं जैसे एक तरह का तुम मानके चलोग आ जब एक कप पानी लेते हो तो हीट हमारी कम लगती है मगर बॉालिंग प्रइंड पही आता है और एक हजार कप पानी लेते होती हीट हमारी ज्यादा लगती है तो ध्यान अपना डेल्टा टीचेंज नहीं होता है एक पॉइंट यह याद रखेगा कि एमाउंट कुछ भी लो डेल्टा टी की वैलू कॉस्टेंट रहती है ठीक है अब नेक्स्ट पॉइंट इतनी बात नों की हो गई अब जब इतनी बात हो गई तो बच्चों ने कहा सर अच्छा ये बात बता हुआ आप नेक्स्ट नंबर का पॉइंट जड़ा समझें ही टाप ने उट्राइजेशन उन्होंने का इस सर यदि हमने इन में से किसी एक को वीक ले लिया तो मतलब है श्ट्राउंग एसीड वीग बेस अभी तो आप श्ट्राउंग एसीड वेस मन लोग कीशियक विट ले ile कर एफ है किस्ट्राउंग हैसीड वीग बेस के वी स्ञब्स क्या अधिलिक या वीग जाली तो क्या होगा तो यह यह कंबिनेशन दोस्ट उठा लिए जाए तो जड़ा देखो क्या होगा heat of neutralization जो होगी ठीक है लेस्थ देन लेस्थ देन ठीक है minus less than heat of neutralization of strong acid strong base मौट लगाया है मतलब numerical value की बाप कर रहा हूँ सिर्फ fine की नहीं heat of neutralization less than strong acid or strong base मतलब यहाँ पर जो heat of neutralization आएगी वो value less होगी किस्ते 15.3 kJ यह कहा जा रहा है minus sign तो सिर्फ यह represent करता है न कियार यह exothermic process है और थोड़ी कुछ रिप्जेंट करता है minus sign सिर्फ exothermic process को रिप्जेंट करता है और हमें क्या रिप्रजेंट तो यह इन में से किसी को भी आप वीक कर दोगे तो रिप्जेंट करता है और हम University संट की वैलू क्या हो जाएगी तो किसी ने काभई कैसे कम हो जाएगी理जन क्या है वाई ज Bennett कैसे एक करते होर यह हीट आप है जर्यसेंट कि वैलू जो है वो इनरजी का amount of energy consumed to dissociation of weak acid oblique weak base involved. कुछ energy जो है weak acid और weak base के dissociation में खर्च हो जाती है involved हो जाती है खर्च हो जाती है जिसकी वजह से heat of neutralization क्या होता है कम हो जाता है क्योंकि जब इन में से कोई एक week होगा गौर समझे जब इन में से कोई एक week होगा तो यार उसको हमें क्या करना पड़ेगा उसको न्यूटलाइज भी तो कराना पड़ेगा और न्यूटलाइज कराने में क्या करना पड़ेगा बॉर्ण एक जब यह वीक एक इसेड है तो हंदेड़ पर्सेंट आयमनाइजेसं तो करेगा नहीं और जब हंदेड पर्सरेंट आईवनाइजिशन नहीं करेगा तो फिर क्या होगा तो तो जिटना भी इसने आईन इसन किया है क्यों में तीन परसंट के आसपास एस्टिक ऐसेकल गरे इस इस नेकी अफिर ऑट निकालने में जो इनरजी निकली को सब्सक्राइब इसका कुछ पार एश्टिक एसटीक अशुच पार एस इस्टिक एसेड गेन करएंगे फर्दर आप हुझा इस फिर है जोगा की तर फिरेटी इन लिए और फिर आएएस में टोटन हो तोरटल आपिनर्वी वह थोड़ी सी कमोजों यह बात है अब यहां पर एकक तरह जाता है तो थे दो is एक न्यकर माय जाता है ही टॉफ आएओ ए lihat fifth वीक एसेड और वीक बेस क्या होती है कि इसको भी इस जगे डिफाइन कर लिया जाए तो जरह देखो यह क्या होती है अब जरह इसको बताओ तो सिंपल सी बात है हर डिपनीशन ध्यान लखना एक मोल के लिए अपलीकेबल है हर डिफनीशन एक मोल के लिए अपलीकेबल है इस बात का बिसेश ज्यान लख नोट करो जरह पानी पीलू यार जल्दी सॉल करो अब देखो बच्चो इसको कैसे करते हैं इस बात को जरह समझो तोटल एमाउंट ओफ हीट रिक्वाइड अब जरह देखो यहां पर रिक्वाइड होगी यह बात तो कन्फाम है क्योंकि बॉन को हमें ब्रेक करना है तो टोटल एमाउंट ओफ हीट रिक्वाइड तू आयोनाईजेशन ओफ वन मोल ओफ वीक एसिड और वीक बेस के आयोनाईजेशन में जो इनर्जी चाहिए होगी वो क्या होगी वीट आफ आयोनाईजेशन या इन्थल्पी आफ आइउनाईजेशन ठीक है कि नहीं अब इसकी बैलू क्या होती है तो जारा देखूंट हीट ओफ आयोनाईजेशन इक्वेल्टी क्या होता है जारा देहान दीजेए थर्टीन पॉइंट सेवन माइनस प्लस हीट ओफ आयोनाईजेशन और और वीक एसिड अबलिक वीक बेस बिद साइन यह देख थीक है यूनिट क्या बनी ध्यान दखना है यूनिट क्या है किलो क्यलोरी है ऐसे चलो इसको लिखा रहे नहीं वैसे आप चाहो तो ऐसे लिख सक्टों 57.3 प्लस हीट ओफ नूटलाइजेशन और वीक एसिड वीक बेस विद साइन साइन के साथ वैलू रखनी है किसमें आएगा किलो जूल अब जड़ा देखो यार बच्चों सिंपल सी बात है यदि यह स्ट्रॉंग होता तो कितनी इनर्जी निकलती 13.7 अब श्ट्रॉंग नहीं है तो कितनी निकली है 11.7 गई कहां गई कहां बच्ची इनर्जी कहां गई है नूटलाइजेशन में ए सॉरी आइनलाइजेशन में तो पस उतना माइनस कर दो जो गयप होगा वही आंसर होगा 11.7 में 13.7 को माइनस कर दो दो आ गया वही आंसर है यादी मेरे से आंसर पूछा जाए तो हम कितना निकालेंगे तो हम कहेंगे ही टॉप आइनाइजेशन इकवल टू थर्टीन पॉइंट सेवन माइनस 11.7 वैलू कितनी आए तू आगे फिलो कर दो ध्यान लखना इसकी वैलू पास्ट्यू आनी चाहिए इसकी वैलू पास्ट्यू आनी चाहिए यह देखो तो हीट आप आइनाइजेशन भी हम निकालना सीख गये हैं तो हमने कितनी बाद डिसकस की यदि दोनों में से कोई एक वीख है तो हीट आप न्यूट्लाइजेशन माइनस 13.7 से कमाईगी कितनी कमाईगी तो यार कितनी कमाईगी जो उन दोनों का डिफ्रेंस होगा चाहो तो फार्मूला वाइज ऐसे लिख सकते हो कितनी कमाईगी और यह वैलू हमेंसा पास्ट्यूआ कि अब यह बताता क्या है तो जड़ा इस बात को भी थोड़ा इंडिकेट करते हैं कि यदि है कि ही टाफ नूटलाईजेशन हमें देजाए तो क्या बताता है जड़ा देखो जिद्री ही टाफ आई जैसमील जाए तो देखू कितनी बातें हमें पता चल जाती है एक एक करके बताता हूं के एए कि क्या होगा जितनी ज्यादा हमारी हीट आफ आइवनाइजेशन है के उतना कम है भाई आइवनाइजेशन करने में ज्यादा हीट देनी पड़ रही है इसकी आवनाइजेशन करने में ज्यादा हीट देनी प्ड़ रही है इसका मतलब क्या है उसका डिस तो पहला पोईंट आया है कि ही साफ आइवनाइजेशन ज Venice यह को होती है K 184uted तो तो होगी तो टो कुकि सभी लोगों को ये बात पता है पीक एक वर टु होता है माइनस लॉग के एए बात पताएगी नहीं यार दोस्त दिल्कुल पता है तो इसका मतलब यह उसके इन्वर्टली प्रपोर्शनल तो इसके डिरेक्टली प्रपोर्शनल भच्चो ने का सर बिल्कुल सही कह रहे हो और बताओ मैंने का यार यदि ऐसा है तुझरा इस बात को स ज्यादा है तो इसका मतलब वह ही चैन इन कम इसू और इसिजय बात करेक्व करेगा तो श्रीज ज्यादा होगा तो अधी पर एसा तो इसलिए टीटाफ आइन देशनियों ज्यादा है तो हाइन की वेलू कम आएगी और एक याइन की वेलू कम आएगी तो पी-अच क्या होगा ज्यादा आएगा है कि इससे यह बात समझ में आ रही है कि कैसे करना तो कभी-कभी वो क्या करेंगे को घुमाने के लिए इनकी वैलू पूछ लेंगे आपसे इनका ओर लगाओ इनका तो जब वो इनका ओर पूछेंगे तो आप कैसे करोगे इस बात को जड़ा तुम्हें ध्यान नकिला जब वो पूछेंगे तो यार हम लोग कर देंगे क्यों कि हमारे पास यह रिलेशन है कि क्या होगा पीके क्या होगा पीएज क्या होगा एचायन कंसंट्रेशन क्या ह बढ़ेगा यह घटेगा जब आयोनाइजेशन हो रहा होगा और इक्जाम्पल एक पोश्चन लेए जैसे यह यह हमारा स्थियर इसकी सपोस्थ करो हीट आफ न्यूटलाइजेशन मैंने आपको दे रखती है कि इतनी माइनर 10.2 किलो और यह हमारा एस्टिक एसिड है कि इसकी मैंने हीट आफ न्यूटलाइजेशन आपको दे रखती है दोस्त कितनी माइनर्श कि 11.7 कि अब मैं आप से पूछ रहा हूं आरेंज करो क्या एसेडिक इस्टन बताना तो भूली गया एसेडिक इस्टन भी बता देता हूं ठीक है क्या क्या रेंज घरना है के ए पीके एए फ्येट्ट कि एसेडिक इस्टन बहुता देता हूं कैसे निकाली जाती है है ठीक है एक मेर्ट ब्रेक्ट को बढ़ा को नहीं कर पाएंगे एक नया ब्रैकट किसका देंगे तो पहले लिख लिया जाया है देको एससेडिक इस्टन क्या होगी तो किस तरह से रिलेटेड हो और हम सब जानते हैं कि सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब करते हैं जितने ज्यादा है इसका मतलब एस्चेट क्स्ट्राइब यह सब्सक्राइब ज्यादा है तो ऐसे डिक इस्टन क्या है तम अब बताओ इनके आंसर क्या होंगे तो यार इसको मैंने कह दिया एए इसको मैंने कह दिया भी तो के एक इसका जादा बच्चे निका सर्यार आपने रिलेशन लगा रखते हैं हम कैसे लगा है तो सिंपल निकाल लो बच्चे ने का कैसे निकालेंगे प्यार सिंपल है कि 13.7 से डिफरेंस है वस देखो यह फार्मूला क्या था 13.7 का डिफरेंसी तो है 13.7 और यहां माइनस साइन आएगा क्योंकि हम है माइनस होती है 13.7 के साथ क्योंकि इICOडियोट देख्राइशन आप वी का इस बेइसका डिफरेंस एव तो दिफरेंस किसमें ज्यादा होगा इसमें ज्यादा होगा तो यहीट यह फार्मूला आएगान मैं लिऑ aux कि यही तो आएगा है कि कि मौ और के साथ आप मॉल्स लगा देता हम है यह है तो यह जिला और यह अर्ट यह आएगा यह तो तुम्हे पता ही है डिफरेंस किसमें ज़्यादा है इत्वे कर सो को हीट आफ आईने जजेशन किसकी ज़्णा है इसकी तो लिय cheek almost और के ज्यादा होगा हाट 17 पीयिंच आप जानते हें जिसका के जिए ज्यादा होगा उसका प हो होगा तो इसका मतलब cn का पी ज्यादा होगा एक एस्टीक एसिड के डारेक्टरी प्रपोर्शनल होता है इसका मतलब एस्टीक एसिड का ज्यादा होगा स्टीन का तो बात समझ गया है यह देखो मैंने सब हीट आफ आइजेशन से प्योर एक्ट्वल में यदि फर्मो कमिश्टी में कोश्चन आएगा तो हीट आप आइजेशन देगा या इस तरह से हीट आफ न्यूट्लाइजेशन देगा किसकी वीक एसे तो कोश्चन को कैसे कर चलो आंगे बढ़े तुझे रदेखो एर इंथल्पी आप कमश्चन क्यों होती है कि अच्छा अच्छा लिखते है ना इंथल्पी आप कमश्चन अब देखो यार दोस्त इंथल्पी आप कमश्चन क्या होती है कैसे निकाली जाती है किसी को कहते हैं हीट आप कमश्चन अब हीट आप कमश्चन या इंथल्पी आप कमश्चन क्या होती है तो पहले तो डिफनीशन डिफनीशन क्या है आप सब को पता है क्या है तो टल कि एमाउन और और हीट यह यह भी एक्जो थर्मिक रियक्षन होती है टीच है रिलीज इन कमश्चन आप अब जरदेखो इसको कमश्चन कहा जाये या फिर को कमपलीट ओक्सिडेशन कहा जाये कभी कभी वह आपको फशाएगा कभी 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 आप देगा कभी complete oxidation नाम देदेगा और भी बर्न करने को यह कह देगा ठीक है कभी एलेक्टिकल अलेक्टिकल आर्ख में बर्न करने को कह देगा थी यह सब बात एक ही है यह सब बात एक ही है कंबश्चन ओफ वन मॉल ओप कि मपाउड बन करने में जो भी इनर्जी निगळी एक मोल कंपाउंड को बन करने जो भी इनर्जी निकले वो кабina का छोगी इस थाल्पी संथन ये आप कमशन फिक रीज़ सरी डेपनीसे पिसले सबस्य एक निकलति है तो हा reflection प्र Зंब दोनों काम होते हैं इनर्जी निकल भी सकती देनी पड़ सकती वहां एक्स्चेंज और लगा दो नइ तो बस रहीधान और रिलीज़ ब़की सब हमें निकल लाएं तो इनर्जी रिलीज सी देनी पढ़ा रही है रिक्वाइड दोनों चीज़े हो सकती है एक्षेंज बस एक मोल के लिए है तो डिफनीशन तो सारी आपको पहले से आती है तो टोटल एमाउंट आफ हीट रिलीज इन कंबर्शन और वन मोल आपे कंपाउंड जैसे यह इस बात को देखें यह मेथीन है मेथेन का मैंने कंबर्शन किया यह यह भी गैस यह भी गैस तो कंबर्शन किया तो क्या आया यह यह अब इस रियक्शन में जो भी हीट रिलीज हुई है अब बताओ मैं पूछो ही अपकंबर्शन क्या होगी यह हो जाएगी क्यों हो जाएगी क्योंकि एक मोल की कंबर्शन यह है और कंबर्शन का मतलब क्या होता है रियक्शन बिद एर कॉमशन का मतलब क्या है रियक्शन विद एयर या रियक्शन विद ओक्षीजन रियक्शन विद ओक्षीजन अब आपको कुछ बाते बता देते हैं उत्ट कॉछ वाली रियक्शन ना, खुद लिकनी पड़ कि अपने आप कि थे लिखनी पड़एगी याठ चेंशन हो जाएगी तुछ द्रा लिखना सिखाता हो कि कमश्चन की एक्सल लिखी कैसे जाता है। करद के रिस्पेक्ट में क्या बनाओ के यह वाटर है पर के रिस्पेक्ट में नहुंगे तो क्या बनाना है ठीक है यदि कही नाइट प्रोजन दिया है तो आप अनो भी बना सकते हो अनो भी बना सकते हो मगर इन जर्नल एक्षण आपको लिखनी पड़ेगी कि इस्ति करी रियक्षन आपको लिखनी पड़ेगी कैसे बताता हूं kanadraocol अ리ाते हैं मैंने चाह एक मोड यहीं थेयज़, इसकी कमबर्षसन एखे रियक्षन लिखके बताओ क्या बनेंगा sed तरह कि मिथम लिखके मताऊ कैसे होगा कैसी तरह है सब्सक्राइब एक के को धिकति हुआ पिच आलका अल्खलए इसकी कंबर्शन टीकनैट्सन सब्सक्राइब कर टो सुगे अधिक या हईडरोजन की कंबश्ण और के बता हौ है कैसे लिखोगे या कारबन ग्रेफद की सिंधी कंबश्ण रियक्षण लिख के लिख आप कैसे लिख particular yeah कारबन असाइड की पी अति इसलिक दृटी से देको इसमें क्या है कारबन तो कारबन की तक में क्या वाटर अब इसको बैलंस करें कूरी थरय में रियक्ष्ट्चन हमेस अ मैसे इसमें देखो क्रबन के रिस्पय्ट में बनाद हो गये के वाट में हाई रोग्य mesmo और दोम स्वाटर ओक्रिक्रेट ना था सिंचे लिए ृटटा यह को दो को हाइड통 गХण्रिजन डेट में ना दोगे वाटर और करिसक्यंट में डोगे सुचों कर सथी है इस हाइड्रोजन पाल्वन चैन्ट टो मुझत और बॉपर दो दिखना थैवाटर आएगी तो कोश्चों कोश्चों में जरूरत पड़ेगी हमें खुद कमबर्षन की एक्टन लिखनी पड़ेगी वह ऐसा कुद देगा लिकनी पड़ेगी तो पहले हमें आने तो चाहिए सबीत भाएंगे तो समझ कैसे लिखोगे carbon के respect में carbon dioxide hydrogen कहीं बर्न हो रहा है वो चाहिए जिस फर्म में लिखाओ तो वाटर सुलफर होगा तो एसो टू और नाइट्रोजन होगा तो एनो टू एनो यह सब आ सकते हैं मगर जनरली एनो टू लिखोगे और यह ऐसे लिखी जाती है अब कहानी को और आमें बढ़ाते हैं स्वरी यह क्या है इन थल्पी आफ रियक्षन इन थल्पी और रियक्षन इन तर्म आफ ही टॉप कमश्चन देखो इन थल्पी आप रियक्षन जो होती है वो मैंने हमेशा आपको यह बताईये है इन थल्पी आफ रोड़क्ष तक माइन थ इन थ अलपी स रिएक्ष टेंड ही तो पड़ाया तक अ tiene यह विझादी इंतल्पीा प्रोड़क को आप गौनिया इंतल्पी आप प्रोड़क्त-व और रहेड़ुख दिया न सब्रसूंद यदी रियक्त अमझ इंताल्पी आप लिएसर न सल्पी आपको यह तो मैं आपको यह सिखाया है कि इन्थल्पी और फॉर्मेशन और प्रोड़क्ट है कि नहीं बच्चों यह मैं अभी पीछे करके भी आया हूं पूर्शन कि ऐसे अब जरह देखो यदि इन्थल्पी आफ रियक्शन कि कमबर्शन के फार्म में लिखनी हो तो कैसे लिखते हैं ध्यान दीजिएगा मैं गलत नहीं लिख रहा हूं ठीक है ना बच्चे कभी कभी सोच सकते हैं कि हां सर से मिश्टेक हो गई होगी मिलब जल्दी में लिख दिया होगा और अब लिख भी देता हूं मैं मगर ध्यान अखना यह एकदम सही लिख जब इन्थल्पी आफ कमबर्शन के फार्म में हीट आफ रियक्शन लिखना होगा तो हमेशा ध्यान अखना रियक्टन माइनस प्रोड लिखना हो जब इन्थल्पी आफ रियक्शन यह हीट आफ रियक्शन इन टर्म आफ इन्थल्पी आफ रियक्शन यह हीट आफ रियक्शन इन टर्म आफ कमबर्शन लिखना हो तो रियक्टन माइनस प्रोड़क्ट लिखा जाता है तो रियक्टन माइनस प्रोड़क्ट लि इन्थल्पी आफ रियक्ट्सन इस मैथर से निकाल लए और इन्थल्पी कौम से यूज कर रहा हूं कॉंबर्शन वाली तो ध्यान नखना रियक्टेंट माइनस प्रोड़क्ट लिखा जाएगा इस बात को आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें गलती ना करें ठीक है अब कह जानी को और आगे बढ़ आतेते और क्या है और जिएगे को ही ट आपक मश्यन में रिए यद रहना ईग्यारनी जी यूज तो एक हं ऑरलोरी वो क्या हो योगय उसको बताते है झाल लास सबका हमें कम्बशन कराना परता है शयर हमें हमारे स्लीडर है उसमें कीया धरिये है हईड्रो यह बिजिए आइस आइसोगोरील всегда इस ऐसे आइट घ्थे क्रोपन कुपके हैं तो कमश्Zन करा रहा रहा है तो कमश्द्र द्म उसकी efficiency कितनी है तो उसकी efficiency को count करना ही काईलोरीफिक वैलू होता है काईलोरीफिक वैलू एक इंडेक्स है यह क्या करता है यह explain करता है कि फ्यूल कितना बैटर है ना काईलोरीफिक वैलू एक वैलू और फ्यूल ठीक है काईलोरीफिक वैलू आप फ्यूल काईलोरीफिक वैलू और फ्यूल यह क्या है क्यों की काईलोरीफिक वैलू है मतलब फ्यूल की efficiency को बताता है यह efficiency of fuel को explain करता है efficiency efficiency of fuel को, कैसे करता है, उसकी definition क्या है, तो मैं बताता हूँ, उसकी definition क्या है, total amount of heat release in combustion of, in combustion of one gram of fuel, या compound, ठीक है, या mixture of compound, एसा कुछ भी हूँ, तो जर देको, एन निक्टीर आप जूएँ, जा तेको, एसा कुछ भी हूँ, तो जर देको, एक ग्राम फ्यूल को बर्न करने से जितनी इनर्जी निकलती है वह कैलोरिफिक वैलू है मेरे दोस्त एक ग्राम फ्यूल को बर्न करने में जितनी इनर्जी निकलती है वह कैलोरिफिक तो एक ग्राम फ्यूल को बर्न करने में कितनी इनर्जी निकलेगी वह कैलोरिफिक वैलू हीट आफ कमबश्चन आफ मेथेन हमारे पास इतना है माइनस ठीक है 120 किलोजूल पर मोल एक मोल की दिया है वह ऐसे भी एक मोल बनाए है और वही बात किसी नहीं कहीं हीट आफ कमबश्चन आफ एथेन माइनस चार सुबीस किलोजूल पर मोल है तो बताओ दोनों में बैटर फ्यूल कौन है यह बैटर फ्यूल है यह बैटर फ्यूल है हमें फ्यूल एफिसियंसी का ओर लगाना है तो देखो कैसे निकालोगे एक मोल मेथेन को बर्न करोगे तो माइनस एक सो बीस किलो जूल इनर्जी निकलेगी इसका मतलब यहीं तो है इसका मतलब क्या है बाई किसी की इनर्जी निकलती जैसे इन्खल्पी आफ कंबर्शन इन्खल्पी आफ फार्मेशन इनका मतलब क्या है कि एक मोल कमपाउंड को बर्न करोगे तो कितनी इनर्जी निकलेगी 120 किलो जोल तो हम वैलू निकाल ले एक मोल मेथेन एक मोल मेथेन का मतलब 16 ग्राम मेथेन मालीकुलर वेट के बराबर को बर्न करते हो तो इनर्जी कितनी निकलती है 120 किलो जूल तो एक ग्राम को बर्न करोगे तो कितनी निकलेगी 120 divided by 16 kg कितनी निकलेगी अब इसी तरह जला एक ग्राम उसको बर्न करोगे तो एक मोल एथेन एक मोल एथेन मालीकुलर वेट यार दोस्कितना बताना 24 और छे कितना होता है 30 ग्राम मेथेन एथेन को बर्न करते हैं तो इनर्जी निकलती है इस माइनस 420 किलो जूल एक ग्राम को बर्न कर आओगे तो कितनी निकलेगी माइनस 420 किलो जूल divided by 30 अब देख लो वैलू छोटी कौन सी है बड़ी कौन सी है साइन जूज नहीं करना है साइन तो स्रीप एक्जो थर्मिक को बता रहा है ध्यान लखेगा कोई साइन पर मत जाए साइन तो एक्जो थर्मिक को बता रहा है तो मेरे दोस्त बताओ बड़ी वैलू कौन है तोला और बति दो करोगे यह वैलू बढ़िये ईंदे वैलू बढ़िए तो क्यालोरिफिक वैलू किसकी जदा है इसकी बैटर तूल कौन है ये तो फ्यूल इफिसीन झी जो है फ्यूल इफिसीयनसी इसकी ज्यादा Շसकी च्यादा बैट suffu two, it is this is in destroy है क्यों कि इसकीılar से यह बैटर फूल यह क्या है ल हुआ यह लिए टि है क्या है निद्ट हूल dream किर तो घंट से पूछा जाता है कौन बैटर ध्यूव थो ल हम कैसे निकालेंगे लिए हम 1 इस MR झेंचоп की बिका क्या कैलोरिफिक वैलू एक्वल टू जरा देके ही टॉप कंबर्शन डिवाइड बाइड बाइड माली कुलर वेट आप कंपाउन यह अगय है यह फारमुक्त से हमारी कैलोरिफिक वैलू निकलाते है कि कौन सा फ्यूल बैटर है कौन सा फ्यूल नहीं बैटर है और इसकी वैलू कैसे सब ग्राम से बता है एक ग्राम फ्यूल को बर्न करने में जितनी इनरजी निकल ति है एक ग्रान फ्यूल को बर्न करने में जितनी इनरजी निकलती है वही इनरजी केलोरीफिक वैलुउ बुली जाती है देखो हीटाइग्अ इस बात को discuss करो हीटाइग्ण इसमूराइट कातो है ही टॉप एटमाइजेशन अब देखना है यार ही टॉप एटमाइजेशन में क्या होता है कि यह क्या है और किस तरह से काम करते हैं ही टॉप एटमाइजेशन यह देखिए अब ज़र देखिए आर्बच्ट ही टॉप अटमाइजेशन का मतलब है ठीक है ज़र देखिए हम लोग क्या करते हैं टोटल amount of heat required to formation of two formation of one mole of one mole of atom atom he get heat minimum heat required to formation of one mole of atom in gaseous state by it's in standard standard state of molecule molecule oblique atom क्या मतलब हुआ इस बात का जरा गौर से बातों को समझेगा हमें क्या करना है एक mole atom को फार्म करना है जैसे यह देखो sodium है कि sodium का standard state कितना होता है एने solid अब एने solid से हम कहां तक जाएंगे एने गैस तक क्यों ही टाप अटमाइजेशन में कहां तक जाते हैं गैस तक जाते हैं तो जब आप उसको गैस तक जाते हो तो जड़ा देखो यह हुआ है तो यह क्या है ही टाप अटमाइजेशन अटम फार्म होगा जैसे hydrogen gas अब मैंने क्या किया hydrogen फार्म कर दिया यह यह तो यह reaction क्या है ही टाप अटमाइजेशन इसी तरह जड़ा इसको देखो इस तरह से आयोडीन गैस यह यह कहां से कहां तक जाना जड़ा दियानक्टीट कुछ तक्यूट इसके इस इस पराद में वो नेचर पर अग्जेशन करता है और कहां तक गैस्यस ड़क जाना है प्रॉसेस का मतलब समझना तो क्यूंकि प्रॉसेस के मतलब सही कोश्चिन आता है ठीक है कहां से कहां तक जाना है माली क्यूल या एक तम जो भी कुछ दिया है गौर समझें माली क्यूल या मेरे दोस्त एक टम जो भी कुछ दिया है ठीक है उसके नैचुरल इस नैचुरल स्टिय्ट से कहां तक जाओगे गैसी अक्तम कर गैसी इस समय रहे है इसका मतलब यह हब कि इधर वाला फिजिकल स्टेट तो हमें ti सब्सक्राइब यहीट माली अधिया हर आदम का अलगा लग तो डियम इस पालिटेट मेक सरे मगर वहीं पर क्या है वही पर इनर्ड गैस है पहले तो फार्म में प्रेशन या फिर हमारे पास hydrogen gas gas form में प्रेजंट है chlorine gas gas form में प्रेजंट है ब्रोमीन है liquid form में प्रेजंट है तो देहार नक्षेगा यह वाला state कुछ भी हो सकता है जैसे यह देखो ब्रोमीन के case में यह liquid से कहां यहां पर क्या है heat of atomization में इधर का physical state fix वहता है इधर का physical state nature पर डिपेंड करता है माली चूल के नेचर पर कि वह कैसा है और इस process में जो भी heat release होगी उसी को क्या कहोगे heat of atomization इस process में जो भी heat release होगी उसी को क्या कहोगे मेरे दोथ heat of atomization ठीक है तो यह देखो heat of atomization यह आई है किस तरह से हम heat of atomization को करते हैं जैसे यह देखो scl gas अब यह हमारा एक atom यह आगया और एक atom यह आगया यह आगया हमारी heat of atomization कि इस तरह है है यह जदी कोई molecule ब्रेक हुआ अब यहां पर एक नोट मारता हूँ जरा गौर से समझेगा कि गौर से क्या क्या बात है है इन केस आउफ मेटल अब हीट औफ एक माईजेशन इस एक वर टू इक वर टू हीट ओफ कि सब्लीमेशन है कि हीट आफ सब्लीमेशन बच्चों ने का कैसे सब यह क्या लिख रहे हो तो जरा इस बात को समझेगा कि यह कोई हमारे पास मैटल है सपोस्ट करो सोडियम है सोडियम का नैच्रल इस्टेट क्या है सोडियम सॉलिट कहां तक जाएगा दोस्ट सोडियम गैस तक जाएगा अब बताओ इस प्रॉसेश में जो हीट रिलीज हुई वो क्या है हीट आफ एक माईजी ठीक है अब जरा बताना इसकी सब्लीमेशन रियक्शन लिखो अना रियक् होगे है अधिवट्टो सेम रियक्शन जब मेरे दोस्ट रियक्सन सेम होगी तो इंथल्पी भी तेम ऊगी और फाइनल इस्टेट सेमें तो इंथल्पी भी तेम होगी क्योंकि वह इसका मतलब हम यह लिख सकते हैं यह बच्चों पेपर में कोश्चन आ चुका है ध्यान नश्येगा यह देख तो इसका मतलब क्या है हम ऐसा कर सकते हैं यह देखे हैं है हम ऐसा कर सकते हैं इस बाप का फोकस रखें चिया जा सकते हैं तो मैं तल्क मेंस में रजार्ट्र होती है मैटल के केस में ही टप एकमाइजेशन मेरे दोस्त क्या होती है क्वली मेंशन इनर्जी के बढ़ाबर होती है क्यों तुकि दोनों का प्रॉसेस से इन है अब आपका मन कर रहा होगा कि सर एक और नोड दे दो चलो देखो एक और नोड देता हो जरा देखिए या दे कोई ऐसा मालीकूल है जिसके पास एक बॉन्ड है उदर देखो शिंगल बॉन्ड कान्टेनिंग मालीकूल जिसके पास एक ही बॉन्ड होता है जैसे ये दिखते हैं हाइड़ोजन गैस से हाइड्रोज़न अक्तब 2021 है अब कि अब इसके पास एक ही बाउन रही है डिए आ दो बाउन तुह हाँ अब यहाँ अब यहां पर देछ लो मैं इसके पास भी ऐक ही बाउन है और द्छो बोन को तो नहीं है है तो आपने किया क्या होगा जब गैस से गैस में जा रहे हो जब आप गैस से गैस में जा रहे हो तो आपने क्या किया होगा आपने बॉन्ड को ब्रेक किया होगा तभी तो यह सिस्टम आया होगा इस प्रॉसेस को यदि मैं समझाओं तो आप क्या बताओगे इसर यह ऐसा थ और ऐसा आने में हमने क्या किया है हमने इस बॉन को ब्रेक कर दिया है ऐसे इस बॉन को इस तरह से ब्रेक कर दिया है तो यह यहां पर चेक करो कि हीड़ इट्माइजेशन जो है वो क्या हुई बॉन डी सोसीहेशन इनर्जी जो है वह भी कि आप अट्माइजेशन का डबल यह किसीने का कैसे का किसीने का कैसे कि वह इन वहाद आटम फाम हुए दो तो हीट आप एक मोल की होती है मैंने आपको ये बात पढ़ाई है कि जितनी भी इनर्जी होती है सब एक मोल की होती है दो मोल की कोई इनर्जी नहीं होती है इनर्जी मतलब डिफनीशन जो है वो एक मोल की लिए बॉन्ड एक मोल ब्रेक हो रहा है, चेक करो, एक मोल कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, यहाँ वन लिखा है न, तो एक मोल कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक होने में जो इनर्जी लगती है, वो बॉन्ड डिसोसियेशन इनर्जी है या बॉन्ड इंखलती है, बॉन्ड एक मोल ब्रेक हो रहा है मगर ऐटम दो मोल बनना है तो जो इनरजी निकलेगी वो बाउन्द डिसोसियेशन इनरजी होगी मगर याद इसको हीट आप अधमाईजेशन के टर्म में लिखा जाए तो वो दो मोल आटम की नरजी है तो बाउन्ड डिसोसियेशन इनरजी इकवल टू इन हुआ हीटा एक माई बात मुझे रहो यदि किसी के पास सिंगल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड वाले जितने भी माली कुलों में उनके बीच में हमेशा ये रिलेशन रहेगा इस बात को मैं अगले पेच पर साफ साफ लिख देता हूं जैसे आपको धेहन ना है यदि किसी के पास सिंगल बॉन्ड है तो बॉन्ड डिसोसियेशन इसोसियेशन इनर्जी इनर्जी बॉन डिसोसियेशन इनर्जी या मेरे दोश किया बॉन एंथल्पी बॉन इन्थल्पी इसके बराबर होगी 2 into heat of एक माइजेशन के बराबर होगी है तो इंटू ही टॉप एक माइजेशन मगर यह किसके लिए पढ़ाया है गौर तुद्यान ना सिंगल बॉन्ड वाले माली कूल के लिए जिसके पास सिंगल बॉन्ड हो यह देखो और फिजिकली स्टेट भी कहां हो गैस से गैस हो फिजिकल जोगी और जोबी इनर्जी देनी पड़ेगी वो सब का ही टाप इट्माइजेशन से इस तरह से रिलेटेड होती है तो हीट अप एक मेजिटर्ड वाट संदें डिपनिशन का है एक मोल ऐस्टम का फार्मेशन करना है डैसर इस्टेट इस से करना है उसके नैटुरल पांट उसके natural form तो इस process में जो भी energy release होगी और या जो भी energy देनी पड़ेगी वो सब क्या है heat of atomization Metal के case में heat of atomization, heat of sublimation आपस में बराबर होती है ठीक है single covalent compound gaseous malitude के case में इसको थोड़ा सा statement और अच्छा कर देता हूँ यहाँ पर पहले से gaseous लिख दूँगा तो आपको यह बात ध्यान नहींगे, gaseous molecule तो ज़र देखो, single bond containing gaseous molecule के case में bond dissociation energy या bond enthalpy two into heat of atomization के बराबर होती है ठीक है इतनी बात clear है इतनी बात clear है काई कोई दिक्कत की बात तो नहींगे कर लोगे अब देखो यार एक question देता हूँ इस question को करिएगा और बताईएगा कि answer क्या आएगा ठीक है देखिए heat of sublimation sublimation of given mali tool oblique atom ठीक है इस उन्होंने प्रॉसेस दे दिये ठीक है देखो मैं थोड़े से प्रॉसेस अलग तरह से लिख देता हूं यह देखिए ZN solid 2 ZN gas ठीक है प्लस X kilo joule heat release हुए फिर एक और प्रॉसेस है उसको जड़ा देख लिए इसके जड़ आई solid 2 आई गैस इसमें वाई किलो जूल इनर्जी देनी पर गए तिक अब कोश्चन क्या ज़रा सलेक्टर कि इन विच केस ही टॉफ एट माइजेशन और माली क्यूल उन्होंने चार आप संदिये थे माली क्यूल अबलिक एट्टम इस इपक्वर्टू ही टॉफ ही टॉफ सब्ली नेशन यह देख है कोश्चन यह है कोश्चन रा समझता है दो की मैंने सब्ली मेशन इनर्जी दिये ऐसे चार आप संद कोश्चन में दिये गए थे हमने दो दिये उन्होंने दो की सब्ली मेशन इनर्जी दिये और पूछ रहा है इन में से किस प्रॉसेज में हीट आफ एटमाईजेशन और हीट आफ सब्लीमेशन आपस में इक्वल है इन में से किस प्रॉसेज में हीट आफ एटमाईजेशन और हीट आफ सब्लीमेशन आपस में इक्वल होंगी तो ये बात अभी देको मैंने पढ़ाई है तो किस प्रॉसेज में इक्वल होंगी मेतल के केस में equal होंगी मतलब के में होगा आय में ऐसा होगा क्यों क्यों कि वहां पर मैटल है तो it of Ammerization और it of Sublimation यह सब्लीनेशन को आपस में क्या होती है इसके केसे में मैटल केसे में चूप क्रॉटेस सेंद नहीं को जो कि दोस्तों दो नो का प्रॉट से साथ से किस वजह से ऐसा होता है किस बात को समुझपारों अब कहानी को आगे बढ़ाए गया है अब हमारा मन कर रहा है कि हम किसी दूसरी हेडिंग से चले तो देखो नेक्ट नमबर की हेडिंग हमारी क्या है उस बात को सुरूगे कि बॉन्ड कि इन्थल्पी अब हम डिसकस करने जा रहा है बॉन्ड इन्थल्पी कि बॉन्थल्पी क्या होता है और किस तरह से काम करता है ठीक है तो जब बॉन्थल्पी क्या है इसको देखो किसी को आप चाहें तो यह भी लिख सकते है है हम इसी की है जीट अब है ऑट गन है दिस्टों सियंसें अ है इन हे की इद्टऊ और दिस्सी इसन अ अभी यह किस तरह से और किस तरह से काम करती है इस बाद पर हम लोग किस को अनुक इस पर डिसक्षान कर रहा है तो ज़रा देखो कैसे डिसक्षान करोगे ठीक है ध्यान दीक है अब क्या होता है बार्न डिसोचिएशन इनर्जी क्या है टोटल एमाउंट ओफ ही रिक्वाइड तू दिस्वाइशन ओफ दिसोचिएशन ओफ वन मॉल ओफ कोवलन बॉंड कोवलन बॉंड इन अब कीसे स्टेट में माली क्यूंड होना थीए गैस स्टेट दिस्वाइशन आप कोवलन बॉंड और फोवर्म and form gaseous atom अब जरह इस बात को discuss करेंगे कैसे चलती है देखो यह hydrogen gas है अब hydrogen gas को आप ऐसे लिख सकते हैं यह देखो अब इसको हम break कर रहे हैं इस तरह है तो जब यहार दोस्त इसको आप break करोगे तो यह आया अब जरह मेरे को बताना bond dissociation energy या bond enthalpy कितनी हुई कितने मोल कोवलेंड बॉन एक मोल है दो मोल है तीन मोल एक माली क्यूल में एक कोवलेंड बॉन और यहाँ पर एक माली क्यूल में एक कोवलेंड बॉन है तो यहाँ पर वनी तो लिखा है और एक मोल कोवलन बॉण पर इसका मतलब एक मोल पर बुरेक हो रहे हैं और एक एक मोल कोवलेंट बॉर्ण ब्रेक होने में जो भी हीट लगेगी उसी को क्या कहते होगे हीट और हीट ऑफ कि डिसोसियेशन या इसी को क्या कहते होगे बॉर्ण इंथल्पिश कि आप बोल दोंगे बच्चों बाण इंथल्पी तो एक मोल कोबलन बाउन को ब्रेक करने के लिए जो इनर्जी लगती है उसको बाउन इंथल्पी जाथ किसकी माली के लिए यह देखू हाइड्रोजन की बाउन इंथल्पी यह अब जैसे एक इग्जाम पर डालते हैं देख heat of reaction इतनी है, गौर समझेगा, plus 210 फिलोजी, find out, find out bond dissociation energy of chlorine, अब बताओ, bond dissociation energy का मतलब क्या हुआ, एक mole equivalent bond को break करने की energy, अब मेरे दोस्त बताना यहां कितना लिखा है, one लिखा है, और इसके पास bond भी कितने होंगे, one, एक molecule में एक bond होता है, यह देखा, एक molecule में कितना bond है, एक bond है, इसका मतलब यह process जो है, bond enthalpy का process तो लिखा है, गैस से कहां जा रहा है हो, गैस तक जा रहा है, गैस molecules से, गैस atom तक जाना है, तो जिस process की यह energy दे रहा है, एक्टोल में वो process क्या है, bond enthalpy वाला process है, देखिया, जिस process की वो energy दे रहा है, वो process reality में क्या है, bond enthalpy का प्रोसե्स तो है, यदि हम caso актив Fund posición गैस की बापन इनसे लिखें, इसका मतलब bond enthalpy of fluorine is equal to कितनी होगी plus 210 kJ 210 kJ क्यों होगी बास समझ रहो क्योंकि जिस reaction की उसने heat दी है reality में वो process ही bond enthalpy वाला process है तो जब दोस्त process सेम होगा तो enthalpy सेम होगी कि इसलिए bond enthalpy of CL2 कितनी आई यह बॉर्ण enthalpy of CL2 कितनी आई यह है question निकाल लोगे अब यहां पर एक note देता हूँ bond enthalpy की definition को आंगे बढ़ाबते हुए क्या note है जड़ा देखो यह भी कहीं पर एक molecule में एक से ज्यादा कोवेलेंट बॉण प्रेजेंट हो तो इफ मालीक्यूल कोंटेन्स अब जरह दो को यह दि किसी में एक से ज्यादा कोवेलेंट बॉण्ड है तो तो क्या होता है जड़ा देखो दैन फॉर्म से एवरेज बांड इंतल्पी तब क्या होगा तब हमें एवरेज बांड इंतल्पी मिलेगी एप्सुलूट वैलू नहीं मिलेगी तो नहीं मिलेगी इस बात को समझाता है यदि किसी में एक से ज़्यादा को वैलन बॉन्ड है किसी माली कूल में तो देखो जैसे यह मेथेन है यह देखो दोर से अब मैंने इसका पहला बॉन्ड ब्रेक किया यह आया हुआ है ए एसे है जब आपने इसका पहला बॉन्ड ब्रेक किया तो इन्थल्पिया आप र्यक्शन निकल के आई ett थी कि एच्वनन ओभी कैसी फाजटम करने जा रहा है कि जब मेरे दोस्ता दूसरा बॉन्ड ब्रेक करने जा ड़े निया है तो ही इस तरह है और इसमें जो इनर्जी निकली स्का नाम क्या रखता है क्या है अब है अग्शन और एस्टु बराबर होनी चाहिए की नहीं जबकि दोनों में दोनों 1 वांचे एक टि में सेम्सक्क्राइब रहा हो रहा हं यह दिखर बन फोरी फिर मैंने अलगार तियों लिख रख़ती है क्योंकि प्रिशते wł的िष बीप हो लिखते हैं और यहां फ्री रेडिकल से फ्री रेडिकल में जा रहे हो तो जब इनीशियल और फाइनल इस्टेट सेम नहीं है तो इन्थल्पी क्यों से मूगी इनीशियल और फाइनल इस्टेट सेम नहीं है इन्थल्पी क्यों से मूगी काम वही कर रहे हो मगर अलग अलग अना बात समझ सब्क्राइब क्यों दूसी तरह से कैसे यह मालीक्यूल न्यूट्रल है और यह मालीक्यूल प्रिरेटकल है यह पर już कहने एक इनolds करना क्यों चाहेंगा तो ज्रॉब्द हेस आने पर रही होगी और यह पर अजलदी बाद चरब गयाए एक प्रोसेस फिरी रेडिकल से फीरेषिकल चैनल दूसरा प्रोसेस को अलग लगाए तो इन्थल् Bj alagla adi अब और लूँ आज हோ अब इसी तरह से मैंने दोस्त क्या किया नेच्ट नंबर को बिप्रेइख कर दिया जब आप नेट्स नमबर का बाउन ब्रेक करते हो तो यह सिचुएशन आगई यह सिचुएशन जब आई यह देखो यह सिचुएशन आ गई इसकी इंथल्पी कितनी आ गई यह अब लास्ट एंफाइनल आपने एक और बाउन ब्रेक कर दिया तो हमारे पास आगया कार्बन गैस और प्लस हाइड्रोजन गैस अब इसकी इंथल्पी कितनी आ गई मेरे दोस्त यह अब बपाऊ जड़ा आपने टोटल कितने बाउन ब्रेक किये आपने टोटल चार बाउन ब्रेक किये तो यदि इस रियक्शन को एक साथ लिखा जाये तो इसे लिखो गए ना यार यह यह दिए आप अब इस पूरे प्रोसेस की इंथल्पी कैसे निकालोगे बताऊ एक साथ चार बॉन ब्रेक होने कोवलोन ब्रेक नहीं हुआ है लिए कि नहीं है माली क्यूतय कर जाएगा यह इससे क सब्सक्राइब को मैस किसारे साल करो जिसका मनों जिस्ते डिवाइड करो बस रिजल्टेंट आंसर से माना चाहिए हमें इस इक्वेशन की इनर्जी चाहिए अब इस इक्वेशन की इनर्जी कैसे आएगी इसको इससे कठ हो जाएगा यह इससे कठ हो जाएगा तो यही बचेगा और इसकी वैलू कितनी आजाएगी जब आप equation का सम कर रहा हो तो इनर्जी कभी समोर जाएगा यह देखें कि इतनी इनर्जी आई इंथल्पी आप रियक्षन कि इस रियक्षन के इंथल्पी कितनी आई दोस्त इतनी आई इतनी आई कि नहीं आई अप इसमें जड़ा निकालो बॉर्ण इंथल्पी किसी ने मेरे से पूछा सौरी कि किसी ने मेरे से पूछा बॉर्ण इंथल्पी और सी एच बॉर्ण इन इन मेथेन बताओ कितनी आएगी तो मैंने लिखा एच वन एच टू एच थ्री एच पोर डिवाइड़ बाइड बाइब पॉर्ट बच्चोने का कैसे वह इस तरह से लिखा वन मॉल मेथेन कंटेंज को और मॉर्ण कि छ बॉन है कि नहीं एक मेल मेथेन में कितने च बॉन है और मॉल आपने जूर्य असल निकाली है जर्द एक मॉल माली क्यूब लिखा है एक मॉल लिखा है एक मॉल माली तूल में होने कीFlipi है माली क्तनेफ posth Town 엗 माली क्योण में चरव बान है तो एक मोल माली क्यों में कितने ब 온 ऊर एक कोल मले कि तिलमे फोर मोल बॉन हो पप बॉन इंधलपी तो एक low कि एन चार मोल bond की bond in thalp is का मजब इतना आई है H1 H2 H3 H4 तो पर mol CH bond कितनी होगी divided by 4 है कि नहीं 4 mol CH bond पे break होने की energy है H1 plus H2 plus H3 plus H4 तो यह क्या है अब ज़र बता वह वैलू average है यह नहीं जो value निकल के आई है वो तो किसी की थी नहीं किप करो average bond in thalp तो ध्यान नखना यादि किसी के पास एक से ज़्यादा covalent bond है तो वह हमेशा absolute value नहीं होगी उनका average होगा उन सभी का क्या होगा average होगा यह देखती है सौरी यह देखती है इस bond को break करने में h1 लगी थी इसमें त्री इसमें आच इसमें है इसमें इसको निकल काया इसको मेने चार से डिवाइड किया चार से डिवाइड क्यों किया कि इसमें 4 मोल कोवेलेंड मॉन्ड है और मेरे दोस्तों बाउन सल्पी की डिफिनिसन एक मूल के लिए तो चार्च डिवाइट तो यह क्या हो गया एवरेज तो यह दि किसी माली क्यूल में एक से ज्यादा बॉन्ड होते हैं तो आवरेज आता है चाहे सेम बॉन्ड क्यों नह हो जैसे मेथेन में सारे बॉन्ड से मैं फिर भी वह एवरेज है ठीक और इंथल्पी आउल्वेज ध्यान लखेगा गयाइट फेस प्रेस तक जाना है कि मैं चाहो तो लिख दू बॉन्ड इंथल्पी में यह बात ध्यान लखिएगा कहां से कहां तक जाना है गैस माली आइकम तक जाते हैं ऐसे तो बॉन्ड इंथल्पी की डिपनीशन सब्द में आए ठीक है एक मोल पोवलेंड बॉन्ड को ब्रेक करने में जो इनर्जी लगती है वो बॉनिंथल्पी है प्रॉसेज में हमेसा इनर्जी देनी पड़ेगी तुकि तुम बॉन्ड को ब्रेक कर और वो कैसी होगी गैस मालीकूल से गैस एकम तक जाना यदि किसी मालीकूल के पास एक बॉन्ड है तो एप्सुलूट बॉन्ड इंसल्पी आएगी यदि एक से ज्यादा बॉन्ड है तो मेरे दोस्त क्या होगा वो वो एवरेज है ठीक इतनी बात हम लोगों ने समझाई है अब नेक्स नंबर पॉइंट उसको जराफ अच्छे से समझेए तो थीके ना कि नेक्स नंबर पॉइंट हमारा क्या है देखिए नेक्स नंबर पॉइंट क्या है तो हीट और कि रियक्षण अ इन टर्म ओप बॉण इन थल्पी के टर्म में हीट आप रियक्षण कैसे लिखोगे अब हम लोग यह डिसकस करने जाए है हीट आप रियक्षण इन टर्म आप बॉण इन थल्पी तो जरा देखो कैसा होता है डेल्टा एच रियक्षण इक्वल टू बॉण इन थल्पी ओफ रियक्टेंट माइनस बॉण इन थल्पी ओफ प्रोड़ अब इस बात को जरा गौर से समझे है देखो दो जगए पे मैंने रियक्टेंट माइनस प्रोड़क्ट पढ़ाया है एक बॉण इंखल्पी की केस में और एक कमबश्चन की केस में बाकि सभी जगए प्रोड़क्ट माइनस रियक्टेंट है दो जगए पे रियक्टेंट माइनस प्रोड़क्ट होता है एक बॉण इंखल्पी के केस में और दूसरा दोस्ट इटाफ कमबश्चन की केस में तो इस बात को ध्यान अकना जैसे गलती ना होने पाए इसी वज़ए से मैंने इसको ब्रैक्टेट के अंदर भी डाल दिया है और आप कहें तो इसको इंपॉर्टेंट भी कर दो कि हाँ यार यह इंपॉर्टेंट भी है यह देखें तो इस बात का आप बिसेज ध्यान लगते हैं यह जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है ठीक है क्या लिखा है रियक्टेंट माइनस प्रोड़क्ट जब हम इसके कोश आई है की नहीं टीडिए । करते हैं अब इसके जरा कोशन देखे यह दो शरय कोशन आच्छा यह कुर्शन नहीं यह कोशन तो हम पीछे करा चुप है मैं कि किलिए हैं रखके बिच्चों किसे को इसके बार इंथलपी कोश्कैं को थिचे आलए को में लोग करते हैं यहां ते बहुब को कि कि और विखो यह ने पूछाग में देखो क्या लिखा है the bond inthropy bond energy of H-H bond O double bond or OH bond एंटिक है respectively देनो डेल्ट काभ रियक्षान से उसने क्या किया है बन इन्फल्पी दी है बन इन्फल्पी KIS की किस की दी है देखो किस की दी है Move in상्मी of H-H and dan टिरू इस्मी गयग तरiva 입 एन्फिस्टाइब जाए मैंन involve किलो कैलोरी फर मॉल कि फिर बॉन इंथल्पी किसकी दी है oh double bond को मतलब 2 bond की एक साथ double bond को ब्रेक करने की इनर्जी है 120 किलो कैलोरी फिर मॉल फिर दी है OH Bbands की B disputt 82 सो 20 वे सिलो कैलोरी पर मोल हम लोग ने का ठीक है अब मुठार एस Rpm की इस हीट आप रियक्षन पर ये कउंट करो ये ये रियक्सन हम लोग के लिए लिए लिख दिये है आज अब इसकी हीट आप रियक्शन का रा है काउंट करो तो यार हम लोग ने काटांट कर देंगे इसमें क्या है जर बताओ इसकी इसकी हीट अप रियक्शन पूछ रहा है आपको गिवन क्या है तो चिए बाँन इन्थलपी reaction born enthalpy के टर्म में लिखी जाए तो आप क्या लिखिएगा reactant minus product लिखिएगा है कि नहीं यही तो अभी आप लोगो ने पढ़ाया था ना मेरे को यार अब आप लोग जब बत पढ़ा रहा हो तो मैं गलत कैसे कर सकता हो तो मैंने लिख दिया अब इसकी value निकालो जरा देखो कैस लिखेंगे तो हीट आप reaction अ एक पोल्ट वान वान इंठल्पी ओ रियक्सन जरा बताना सुरी कितने बाण्न है दो वाई एक मोल की इनर्जी बाण इंठल्पी एक मोल की डिफिनीशन है और यहां कितने मोल बाण नहीं दो मूल एक मालीकूल में एक मोल बाण दो मालीकूल म प्लस है एक मालीकूल नैं कितन सुपंने डबल बाण है दो हो डायरेक्ट डबल बाण्द कीपने की इनलजी देरा है गरेक्ट डबल इसमां नहीं को तूरी थर्मों कमेश्क्टी ने रियक्षन वालेंस को इता denn? कोई कोई प्रापर्ट्टी इन्सयर्मकॉजन कर वह इंपिछ प्रॉपर्टी जो ना चाहिए अब कोई इंस्कान वाते ना य à तो खाना तो है इंगाने तो खाए गई खाए गई उसी तरह से इंग प्रॉपर्टी एंग थर्मों कमस्टी चल रही है तो रिएक्टन तो बैलन्स होनी चाहिए बाकि सारी पॉइंट याद रखो ठीक है कि क्या रियक्टन माइनस प्रोड़क्ट लिखना है जब इंथल्पी स्थी का केड़ी या सुर्ब तो रिखन की तो अपर एकशन बैसे यहा कितने है मोल डॉक्त पहलिए नेटर्जी हुडप ऑप्रणों रियंग्र्यक्ट लगाया थीघ्ट अब प्रोड़क्ट लिख हो फोड़क्ट अच्छी समझ आण डिएगा और encyclicalatin uh bond स्वाइट है कि एक को स्टिया बड़ी है कि अधुक्belकर में होता है कि तूफर पर दो नहीं है अब आप कितने कृषल दो एक वाटर में दो है ठीक है और दो बाटर में कितने हो मे सारेक मॉल कि दिया और यहां पर कितने मनंना पूर मोल का फूर into bond enthalpy of OH bond समझ में आई कैसे किया तो अरे बैया bond enthalpy होती है एक moule bond की होती है और यहां product के पास कितने moule bond है चार moule bond है कैसे 4 moule bond है आप सभी को पता है कि यार यहां पर क्या क्या होगा ठीक है water ऐसा होता है एक molecule में दो कोवलेंट बॉल है, दो मोल में चार होंगे, अब सबकी वैलू डालो, तो जब हम सबकी वैलू डालेंगे, तुछरा देखो क्या आएगा, यह हुआ, टू इंटू 105 प्लस 1 इंटू 120 माइनस 4 इंटू 220 अब सॉल करो, तो जब आप इसको इसको सॉल करोंगे, तो जब आप इसको सॉल करोंगे, तो डिल्टा एच आप रियक्शन, कितना आया दोस्ट, इन सब को करो, तो 210 और 210 और 120, 310 और 330, माइनस, यह कितना हुआ, 8, 8, 0, तो वैलू कितनी आ गई मेरे दोस्ट, माइनस, 0, 5, 5, यह वैलू आगे, किसमें, किलो कैलोरी, माइनस, 550, 0, किलो कैलोरी, ऐसा कोई आंसर है, यह देखो, आंसर है, यह आंसर है, तो जब भी कहीं पर, बॉन इन्थल्पी का केस होगा, तो हम लोग इस तरह से कोश्चन को करेंगे, बॉन इन्थल्पी वाला फार्मूला लगाएंगे, देखो, यह फार्मूला हम लोग ने बॉन इन्थल्पी वाला चिपका है, क्या हो? बॉन इन्थल्पी वाला हम लोग ने फार्मूला चिपका है, क्या चिपका है, रियक्टन माइनस प्रोड़क है, और कोश्चन को आँगे बहाद, तो जब भी कहीं आर दोस्त अपने को कोश्चन करना होगा, तो इस तरह से कोश्चन को करेंगे, ठीके कि नहीं, इस तरह से क् last night कॉर्ण कांसी इन्थाप्य इस टॉस्क्राइब, इन्थाप्यव इन्थाप्य मी बढया है, डेकिए इन्थाप्य मैं लॉड प्रोड़ेम घया है, बजल्म आइं को कि वितलव। तॉसरी इस मिट्सक्राइब, खिञे और आच च्योंक dhस टूसरण लॉसरी भी कुज एक साथ डिस्कस करते हैं एक एक करके इनको समझेए देखो सबसे पहली बात करते हैं इन्थल्पी ओफ या हीट ओफ फूजन दोस्ट हीट ओफ फ्यूजन क्या होगी और कैसे काम करेगी इस पुजरा समझेए करना क्या होता है यह सब एक करो इनमे कोई आप इस डांजिसन होज रहा है वह किसमें जा रहा है वह जा temperature पे जाता है at melting point solid से liquid में जाओगे तो melting point पे जाओगे ना तो बस process को देख लो और एक मोल को करा दो सारी definition एक मोल के लिए है तो यदि कोई मेरे से definition पूछे का तो क्या लिखूँगा देखो one mole sorry heat heat required to two conversion of one mole solid into into its liquid state at its melting point उसी के melting point और इस प्रॉसेस में जो energy निकलेगी उसी को हम heat up enthalpy up fusion कहते हैं energy निकलेगी क्या मथब देनी पड़ेगी क्यों solid से liquid जाओगे तो energy देनी पड़ेगी तो देखो जब हम कहीं पर solid से liquid जाएंगे तो हमें जो energy देनी पड़ेगी वह heat up fusion हो यह है एस ठीक है process समझ गया है कि वह क्या होगी heat up fusion होगी इसके अब इसी के बाद आ जाओ कि तोरी कि इसी के बाद point number two heat of vaporization या enthalpy of vaporization अब enthalpy of vaporization की बात करते हैं इसको आप सबको पता है यह भी एक phase transition है phase transition में कहां जाते हैं लिक्विड से वैपर है वैपर कह लो या गैस के लिए at boiling point of liquid liquid के boiling point अब इसी process को फिर से बोल दो एक mol के लिए एक mol के लिए कैसे बोलोगे तो जड़ा बताओ एक mol के लिए कैसे बोलोगे तो बस वही बार-बार लिखना होता है टोटल amount of heat required to conversion of one mole of liquid one mole of liquid और दोस्त कहां तक जाएगा इन्टू वैपर है एट एट वालेग तो फिक है कि नहीं तो जब कोई मालीक्यूल है लिक्विड से गैस फेज में जाएगा तो उस समय जितना भी इंथल्पी चेंज होगा वो इंथल्पी आप वैपराइजेशन होगा ठीक है और उसकी वैलू कितनी आएगी यह आएगी अब थर्ड इंथल्पी आप सब्लीमेशन इंथल्पी आप सब्लीमेशन कितनी होगी उसको देख लेते हैं देखो इंथल्पी आप सब्लीमेशन की बात करते हूं कि तो इंथल्पी आप सब्लीमेशन में क्या होता है आपको पता है इससब्लीमेशन का मतलब चाहता है सॉलिट से लेके गाएस में जाना सबलीदिफ है डिरेक सॉलिट से गैस ते डिरेक सॉलिट में सॉलिट से गेस में जाना जो प्रसन क्या बना होगे देखा है यही कि न आमाउन्ट ऑफ कि झीड रिक्वाइड to conversion of one mole, call it, into gas phase, into gaseous phase or state. तो आप जिला देखो अब आप क्या कह रहो हो अब आप कह रहे हो गोर्ट देखेगा। हम कर है हम जा रहा है एक पॉलिड से, इसमें गया से ऐसे अनर्जी और इसकी जो इनर्जी है वो क्या है ? जो भी इनर्जी देनी पड़ेगी या जो भी इनर्जी मिलेगी वैसे तो मिलेगी वो क्या है इन्थल्पी और सब्ली में अब जरह मेरे को बताना बच्चों इस प्रॉसेस को यह दि मैं दो इस्टेप में करूं तो पहले मैं सॉलिड से लिक्विड चला जाऊंगा ऐसे फिर लिक्विड से गैस चला जाओं तो आपको कोई प्रॉब्ल्म फॉलिज से लिक्विड जाना क्या है इनठल्पी ऑफी उफीजन अ लिकransia सॉलीड जाना क्या है इनठल्पी ऑफ वैपराइजिएशन और डायरेक्ट तो रट्सलिड से लिकुड जाना Desert तो है इन्तलपि ऑप सब लीम है कोिंप एक फ़ंसन तो एक ane沿टिर्प में जाओ यह घ्रिस्ट्यफ में जाऊंसी वैलू सेम रहे तो यहाँ से हहां तक जादी हम डायरेक्ट एक चिप में जाते हैं जिसको आप क्या बोलते हो हो सब हुप छबी मेशन जिसको आप क्या वोलते हो सब्लीमेशन यदि हम डारेक्ट एक इस चैप में जाते एं तो इनर्जी इतनी ही आती है मिवह औरर यदि मैं 2 इस ट्रिप में जाता हूँ पहले fusion कि और वैपराइजरशेशन सिरान है तो इनर्जी कितनी आती है है आए कि अब इतनी आती है इसका मतलब क्या है हम ऐसा लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं कि नहीं है कि इंसल्पी आप सब्ली मेशन जो होगी इंसल्पी और फ्यूजन और इंसल्पी आप वैपराइजेशन के समके इक्वल होगी सब्सक्राइब तक इसने तो पड़ा रहा हूं यह बात यार सॉलिट से गाईस में एक साथ एक यह बार में चले जाओ डारेक्ट है इनीसरो फाइनल से मैं इस था से डायर व्हग डेस में गाए इनफ़्पी में इसका पहले फुरिप गए नडित्तर फिर फिर इगे फिर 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 थे मत्षे मुंसे कि तो पहले इसकी इत कि इसका in फर्फी इन दोनों के संगे बराबर होगा तो इसका मतलब इसका मतलब इसके दिनों में एक बात तो तुम्हां समय में आई होगी अच्छे से क्या यह जो इन्फल्टी एम अब जो इस्टेट वंसन है यह एक हतियार की तरह काम करती है जो कहीं पर भी चल जाता है कोई इस्टेट वंसन है यह बहुत बड़ी बात इसको तुम ध्यान लखना फर्मो डाइनिमिक्स में बहुत अच्छे से काम करना इसको समझे इस पर कोश्चन भी आते हैं कभी कभी क्या होता है वह वैपराइजेशन इनर्जी देते हैं तीक है और फ्यूजन इनर्जी देते हैं सब्ली मेंशन पूछ लेते हैं वह लोग इसी तरह से निकाल लें है कर लोगे अब जर देखिया है इस पर कोश्चन हम लोग अभी करेंगे मगर पहले थोड़ा का पढ़नेते हैं अब नेक्स्ट हैडिंग हमारी क्या है नेस्ट हैडिंग है दोस्ट इन्थल्पी और गौर्ट देखिएगा इन्थल्पी आफ सलूशन इन्थल्पी आफ डाइलूशन और इन्थल्पी ओव हाईड्रेशन हीर हम तीन इन्थल्पी एक साथ प्लाओ रहा है कि अब क्र्ण है फिर तीन इन्थल्पी एक साथ पrd AG कौन कौन सी है ज़्टह देकों जो एक दूसरे से रिलेटेट होती ह। एक साथ पढ़ लेते हैं इन थल्पी आप सलूशन इन थल्पी आप डालूशन और इन थल्पी आप फाइड इस यह अब इन तीनों में डिफ्रेंस क्या है और यह क्या होती है इसको एक्प्लेंड करते हूं देखो यह हमारे पास एक कंटीनर है ठीक है और इसमें हमारे पास पढ़ा क्या है इसमें हमारे पास पढ़ा है कौपर सल्पेड ऐसे इसमें क्या पढ़ा है दोस्तों कौपर सल्पेड अब सबको पता है कि यदि कौपर सल्पेड को पांच वाटर मालीक्यूल मिल जाए ऐसे तो वह इस तरह से हाइड्रेटेड फॉर्म बना लेता है ऐसा क्यों यह पर यह तैसा लैवमव ऑफ अब फ्रूल्पेड और यहां तक क्या प्रॉसेस क्या हुआ या राउजगश से इस जगए के प्रॉसेस को कहते हैं है हाइड्रेशन का मतलब होता है जब कोई भी मालीक्यूल वाटर का किस्टलाइजेशन करता है तो यदि हमसे कहा गया कि यहां पर वाटर डालो तो हम कितने वाटर डालेंगे कि हम यहां पर पांच माली इखुलाब वाटर ढलें इसे एफ कर लिए और यहीं पांच माली क्यूल वाटर के डालोगे तो स्रिवित इतना सी सा काम होगा मतलब आप उतने वाटर माली क्यूल डाल गाए हो जितने से सिरिफ किश्टलाइजेस्टन हो सकता है जितने से दोव्द क्या हो सकता है। स Goo सकता है उतने वातर माली क्यूल ळाले हो मतलब आप जानते हैं कि फिस्ट Autumn ऑन इस चाहिको हम नाम देते हैं क्या baggage इतनी बाथ संपर्म है कि हाईड्रेशन में हम सृफ उतने माली क्यूल डालते हैं जिससे हो हाइड्रेट हो जाए, अच्छा, अब कहानी को और आने बाद गूँ है, जब मैंने यह बाद की, तो किसी को मज़ा नहीं आया, किसी ने क्या किया, बच्चे तो जानते ही हो शरारती होते, एक बच्चा दोड़ के आया, और इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया, कि यह कौपर सल्फेड इसमें और पानी मिला दिया है ऐसे कि कितना पानी मिला दिया सौ माली क्यूल मिला दिये सौ माली क्यूल और वाटर म बच्चे को थो क्या कह सकते हैं उसने क्या किए सव माली क्यूल आप वाटर मिला दिये सौ माली क्यूल का किस्टलाइजेशन होगा जो पेरस सलफेट होता है कि वो किस्टलाइजेशन सिर्फ पांच के साथ करता है वाउ इसमेद अब तुम आप हमने क्या कर दिया है इसको डाइलूट कर दिया हैael तरफ locks mm छूल किस्ट्लाइजेसन फॉर्म में नहीं है क्या व impीश्ग के श्odor हो रहरे सुथər टायशन फाम में कितने सिर्फ पांच मतलब यह ज़िए रेजिए इसली आप कि उसलाइजेसन फॉर्म में सरफ पांच वह का पाइटि जो एंड है वो सिर्फicion पांच है किस्टलाइजेशन को ही आप कहते हो हाइड्रेशन और बच्चों यहां से लेके यहां तक पार्ट यह जो पार्ट है यह पार्ट हुआ डायलूशन का मतलब होता है किस्टलाइजेशन से ज्यादा वाटर मिलाना तो बच्चों को आप जानते ही हो उन्हें थोड़ी और बदमासी की और बदमासी करके क्या किया यह देखो अब क्या काम कर रहा है जगह नहीं है जगह बना लेते हैं एक मेंट यह 100 माली कूल जो है वो कहीं और लिख जेते हैं है कि नहीं बच्चों पहले यहां फिगर बना लेता है अब क्या किया किसी बच्चे ने अब किसी बच्चे ने यह किया कि इस पे कॉपर सुल्फेट था ठीक है अब इस पर इन्फनाइट नंबर आप वाटर माली क्यों डाल दिये इतने इन्फनाइट नंबर आप वाटर माली मतलब बहुत जादा आप इन्फनाइट एक इन्फनाइट नंबर ओव वाटर इन्फनाइट नंबर आप वाटर को कहा जाता है क्या कि शलूशन और इसमें कितने डाले थे आपने सव वाटर माली कि कुछ एमाउंट में वाटर मिलाने को कहा जाता है डायलूशन और सिर्फ उतने डालो जितने जरूरत है किस्ट्लाइजेशन के लिए तो उसको कहा जाता है हाइड्रेशन तो जरा इस बात को समझें अब अब जरा समझें यहां तक क्या हो चुका था डायलूशन हो चुका था अब इसके आंगे अगले पेच पे कराते हैं अगले पेच पे क्या है जरा समझें अब इसके बाद कि यदि कोई ऐसा कर दें कि कॉपर सलफेट है इन पे इंपनाइट इंपनाइट का मतलब होता लार्ज नंबर आव वाटर मालीक्यूल का एडिशन अब इंपनाइट वैलू तो का मतलब क्या है इंपनाइट वैलू का मतलब है वेरी लार्ज अब वेरी लार्ज नम्मर आव वाटर मालीक्यूल जैसे मालोग दो हजार पांच जार दस जार बीच जार वाटर मालीक्यूल कोई इसमें एड कर दे तो हम इसको ऐसे दिखा देते हैं देखो यह वे आप रिप्रजेंटेशन है इसका मतलब यह नहीं है कि दो हजार मालीक्यूल का किस्टलाइजेशन हुआ है किस्टलाइजेशन तो वह उन्हीं पांच का करेगा मतलब रियल्टी में यह ऐसे है कि यह पांच फिर यह 95 और फिर यह अब देखो मैं बताना क्या चाहिए रहा हूं अब जड़ा गौर समझ है जब स्रिप 5MALCůL एड़ हुए तो यह हुआ जाकर हाइड्रेशन क्यों जितने मालीकूल किस्टलाइजेशन में यूज होते है यदि आपने उतने डाल लगते हैं तो हाइड्रेशन यदि आपने थोड़ा और डाल दिया यहां से यहां तक तो ये प्रॉसेस कहा जाता है dilution, dilution का मतलोओता lubting amount में water मिलाना वो limiting amount के mems क्या है? limiting amount में water का मिलाना लिम्टिंग एमाउंट में वाटर मिलाना ठीक है? लिम्टिंग एमाउंट में वाटर का एडिशन वाटर एडिशन मगर ये एडिशन क्या हो? किस्टलाइजेशन से जदा हो अब यही काम जब आप इंफनाइट लेबल पे कर देते हो मिलाते चले जाते हो मिलाते चले जाते हो मतलब कुछ ऐसा यहां से लेके यहां तक का प्रॉसेस यह क्या है डायू सलूशन मतलब सलूशन क्या होता है? इंफनाइट एमाउंट में या बहुत लार्ज नमबर में यह जब बहुत लार्ज नमबर में वाटर एड़ कर दोगे तो वो सलूशन होता है तो किस्ट्लाइजेसन डायूशन और सलूशन तीनों में डिफरेंस मतलब सिर्फ उतने मालीकूल डालो जितने का किस्ट्लाइजेसन होना है तो किस्ट्लाइजेसन उसके दो चार बीस इसा अब इन समय जो भी इत रिल्इज होगी वह सब किस्ट्लाइजेसन में तो ही वह हीट आप किस्ट्लाइजेसन हो गई एकी म मोल इक पुल कखर आओगे हो गई और ही रिलेज हुई वह इंखल्पी आप सलूशन हो गई अब जरा बताइए कि एक में अब इस बात को थोड़ा सा और आंगे बढ़ाते हैं और आप से कोष्चन भी टलब करते हैं मतलब पूछते हैं जो कोश्चन पूशना मैं चाहता हूँ वो यह है क्या है जला ध्यान दिजे क्या हम कॉपर सलफेट हंड्रेड को ऐसा लिख सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों हंड्रेड वाटर को कॉपर सलफेट 95 वाटर प्लस कॉपर सलफेट 5 वाटर ऐसे ऐसा लिख सकते हो ना बिलकुल लिख सकते हो इसका मतलब हीट आफ हाइड्रेशन भी आप निकाल सकते हो कि हीट आफ किस्टलाइजेशन क्या है कैसे जरा गौर से समझो यदि 95 वाली हीट को 100 में माइनस कर दें तो यह आ जाएगा कि नहीं तो इसका मतलब हीट आफ किस्टलाइजेशन कहीं पूछी जाए तो यह साली इंफॉर्मेशन आपको दी जाएंगी यह सभी इंफॉर्मेशन में बस आपको कुछ नहीं करना है ठीक है हीट आफ हाइड्रेशन कर देंट नहीं हाइनस ही अफ का इस हुर्मिशन आफ हाइड्रेशन आफ भी कौनएंटि फाइफ मालीघ तो क्या आ जाएगी ए थान नकना इस तरह के पूंसर में पूछेगा हन्ट की देगा नाइंटि फाइब की देगा और ईस एसे कर देना ऑफ चलो अब हम लोग next heading पे चलते हैं देखिए next heading है हमारी क्या bum calorie meter को जड़ा देख लो आप सब लोग क्या होता है मैंने पहले से इतले बना के रखता है देखो bum calorie meter से क्या करते हैं किसी भी hydrocarbon को burn करते हैं यह जो burn हो रहा है यह वाला hydrocarbon किसी hydrocarbon को burn करते हैं तो वो कितनी हीट निकालता है यह निकाला जाता है bum calorie meter के तो उसमें होता क्या है देखो पहले एक बहुत बड़ा इंसुलेटर यह पहले बहुत बड़ा conductor का box लेते हैं उसके अंदर एक जो यह green color का देख रहा है इसको bum calorie meter बोलते हैं यह ग्रीन वाला conductor होता है अब यह जो तार लगे हैं इनसे हम voltage देके इसको burn करते हैं तो burn करने पर जो energy निकलती है बग उसको ही count करना होता है किसी को कहा जाता है bum calorie meter यह एक instrument है जिस method से हम इसको count करते हैं तो कितनी आती है तो जड़ा देखना डेल्टा यू इक्वल टू निकल के आती है देखो heat capacity आप calorie meter heat capacity of calorie meter into delta T into प्यारे बच्चो molecular weight of compound divided by mass of organic compound जिसको आप क्या कर रहे हो burn करा रहे हो organic compound तो जड़ा इस बात को समझे कितनी वैलू आएगी डेल्टा यू इक्वल टू heat capacity of calorie meter into delta T into molecular weight of compound upon mass of organic compound delta T क्या है जब तुमने इसको burn किया जो temperature increase हुआ है वो इसे निकाल होगे आप साब बता दे रहा हूं जरहा गौर से ध्यान रखिए देखो heat capacity पीछे पढ़ा क्या आया हूं ठीक है कौन सा डेल्टा एच इक्वल टू डेल्टा यू प्लस डेल्टा एन एंजी आर्टी डेल्टा यू इस फार्मुले से निकलेगा उसको उठा के यहां डाल देना डेल्टा एन हाइड्डो कार्बन को कंबस्षन करोगे तो कंबस्षन की रियक्षन लिखोगे उस रियक्षन से डेल्टा निकालोगे आर निकालोगे टी निकालोगे जिस टंप्रेचर पे यह पूछ रहा आपको इन्थल्पी चेंज जिस टंप्रेचर पे इन्थल्पी चे अब आपका मन कर रहा हुगा सर बचे हुए कोश्चनों को भी हम लोग कर लेते हैं अना बहुत सारे कोश्चन मैंने सब टॉपिक वाइस कराते भी आया हूं अब जो दो चार बचे उनको करा देता हूं बाकी आप अपने घर में कर लीजिएगा ठीक है अब जिरह देख विए यह कोश्चन पूछा गया है दा एडिशन ऑफर कैटलिस्ट ड्यूरिंग एकेम कल रियक्षन अल्टर ड्यूरिंग एकेम कल रियक्षन अल्टर विच आप दा फॉल्वविंग क्वाइब टीज ऑगी कौन सी कॉंटिटी चेंज नहीं होगी कब जब आप कैटलिस्ट मिला तो काटलिस्ट मिलाने से एक्टिवेशन इनर्जी क्या होती है डिक्रीज हो जाती है कभी तो रियक्शन फास्ट हो जाती है यदि पास्ट्यू काटलिस्ट मिला रहो इंटर्नल इनर्जी इंथल्पी और इंट्रोपी इन में कोई फरक नहीं पढ़ने वाला यह चेंज नहीं होंगे चेमिकल रियक्षिन आल्टर विच आप फालोइंग प्रॉपर्टी सिर्फ एक्टिवेशन इनर्जी चेंज होती है इसका आप लोग ने ग्राप भी काइनेटिक में देखा है नेक्स्ट सभी टंप्रेचर पर इस्पॉन्टेनियस रियक्षिन बताओ तो यार हम और आप जानते हैं कि सभी टंप्रेचर पर यदि स्पॉन्टेनियस रियक्षिन की बात कर रहा है तो वो क्या हो सकती है यह देखो यदि यह negative रहे और यह positive रहे तो हमेशा क्या होगा spontaneous condition होगी हमेशा क्योंकि जो T होता है यह हमेशा greater than 0 Kelvin होता है हमेशा greater than 0 Kelvin होता है तो यह हमेशा spontaneous रहेगा तो डेल्टा एक जो हो वो क्या है छोटा हो और डेल्टा एस पाजिटिव हो तो यह answer आ रहा है ध्यान नखिये के जिए जो क्रॉस लगे है एक्च्वल में डेल्टा है आपरेटर ने थोड़ा सा गरबर कर दिया यह जितने भी क्र और सेंपल आप पर्फेक्ट गैस वेन इट प्रेशर इस चेंज आइसो थर्मली पी एफ दा इंट्रॉपी चेंज इंट्रॉपी चेंज इंट्रॉपी चेंज यह मेरे को लग रहा दुबारा कोश्चन आ गया है पहले भी मैं इसको करा चुका हूं ध्यान रखना दो यह एन आरलन यह लन है यह आई नहीं है यह सब अ masa प्रेशर अपन फ़ियन प्रेसर नहीं होता है तो़ी टो बख स्वहले तो गलती है कौन सा फ़ार्मिलंट आहे है यह यह फञह स辦 तरह अब दीघ चेहर अगला कोश्ट ना hari टमश्चन आप कार्भण 2 carbon dioxide is minus 393.5 kJ per mole the heat release upon the formation of 35.2 gram of carbon dioxide अब देखो यार आपको definition पढ़ाते समय बहुत अच्छे चे फोकस कराया था कि heat of formation एक mole की होती है तो एक mole carbon dioxide को form करने में कितनी energy निकल लई है minus 393.5 kJ निकल लई है कि नहीं और वो पूछ कितनी रहे है heat of combustion का मतलब क्या है एक mole molecule को combustion की energy और वो कितने gram को पूछ रहे है इतने को तो इसको mole में बना लो बस हो गया यार इतने mole की कितनी होगी वो कह रहा है यदि हम इतने gram को burn कराएं तो कितनी होगी तो मैंने काया निकाल लेता हूँ इसमें कौन सी बड़ी बात है इतने mole की कितनी होगी तो प्यारे बच्चों इसको साल कर लो एक मॉल की इतनी तो इतने मॉल की कितनी होगी इसको जड़ा डिवाइड कर लो तो 44 नीचे आ गया और ये ऐसे आ गया अब स्वाल करो तो पहली बात ये समझ में आ गई कि माइनस 393 से कम होगी उपर से माइनस होगी तो ये वाला कड़ गया क्योंकि ये माइनस नहीं है और य यह दोनों एकी ही लिखे हैं इसका मतलब यही आंसर है ना जिस तरह से कोर्शन में उसते तो अंसर भी होगा आपको कुछ करना ही नहीं है बैए एक मोल की इतनी है और यह एक मोल से कम वैलू है तो इसका मतलब कम आएगी यह ज़्यादा लिखा इसलिए कट गया और यह प्लस यह आंसर आजाएगा यह आंसर ना है तो समल लेना इस जिगह पर कोई और आंसर होगा क्योंकि दोनों आंसर सेम नहीं लिखे होंगे ठीक है वो टाइप राइटर ने क्या होगा टाइप करते समय गलती कर दी होगे अब इसको साल करोगे आपका अंसर आ जाएगा हाँ यह कोश्चन पूचा जा रहा है लो यार यह तो कोश्चन डारेक्ट रिलेशन है आपको पता है डेल्टा जी नॉट और एकलूब्रियम कॉस्टेंड में क्या रिलेशन होता है माइनस टू पॉइंट थी जिरो ठीक है ना आर टी लॉग एकलूब्रियम अब देख लो य माइनस में टू पाइंट थी आर्टी लॉग के माइनस टू पाइंट थी आर्टी लॉग के है कि नहीं कि यह दोनों सेम ही लिखें है हां बहुत मिश्टेक किया है उतने इस बार ठीक है हां दोनों ही सेम लिख दिया है कोई बात नहीं आप तो रिलेशन जामते हो मैंने रि पूरी कोशिस करके सब कुछ पढ़ाया है इस बर पढ़ाया जद आए क्यों कि मुझे पता है कि थर्मोडायमिक्स में थियोरी आना बहुत जुरूरी है क्योंकि इसमें फार्मूले जो होते हैं वही फार्मूले तो अब आपका काम क्या है आपका काम यह लॉंगेश लेक्चर है मेरे इसाब से आपका काम क्या है मेरे दोस्तों आपका काम बस यह है कि इसको खूब अच्छे से पढ़ना है और 150 कोश्चन की और प्रैक्टिस कर लेनी है जो मैं DPP भेज रहा हूं उसमें 50 कोश्चन होंगे वो सारे 50 कोश्चन खूब अच्छे से लगा लेना है ठीक है तो कम से कम दोनों लेक्चर मिला के थर्मोडाइंग सौट 1 और थर्मोडाइंग सौट 2 मिला के 70-80 कोश्चन मैंने करा दिये और 100 कोश्चन आप निकल लिए 200 कोश्चन काफी है और मन हो तो और भी कर सकते हो मग करते हैं और दाबेस्ट प्यारे बैट्चों geehr झाल झाल